मोहीत चर्मा की जगा जिनने आपको आज के इस मैच में अपनी गेन बादी के साथ बड़ा निराश किया बहुत खराप प्रदर्शन यह मोहीत चर्मा का पिछले मैच में भी बहुत खराप प्रदर्शन था आज एक बार फिर मोहीत चर्मा ने दोस्तों पिछले मैच में जहा होने जा रहा है वो राजस्थान रॉयल्स आज नहीं चूपाएगी एक सो च्यानवे पर तीन आफस्टम के बाहर बहुत अच्छी यह गेंड डाली गई थी बल्लेबाज ने जैसे दैसे गेंड को कवर की दिश्टा में केवल पुश्ट करके एक रन बटोर लिया ओवर की समा किया था उसके तोड़े से अलग है बी साई सुदर्शन को ही आज सलामी बल्लेबाजी कराई जा रही है गुजरात टाइटन्स में और बी साई सुदर्शन के साथ आपको सलामी बल्लेबाजी में डाय हाथ के शुबमन गिल उतर रहे हैं तो साई सुदर्शन और शुबमन वे नज़र आए हैं तो आज मौका है और खेल की शुरुआत भी होने जा रही है यहाँ पर तो इस मुकाबले की जो अगली गेंद है यहने कि इस मैच के जो पहली गेंद है वो अब सामना करने के लिए बले बास तयार नज़र आ रहे हैं आभी दोस्तों वीडियो को फड़ा राजस्थान रॉयल्स में केशव महराज आज इंपक्ट सब्स्टिट्यूट के रूप में आ चुके हैं राजस्थान की टीम में और किसकी जगह के उपर यशस्वी जैस्वाल को मैच से बाहर रख कर दिया गया है तो जैस्वाल इस सीजन में बैटिंग के साथ कुछ खास करने ही पा रहे हैं तो अब कप्तान ने उनको ही बाहर का रास्ता दिखा दिया है तो चलिए ट्रेंड बोल्ट जो की बाएं हाथ के तेज गेंदबाद हैं वो गेंदबादी की शुरुआत करेंगे और ये पहली गेंद का सामना करने के लिए दोस्तों बल्ले बाद तयार नजर आ रहे हैं तो इंपाक्ट सबस्टिट्यूट का इशारा अमपायर ने करार दिया है वहाँ पर तीन सेकिंड दो सेकिंड एक और ये काउंडाउन जो था वो समाफ्त हो चुका है काउंडाउन की समाफ्ती के बाद इस मुकाबले की पहली गेंद को अमपायर ने कह दि बी साई सुदर्शन के लिए बी साई सुदर्शन जो कि बंहाँध के बलेबाज हैं और इस टीम के लिए जब सरुदीमान सब्सक्राइबों य सरुद्यूध नहीं नहीं क्हेल रहे हैं तब से इन से सलामी बलेबाद ही कराई जा रही है तो इस मुकाबले की पहली गेंद बाया हाथ से ट्रेंड बोल्ड की तरफ से, ओवर दिविकेट से सामदा करने के लिए बल्ले बाज B.S.I. सुदर्शन तयार, ये गेंदों को बहुत अच्छे तरीके से स्विंग करा सकते हैं, एक स्लिप मौझूद है ट्रेंड बोल्ड की गेंद, थोड़ी सी गेंद, कांटा बदली टपाखाने के बाद, आखरी समय के उपा बल्ले के मुझ को कोलने की कोचिस, लेकिन गेंद बल्ले पर ठकराने के बाद सीधा पहुंची, बैकवर्ड पॉइंट पर, माफ किजिएगा, पहली स्लिप के पास, और पहली स्लिप के उपाखड़े, फिल्डर ने इस गेंद को फील्ड करके वापस कर दिया है, केशव महराज, जो की स्पिन गेंद बाद है, और केशव महराज आपको आज के इस मुकाबले में शामिल किये गए हैं, यह बहुत अच्छा मौका है, केशव महराज के पास इस विकेट के उपर अपना कमाल दिखाने का, और यह अगली गेंद के लिए त्यार बाया हाँ से, ओफस्टम के बाहर थोड़ी सी शाट गेंद, पंच कर दिया साही सुदर्शन ने, गेंद बल्ले पर टकराई, गेंद जाती वी कवा बाउंडरी के तरफ, और यह चार रन्स मिलेंगे साही सुदर्शन को, थोड़ी सी शाट थी ओफस्टम पर, साही सुदर्शन ने गेंद का इंतजार किया, ट्रेंड बोल्ड की, और साही सुदर्शन ने बैक फुट पर खड़े रहे के गेंद को पंच कर दिया, और गेंद बल्ले के बीच ओ बीच टकराने के बाद सीधा पहुंच गई, डीब कवा बाउंडरी के तरफ, और ये पूरे चार रंज मिल गए हैं बल्ले बाद साही सुदर्शन को इस गेंद पार, बहुती सुंदर शॉट, और चार के साथ राजस्थान, तीन गेंदों के उपर चार रंदे चुकी है, प्रेंड बोल्ड की अगली गेंद, ओवद विकेट से सामना करने के लिए बल्ले बाद स्ट्यार नजर आ रहे हैं, ओवद विकेट से फुल एंड डिलेवरी, बाएं हाथ के 20 साही सुदर्शन के लिए गेंद और बाहर की तरफ जा रही थी टपाखाने के बाद, आखरी समय के उपर साही सुदर्शन ने अपने बल्ले के फेस को खोल कर डीट थर्ड बाउंडरी की तरफ केलने की कोशिस कर रहे थे, लेकिन गेंद बल्ले पर टक्राने के बाद सीधा पहुँच गई, फिल्डर के हाथों में, और बाकी का काम, फिल्डर ने इस गेंद को फिल्ड करके वापस कर दिया, और गुजराट टाइटन्स की टीम चार रनों के पहुँची वी है, बिना किसी विकेट के नुकसान के अगली गेंद लेके चले, बाए हाथ से ओवध विकेट से ट्रेंड बोल्ट, सामने आपको बैटिंग क्रीज के उपार तयार नजर आ रहे हैं, ओवध विकेट से इस ओवर की अगली गेंद के उपार स्ट्राइक के उपार जो मौजूद हैं वो साही सुदर्शन है, रन लेने का कोई मौका इस गेंद पर यह नहीं देने वाले हैं, पहली गेंद पर डॉट, दूसरी गेंद पर पंच करके चौका बटोरा, तीसरी गेंद पर कोई रन नहीं, चौती गेंद पर कोई रन नहीं, तो इस ओवर में चार गेंदे डॉट हो गई हैं, अगली के बीच ओ बीच टकरा के सीधा वहां फिल्डर के पास पहुंच गे जहां रियान पराग जो थे वो मौझूद थे और रियान पराग ने गेन को फील करके वापस कर दिया प्रेंट बोल्ड के ऊवर की अंतीम गेन दा रही है और सामने बैटिंग क्रीस पर साई सुधर्शन उपर शुबमन गिल जो की गुजराट टाइटन्स के कप्तान भी है और शुबमन गिल जो हैं आपको आज के दिन उमीद कर रहे होंगे कि उनके बल्ले से कुछ रंस आ जाएं यह अंतीम गेन के उपर एक और सिंगल लेने में कामयाब हो गए गेन दचीती ओस्टम के बाहर ठलके सिट पाखाने के बाद और बाहर जा रही थी आखरी समय के उपर बल्ले बाज ने अपने बल्ले के फेस को खोल कर गेन को खेल दिया डीप थर्ड विन बाउंडरी के तरफ एक रंड के साथ यह ओवर हो गया है समाफ्ट प्रेंट बोल्ड के पहले ओवर में कुल मिला पाते हैं तो यह पुरानी गेन से तो विकेट कभी लेते ही नहीं है इसलिए राजस्थान रॉयल्स उमीद कर रहा होगा कि ट्रेंट बोल्ड को एक विकेट मिल जाए तो एक के बाद दो तीन विकेट निकाल सकते हैं यह इनके अंदर एक खुबी है कि आपको एक विकेट नहीं लेते हैं शुरुबात में अगर लेते हैं तो तीन चार विकेट साथ ही मिलेते हैं इसलिए गुजराट टाइटन्स की टीम इनके ओवर्स को अराम से खेल रही है और वो बहुत ज़्यादा जरुरी भी है आज गेन बादी की शुरुबात क्योंकि नांडरी बर्गर नहीं खेल रहे हैं तो आवेश खान नयोवर की शुरुबात करने आ रहे हैं आज राजस्थान रॉयल्स की तरफ से उवद विकेट से पहली गेन लेके चले आवेश खान एक स्लिप के साथ बाएं हाथ के बल्ले बाद को थोड़ी सी गेन और बाहर की तरफ डाले आखरी सम तो इस एक रन के साथ ही राजस्थान रॉयल्स के खिलाफ गुजराट टाइटन्स पहुंची छे रनों के उपर बिना किसी विकेट के नुकसान पर एक दसमलो एक गेन की समाफ्ती पर और राजस्थान रॉयल्स जिन्होंने एक सो च्यानबे रन्स बनाएं आज तीन विक् कि नहीं है आवेश खान की सोबर की दूसरी गेन सामने आपको बैटिंग क्रीज के उपर शुबमन गिल तयार है आवेश खान की गुड्लेंद पर डाली वी गेन अंदर की तरफ आ रही थी सीधे बल्ले से सामने की तरफ गेन को केवल इन्होंने डिफेंड कर दिया और गे आवेश खान की पहली दोनों ही जो गेन दे रही है वो आपको बहुत सही रही है बिल्कुल सटीक टपे पे गेन बाजी कर रहे हैं तीसरी गेन लेके चल रहे हैं गेन बाज ओवध विकेट से 140 किलो मिटर प्रती घंटे की स्पीड से यह तीसरी गेन डाले गई थे दाय पर आवेश खान अपना पहला ओवर फिलाल डाल रहे हैं तीन गेंदों की गेंदबादी कर चुके हैं फिलाल आवेश और तीन गेंदों के उपर हम देख पा रहे हैं फिलाल कोई भी सफलता जो है वो अब तक इस माच में निकालने में कामयाब नहीं रहे हैं आवेश अब इश्खान की अगली गेंद ओस्टम के उपार फुल एंड डिलिवरी भी साई सुदर्शन को साई सुदर्शन ने गेंद को दो फिल्डरों के बीच में से खेल दिया है पहला रन पूरा करेंगे दूसरे का कॉल किया थोड़ी से मिस्फिल्डिंग और इस मिस्फिल्डिंग का पूरा फायदा मिला बल्लेबाज साई सुदर्शन को और यह दो रनों के साथ गुजराट टाइटन्स की टीम नौर रनों के उपार पहुंची एक दसमलो चार गेंदो की समाफती पार बहुत यच्छी रनिंग बिट्विन दविकेट शुब्मन गिल और साई सुदर्शन के फिलहाल इस समय और गुजराट टाइटन्स नौ पे पहुंचा कोई विकेट नी एक दसमलो चार गेंदो के बाद साई सुदर्शन आठ गेंदो के उपार आठ रन बना के शुब्मन गिल दो गेंदो के उपार एक बना का खेल रहे हैं अवेश खान अपने उबर की सेकेंड लास्ट टिलिवरी और साई सुदर्शन जो की बल्लेबाजी में आठ रन बना का खेल रहे हैं इस पाँचवी गेंद को अवेश खान की पहुँचा दिया डीप पॉइंट बाउंडरी के उपार छक्का ये तो 2003 का जो विश्वकप था जिसमें सचिन तिंदुलकर ने मारा था आपको छक्का श्वाबक्तर की गेंद कुछ वैसा ही शौट गेंद ऑस्टम पार 145 किलो मिटर प्रती घंटे की स्पीड से सुदर्शन के लिए सुदर्शन के दोनों पैर हवा में और बल्ले को तिर्चा करके डीप पॉइंट बाउंडरी के उपा पहुँचा दिया दर्शकों के अंदर बहुत ही कमाल का चक्का 63 मीटर दूर पहुँचाया है गती का पूरा फाइदा उठा के चक्के के लिए पहुँचाया बल्ले बास सुदर्शन ने और गुज्राट टाइटन्स 15 पे पहुँची अगली गेंद से पहले बल्ले बास तयार नहीं थे इसी वज़े से पास दोड करा है विकेट कीपर गेंदास के अपने छोर पार लेकिन फिर अंत में रुक से गए है अब इश्खान के ऊबर की आखरी की जो गेंद है वो आ रही है जिसमें एक छक्का आ चुका है सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले बलेबाज साही सुदर्शन लिक्स्टम की लाइन पर शॉट पिछ दिलिवरी बैक फुट पे खड़े रहे के अपने कलाईों का इस्तमाल करके ओन साइड में मोड दिया गिन बल्ले के बीच ओ बीच टगराने के बाद सीधा पहुंच ग टाइटन्स 15 रनों के पहुंचा ट्रेंड बोल्ट अपने दूसरे ओवर की शुरवात के साथ सामने आपको दाय हाथ के शुबमन गिल दो गेंदों के उपाए एक रन बना का खेल रहे हैं शुबमन गिल के लिए ट्रेंड बोल्ट नए ओवर की शुरवात बहुत ही खतरना गेंदबास आपित हो सकते हैं ट्रेंड बोल्ट शुबमन गिल के सामने क्योंकि यह बाया हाथ के गेंदबादों के खिलाफ ट्रेंड बोल्ट हो गए पर रोहित चर्मा हो गए विराट कोहली हो गए यह सारे खिलाडी जो हैं वो फस जाते हैं इसलिए आपको यहाँ पर ग 277 सीजन में बनाए हैं आप अंदाजा लगा सकते हैं बाकी की टीम 300 अगली गेन फुल एंड डिलेवरी हलकी सी गेन इन स्विंग होकर अंदर की तरह आ रही थी ड्राइव करने की कोशिस कर रहे थे बल्ले के बिल्कुल निचले की नारे पर लगने के बाद वापस गेन बास क जाके खुदी इस गेन को फील करके गुजरात को पंदरा पे कोई विकेट नहीं दो दसमलो एक गेन की समाफ़ती पार एक सो संतानवे का लक्षया है जो कि थोड़ा क्या बहुत ज्यादा मुश्किल है एक सो संतानवे रणों का लक्षया पीछा करना बाए हाथ से अगली गेन लेकर चले लेक्स्टम की लाइन पर हलके हाथों से शुबमन गिल ने मोर दिया गेन बल्ले पर ठकराने के बाद जाएगे सीधा मिडान पर लेकिन जब तक इस गेन को मिडान का फिल्डर फिल्डर फिल्ड करता थ्रो करता दोनों बल्ले बाद उने दोड़ के भाग कर ये एक रन पूरा कर लिया है और इन दोनों ही बल्ले बाद उने दोड़ के भाग कर ए गेंदों का सामना करने के बाद 181 रनों की आवश रखता है 106 गेंदों के उपर दोरने के लिए तयार हैं सामने आपको स्ट्राइक के पप 20 साई सुदर्शन नजरा रहे हैं और ये उवद विकेट से अगली गेंद आफस्टम के बाहर थी टपा खाने के बाद और अंदर की फाइट ट्रेंड बोल्ड की ए गेंद जैसे तैसे बल्लेबाद ने गेंद को अपने कलाईयों के सारे ओन साइड में मोड दिया और जब तक इस गेंद को स्कुएले का फिल्डर फील्ड करके थो कर पाता एक रन के साथ 17 पे पहुंचा गुजरात टाइटन्स की टीम बिना किसी विकेट के नुकसान पे दो ओवर और तीन गेंदो की समावती पार स्ट्राइक वापस आ चुकी है शुबमन गिल के पास जो की दो रनों के पर मुझूद है चार गेंदो का सामना करके और शुबमन गिल के साथ बल्ले बाजी में आपको साइस सुदर्शन खेल रहे है जो कि 15 रन्स बना का खेलते हुए शुबमन गिल की ये गेंद और ये ओस्टम के बाहर फुल एंड डिलिवरी ड्राइब करने की कोशिस कर रहे थे लेगिन बल्ले के बीच ओ बीच टकराने के बाद सीधा पहुंची कवर की दिशा में और बाकी का जो कार है था दोस्तों व विकेट के नुपसान पे दो दस्मलों चार गेंदों की समाफ्ती हो चुकी है रेंड बोल्ट अपने ओबर की अगली गेंद लेके चल रहे हैं इसमें रवीचंद्र नश्विन की बात करते हैं तो रवीचंद्र नश्विन समें वार्म आप कर रहे हैं फुल एंड दिलिव 52 चैंपियन्स तो शारू खान आपको बताते चलें कि गुज्राट टाइटन्स की टीम में एज इंपक्ट सब्स्टिटूट के रूप में शामिल कर लिए गए हैं एक बड़ी अपडेट आपको इस मुकाबले के अंदर और यह अगली गेंद के लिए दोबारा से तयार की लाइन पर आती भी गेंद दायाहाथ के शुबमन गिल ने अपने पैरों को आगे लेकर आके गेंद को सामने की तरफ केवल डिफेंड कर दिया गेंद बल्ले पर टकराके फाइनले की तरफ गई और जब तक इस गेंद को फाइनले का फिल्डर फील्ड करता त्रू करता रन लेने का कोई मौका नहीं उवर की समाफ्ती और ये उवर की समाफ्ती के साथ राजस्थान रॉयल्स के खिलाफ टाइटन्स अठारा पर कोई विकेट नहीं इस मैच में तो 18 रनों के उपा कोई भी विकेट आपको अब तक इस मुकाबले के अंदर नहीं गिरी है राजस्थान रॉयल्स के खिलाफ टाइटन्स को ये मैच जीतने के लिए अभी भी एक सू नासी रन चाहिए पहली दफ़ा केशव महराज आ रहे हैं गेंदबाजी में यहां दोस्तों तो केशव महराज जो की नए गेंदबाज के रूप में आ रहे हैं गेंदबाजी करने के लिए केशव महराज को देखा जा सकता है वो आपको इसे में आते हैं अपने नए उबर की शिरुवात पर तो पहली गेन लेके चल रहे हैं केशव और केशव महाराज की राउंद विकेट से ये पहली गेन का सामना करने के लिए बले बाद स्ट्राइक के उपाद तयार नज़र आ रहे हैं राउंद विकेट से लेक्स्टम की लाइन पर आती वी गेन थी टपाखाने के बाद टर्न होकर हलकी सी अंदर की तरफ आई और पैरो को आगे लेकर आके गेन को केवल इनने डिफेंड कर दिया है अगली गेन पैरो पार आउंसाइड में मोर दिया गेन जाती है वे डीप स्कुएल एक बाउंडरी के तरफ चाहर रेंज जैसे ही देखा कि केशव माराज की गेन पैरो के पास है वैसे ही बल्लेबाज में बहुत आराम से गेन को दो फिल्डरों के बीच में से कदमों का इस्तमाल किया कादमों का इस्तमाल करके कवर के ऊपर से लांच कर दिया और गैन बले के बीच ओ बीच तकराने के बाद डीप कवर बाॉंडρι के तरफ ये छे रंस मिले हैं बहुती कमाल की टाइमिंड और कमाल का प्लेसमेंट कदमों का इस्तमाल किया गेन के पिच तक पहुंचे और गेन के पिच तक पहुंचके इनने इस गेन के उपर कवर के उपर से बहुत ही कमाल का शॉट लगाया गेन बल्ले के बीच और बीच तकरा के कवर के उपर छक्का अगली गेन राउंद रिकेट से लिक्स्टम की लाइन पर पैरो पराती भी गेन को ऑन साइड में मोडा गेन बल्ले पर टकराने के बाद जाती भी लॉंग ओन बाउंडरी के तराफ पहला रन पूरा किया दूसरा रन भी भागना चाहते थे लेकिन एक ही रन मिल पाएगा इस गेन पर एक रन के साथ स्ट्राइक जो है इन दोनों बल्ले बाजों ने फिलाल कर लिया है रोटेट स्कोर जो है वो हो चुका है बढ़के आपको इस मुकाबले के अंदर गुजरात टाइटन्स का 25 रन्स कोई विकेट नहीं समय और अगली गेन लेकर केशव महराज अपने पहले ही मैच में प्रेशर पहली ही गेन पर पढ़ गया दूसरी गेन पर जब इनकी गेन बाजी पर छक्का पढ़ गया तब अगली गेन के लिए त्यार राउंड विकेट से दाय हाथ के बले बाज स्ट्राइक के उपा बाय लेने में कामयाब हो गए हैं गुजराच 26 पे पहुंचा बिना किसी विकेट के नुकसान पर 3.5 गेंदों की समाफ्ती पर केशव महराज की अंतीम गेन इनके पहले ओवर में और इस पहले ओवर की अंतीम गेन के उपा बले बास तयार नज़रा रहे हैं राउंड विकेट स लेकिन जब तेक इस गेन को डीप स्कुएल एक बाउंडरी का फिल्डर फील करता थू करता एक रन के साथ ओवर समाफ्त हो गया है तो एक रन के साथ ही ओवर जो है वो समाफ्त हो चुका है और इस ओवर की समाफ्ती के साथ जो स्कोर नज़रा रहा है गुजराच टाइटन का वो 26 रनों के पर पहुंचा और 26 रनों के पर कोई भी विकेट नहीं इस मुकाबले में गुजराट टाइटन्स की टीम के लिए इस खेल के अंदर हो चुका है तो राजस्थान रॉयल्स जो कि आपको आज बैटिंग करते वहें 200 के आंकडे से केवल 4 रनों से चूक गई कि हम राजस्थान को डेड़ सो के अंदर रूख लेंगे और बाद में आके आराम से इन रनों को चेस कर लेंगे लेकिन ऐसा हो नहीं पाया है दूसरे चोर से भी स्पिन गेंबाज यानि कि रवी चंदर अनाश्विन अपने नय उबर की शुरुवात की पहली गेंगे चले लेक्स्टम की लाइन पर आती वी गेंग हलकी सी टरन हुई अंदर की तराफ कदमों का इस्तमाल गेंग की पिछ तक पहुँचे गेंग की पिछ तक पहुँचके एक रन क्ले खेल दिया बल्ले बास ताइस सुदर्शन ने इस पहली गेन को कदमों का इस्तमाल करके गेन बास की बाईं तरफ से गेन बास के हाथों में लगने के बाद गेन गए लॉंग ओफ बाउंडरी के तरफ और इन दोनों बल्ले बास उन्हें एक रण ले लिया जहां अगली गेन दाइं हाथ से राउंड विकेट से लेक्स्टम की लाइन पर आ रही थी ये गेन टपा खाने के बाद टर्न होती भी अंदर की तरफ आई पैरो को आगे लेकर आके गेन को डिफेंड किया बल्ले के बीच और बीचे गेन टकराने के बाद वापस गेन बास की तरह फ्रन भागने का कोई मौका नहीं मिला है एक और डॉट डिलिवरी स्कोर जो है वो 27 रनों के पर पहुंचा राजस्थान रोयल्स की टीम के खिलाफ गुजराद टाइटन्स की टीम 27 रनों के पर कोई विकेट नहीं अब तक और अश्विन की गेन दाय हाथ के बल्ले बास टुबमन गिल के लिए औस्टम के बाहर डाली वी थोड़ी सी शॉट गेन थी कट करने की कुशिस कर रहे थे इस गेन पर लेकिन गेन दो बल्ले के बीच वहाँ कोई समपर्क नहीं बल्ले के बिल्कुल पास से ये गेन गुजरी लेकिन किनारे को छोड़ कर सीधा विकेट कीपर के दस्तानल में रवी चंदरनाश्विन की गेन लेक्स्टम की लाइन पार लेकिन हलका सालेक्स्टम पे जाके बल्लेबाज ने गेन को सामने की तरफ केल दिया है और जब तेक इस गेन को लong ओफ का फिल्डर जो है वो रोटेट हो चुकी है एक और स्ट्राइक रोटेट होने के साथ 4 ओबर 3 गेन दे राजस्थान रोयल्स के खिलाफ टाइटन्स की टीम 28 रनों के पर पहुंची अगली गेन पैरो के पास उन साइड में गेन को धकेल देंगे गेन जाती वी बल्ले के बीच ओ बीच टकरा के लॉंग ओन बाउंडरी के तरफ पहला रन पुरा किया दूसरे रन का कॉल करेंगे और जब तक फिल्डर वहाँ बाउंज तरफ भागता दौडता तब तक दूसरा रन भी पूरा करने में साइड सुदर्शन जो हैं वो काम्याब हो गए है आज इस पिच के उपार बाउंस जो है वो थोड़ी सी कम रही और बाउंस कम होने की वज़े से राजस्थान रोयल्स उसके बावजूद 166 तक पहुँच गई गुजराट टाइटन्स बहुत ही धीमी शिर्वात रवी चंदरन अश्विन की अंतीम गेन पिछले ओवर में 8 रन आये थे और इस ओवर की अंतीम गेन पर भी कोई रन नहीं आया है गेन अच्छी थी हलकी सी टर्न होकर अंदर की तरह फारी थी शुबमंगिल को और शुबमंगिल ने हलका सा फॉरवड आके गेन को केवल डिफेंड किया माफ किजेगा बाव हाथ के बले बासुदर्शन ने गेन को ड्राइफ किया गेन का सीधा कवर की दिशा में कवर के फिल्डर ने अपनी बाई तरफ जाके इस गेन को फील्ड कर लिया और ये उवर भी समापत हो गया है राजस्थान रोयल्स वर्सस गुजराट टाइटन्स चौबीस वा मुकाबला जो कि खेला जा रहा है जैपूर के सवाइमान सिंग स्टेडियम के इंदर और आपको बताते चलें कि राजस्थान रोयल्स 196 बनाने के बाद 197 का जो लक्ष दिया है उपर से रिक्वाइट रेट को 11 के पार पहुँचा दिया है क्योंकि बल्लेबादी में आपको स्ट्राइक के उपर शुबमन गिल 12 गेंदों के उपाई 11 साही सुदर्शन भी 18 गेंदों के उपाई 19 दोनों के बीच एक बहुत ही धीमी पार्टनर्शिप पनप रही है आवेश खान अपने नए उबर की शुरवात के साथ आवेश के नए उबर की शुरवात की पहली गेंद शुबमन गिल ने इस नए उबर की शुरवात की पहली गेंद को हवा में उचा खेल दिया गेंद जाती वी बाउंडरी लेंड की तरफ एक टपा और ये चार रेंज ये पहला चौका शुबमन गिल के नाम अच्छी गेन थी इस नए उबर की शिर्वात के उपर आवेश खान की तरफ से लगबग 135 किलोमेटर प्रती घंटे की स्पीड से आवेश खान के फुल लेंड डिलेवरी ओफ स्टम पर डाली वही कदमों का इस्तमाल किया हलका सा आगे की तरफ आए गेन बले के बीच ओ बीच लिया और गेन को मिड ओफ के उपर से इन्होंने लॉफ्ट कर दिया और गेन लॉंग ओफ सी मारिखा की तरफ चार रंस शुबमन गिल के चौके के साथ सूला पे पहुँची 14 गेंदों का सामना क करके आवेश खान की अगली गेंद लेके त्यार नजर आ रहे हैं बले बाद स्ट्राइक के उपा आए देखते हैं सोबर की अगली गेंद पे कहां खेलते हैं शॉट को एक और धीमी गती की गेंद थी आवेश खान की तरफ से अंदर आती वी दाया हाथ के गिल के लिए एक स्लिप के साथ एक शॉट थर्ड में के साथ अंदर आती वी गेंग कौपने कलाईयों के सारे ओंसाइड में मोर दिया गेंदबल्ले पर टकराआके डीप स्कूरल एक बाउंडरी की तरफ गई लेकिन जब तक इस गेंग को स्कूरल एक बाउंडरी का फिल्डर फील करता थ्रो करता एक रन पूरा कर लिया एक रन के साथ गुजराट टाइटन्स 35 रनों के पाप पहुंची कोई विकेट नहीं पाँच दसमलों दो गेंदों की समाफ्ती पार जीतने के लिए 161 रनों की आवशक्ता पिछले पाँच ओवरों में केवल 31 रन गुजराट टाइटन्स ने बटो रहे हैं जोकि रन गती अगर हम बात करते हैं तो बहुत धीमा चल रहा है टाइटन्स का रनों की गती को बढ़ाना होगा साही सुदर्शन के बल्ले से एक और सिंगल गुजराट पहुंचा 36 पे कोई विकेट नहीं आवेश खान की अभी भी तीन गेंदे इस सुबर के अंदर रह गई है बाकी जहां शुमन गिल ने अगली गेंद को हवा में उचा खड़ा कर दिया फिल्डर पीछे मौचूद लेकिन कोई फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि वो केवल दर्शक बने रहे जाएंगे और गेंद उनके सर के पार पहुंच जाएगी दर्शक दीरगाह में ये दूसरा चक्का है इनके बल्ले से आता हुआ आवेश खान किये गें थी ओस्टम पर और वो भी एकदम लेंथ डिलिवरी लेक्स्टम की लाइन के उपार अपने पहरों को सामनी की तरफ लेकर आके बल्लेबाज ने गेंद को मिडाउन के उपार से लौफ्ट कर दिया और गेंद बल्ले के बीच ओ बीच टक्राने के बाद लौंग ओन बाउंडरी के उपार ये पूरे छे रंज प्राप्त हो गए हैं बल्लेबाज शुबमन गिल के लिए शुबमन गिल पहुंच चुके हैं आपको इस समय 22 रनों के उपार 15 गेंदों का सामना करने के बाद देखते ही देखते और आवेश खान की आँखरी की दो और गेंदे रह गई हैं बाकी इस सोबर में शुबमन गिल अगर खेल गए 80 मीटर लंबा छक्का मारा था पिछली गेंद के उपार पड़े ही थोड़ा अराम से खेल रहे हैं अभी लेकिन रनों की गती को बदलते वे देर नहीं लगेगी क्योंकि शुबमन गिले कैसे खिलाडी है जो की स्ट्राइक रेट को पलक जपकते बदल सकते हैं आपको ये खिलाडी बहुत कमाल के बल्लेबाज माने जाते हैं जहां ये अगली गेंद लेके चले आवेश खान उवद विकेट से आफस्टम के बाहर डाली वी गेंद आया हाथ के बल्लेबाज को बाफ किजिए का राउंड ओवर दिविकित से आवेश खान की ए गेन के उपा बल्लेबाज शुबमन गिल ने गेन को फील्ड ड्राइव कर दिया गेन गई सीधा मिडाउन पार लेकिन जब तक इस गेन को मिडाउन का फिल्डर फील्ड करता थ्रू करता तब तक इन दोनों बल्लेबाज उन दोड़ के भाग कर ये एक रन ले लिया है पैरो पर डाली वी गेन को बल्लेबाज ने उन साइड में खेल कर गेन को लॉंग गॉन बाउंडरी की तरफ खेल कर एक रन बटोरा और एक रन के साथी जो स्कोर है वो इस समय चवाली सुरनों के पाग गुजरात टाइटन्स की टीम पहुँच चुकी है चवाली सुरनों के पाग कोई विकेट नहीं अगली गेन लेके चले आवेश खान और आवेश की अगली गेन दोस्टम पास लाश किया गेन जाती वे डीप कवा बाउंडरी के तरफ पहला रन पूरा करेंगे दूसरे रन का कॉल किया है लेकिन जब तेक इस गेन को डीप कवा बाउंडरी का फिल्डर फील्ड करता थ्रो करता इन दोनों बल्लेबाजों ने भाग कर दोड़ कर आराम से एक और रन ले लिया है टाइटन्स पहुंचा छे ओवरों के बाद चवालीस रन्स पावर प्ले समाफ्त आवेश खान का दूसरा ओवर एक महेंगा ओवर समाफ्त रहा चौदा रन्स आया आपको इस ओवर के अंदर और टाइटन्स चवालीस पे कोई विकेट नहीं छे ओवर की समाफ्ती के बाद आवेश खान के इस ओवर की समाफ्ती के बाद गेंदबादी में कप्तान जो है इस चोर से जिसको लेकर आ रहे हैं वो अगर हम देखते हैं तो आवेश खान का ये ओवर समाफ्त होने के बाद इंतिसदार किया जा रहा है कि कप्तान इस दूसरे चोर से कौन से गेंदबाद को जो हैं वो लेकर आने जा रहे हैं देखने की कुशिस कर रहे हैं फिलाल तो रावी चंद्रण अश्विन पावर प्ले के बाद भी गेंद बादी को बरकरार रखने वाले हैं नयोवर की शिर्वात अश्विन की पहली गेंद लेक्स्टम की लाइन पसाई सुदर्शन को क्रीस के कोने से राउंद विकेट साथ इवी गेंद को उन साइड में मोड़ा गेंद बल्ले पर टकराई गेंद जाती भी बाउंडरी रैन की तरफ लेकिन जब तकि इस गेंद को बाउंडरी के पास से फिल्डर वहां फील्ड करता त्रो करता दोनों बल्लेबाजों ने दोड़ के भाग कर ये एक रन पूरा कर लिया है। फिल्डर वहां फील्ड करता त्रो करता तब तक इन दोनों बल्लेबाजों ने भाग कर दोड़ कर ये दूसरा रन भी प्राप्ट कर लिया है। इस शॉर्ट पिच डिलेवरी आउटसाइड ये ओफ स्टंप आखरी समय के उपब बल्ले के मुझ को खोल कर डीप पॉइंट बाउंडरी की तरफ खेल के इन दोनों बल्लेबाजों ने दोड़ के भाग कर दो रन पूरे कर लिये जहां अगली गेन के लिये त्यार लेक्स्ट गेंडों का सामना करने के बाद पहुँचे हैं जाब बन बाॉंडरी की तरफ साइडसोदर्शन के बल्ले से एक और चौका इक और सिंगल को और होगया है यहां पर बढ़ कर पचास रन्स क्यों कि यह पांचवी गेंड के ऊपर एक और सिंगल जो बशुब मनगिल ने बटोर लिया पैरो पराती भी गेन थी शुब मनगिल के लिए शुब मनगिल ने इस गेन को आफस्टम के बाहर की गेन को कट करने की कोशिस की जहां बल्ले पर गेन टकराने के बाद डीप कवा बाउंडरी के तरफ गई और जब तक इस एक स्टम पर क्रीस के कोने से अश्विन किये गैम ऑन साइड में खेला एक और रन ओवर की समाफती और इस ओवर की समाफती के साथ यहाँ पर इस मुकाबले में जीतने के लिए जो रन्स चाहिए वो चाहिए आ पको अभी भी एक सो चीज़िंद आलीस अश्विन का ये देड़ सोवा मुकाबला है IPL क्रिकेट में, देड़ सोवे मुकाबले में 195 विकेट्स पूरे कर चुके हैं, साथ की कॉनमी रेट यूजवेंदर चहल की, 21 का अवरेज है यूज़ी चहल का, और 5 विकेट लेके 40 यूजवेंदर चहल का आपको यहां पर 5 विकेट लेके 40 इनक चल रहे हैं, यह तो पता नहीं, लेकिन यूजवेंदर चहल भारत के पास एक ऐसे खिलाड़ी है, जो कि कुलदीप यादो और यूजवेंदर चहल की मिशाल दी जाती है, आपको कुछ दिन पहले तक लेकिन अभी यूजवेंदर चहल का, भारत ये टीम के अंदर नामों के तुरंद बाद हो सकता है कि यूजवेंदर चहल का स्वागत किया, इन्होंने चौके के साथ जैसे ही देखा कि थोड़ी सी उपर डाली वी गेंद है, यूजवेंदर चहल की वह यहाँद के बलेबाज साई सुदर्शन ने गेंद को दो फिल्डरों के बीच में से निकाल दिया, और गेंद बले के बीच ओ बीच टकराती वी सीधा निकल गई है बाउंडरी रोप्स की तरफ, और ये पूरे चार रंस मिल गए हैं इस गेंद पर बलेबाज साई दर्शन के हाँ थो, दूसरी गेंद के उपर फील्ड में हम देख पा रहे हैं, परिवर्तन किया जा रहा है, थोड़ी सी शॉट थी, बैक फुट पे गए, गेंद को पुल किया, मिड़ौन की बाई तरफ से, और गेंद जो है थोड़ी दिर के लिए हवा में गई थी, लेक कवा बाउंडरी की तरफ, एक और चौकाद, बैक टू बैक बाउंडरीज, और युजवेंदर चहल, इसी भी इस दूसरी गेंद पर भी चौका खाने के बाद, तीसरी गेंद के लिए जा रहे हैं वापस, लेक्स्टरम की लाइन पर युजवेंदर चहल की गेंद, हलकी सी टरन होकर पैरों पर आ रही थी, आखरी समय के उपर अपने पैरों को आगे लेकर आके गेंद को केवल डिफेंड किया है, इस बार, बाकी का कारिया गेंद बाउंडरी तरफ जाके गेंद को केवल फील्ड कर लिया है, पहली गेंद पर पुल शॉट, दूसरी गेंद पर प पर आती भी गेन थी और सीधा फिल्डर के हाथों में मार बैठे लेकिन फिल्डर जो मौजूद थे वहाँ पर उनसे ये क्याच ड्रॉप हो गया है जीवंदान मिलता हुआ साई सुदर्शन को थोड़ी सी गेन टर्न होकर अंदर आई वापस गेन बास के हाथों में मार दिया उनको विश्वास ही नहीं था कि गेन उनके पास भी पहुंचेगी लेकिन उनके पास पहुंची वो इस कैच को नहीं पकड़ पाए एक आसान ही कैच था लेकिन जब वापस गेन बास की तरफ कोई भी कैच आता है तो आसान कैच नहीं होता क्योंकि गेन लगने के बाद बह वजूद है जब तक इस गेन को रियान पराग बाउंटरी के पास है फील करते त्रो करते एक रन पूरा कर लिया और ये आखरी गेन के पास साई सुदर्शन तयार है आज जीवंदान मिला है साई सुदर्शन को 33 पे और जीवंदान का पूरा ये फायदा उठाने की कोशिश जरूर करेंगे यूजवेंद्र चेल के अंतीम गेन के उपाग गैप में केला गया शॉट पहला रन पूरा करेंगे दूसरे का कॉल किया है और जब तक इस गेन को गेन बास तो नहीं लेकिन मिड़फगट बाउंटरी का फिल्डर पहुंचता 30 गज के घेरे में तब तक इ जी अगर आप लोग ने अब तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक करने के बाद कर दीजिए जल्दी जल्दी चैनल को सब्सक्राइब और आईए देख लेते हैं एक बार गुजराट टाइटन्स की तरफ से आखिरकार इसके बाद और कौन-कौन से बल्लेबा बल्लेबाजी करने के लिए इस टीम में तो दोस्तों अगले बल्लेबाज अगर हम बात करते हैं गुजराट टाइटन्स में तो गुजराट टाइटन्स की तरफ से अगले बल्लेबाज के रूप में बैटिंग करने के लिए उतरेंगे आपको इस मुकाबले में जैसा कि आ अगर हम देखते हैं तो बल्लेबाजी में जो बल्लेबाज खेलने उत्रेंगे वो हैं आप लोगों को दायहाद के अभिनाव मनोहर जिनको आज के दिन इस मुकाबले में किया गया है शामिल अभिनाव मनोहर ने बहुत अच्छा प्रदर्शन किया था आपने पहले सीजन में विजए शंकर के बाद आपको इस मुकाबले के अंदर बल्लेबाजी में नदर आएंगे राहूल तेवतिया जहां बाइहाद के राहूल तेवतिया आज इनकी बल्लेबाजी आ सकती है और आज इनकी बल्लेबाजी बहुत ही एहम साबीद भी हो सकती है इस मुकाबले में राहुल टेवतिया के बाद आपको इस मकाबले में नमबर 7 की पॉजिशन पर दाए हाथ के लेक्ट स्पिनर जिनका नाम है आपको राशिद खान तो राशिद खान भी आपको इस मैच के इंद़ बल्ले बादी करने आ सकते हैं राशिद खान के बाद अगर हम देखते हैं तो आपको इस मुकाबले में जो अगले बल्लेबाज आएंगे इस मैच के अंदर मोहित चर्मा की जगा पे वो होंगे शारू खान तो शारू खान दोस्तों आपको नमबर आठ की पॉजिशन पर अगर आवशक्ता पढ़ती है तो या तो आपको उनको टॉप आडर में कहीं पर मौका दिया जा सकता है जहां मन वहां दिया जा सकता है उनको मौका इसके अलावा अगर हम देखेंगे तो उसके बाद बल्ले बाजी में जो मौजूद नजर आएंगे उमेश यादो नमबर नौ की पॉजिशन पर नमबर नौ की पॉजिशन के बाद नमबर दस की पॉजिशन पर नूर एहमद और नमबर इगारा की पॉजिशन पर स्पेंस जॉनसन नजर आएंगे खेलते हुए तो ये दोस्तों आने वाले बल्लेबाजों के नाम नजर आ रहे हैं इस मुकाबले में और पहला जो स्ट्राटेजिक टाइम आउट था इस दूसरी पारी का वो समाफ्थ हो चुका है और इस स्ट्राटेजिक टाइम आउट की समाफ्थी के बाद गेनबादी के लिए आपको कप्तान जो है आपको हम देख पा रहे हैं परिवर्तन कर रहे हैं युजवेंद्र चहल के इस ओबर की समाफ्थी के बाद गेनबादी के अंदर नए गेनबाद कुल्दीप सेन जो की तेज गती से गेनबादी कर सकते हैं कुल्दीप रफ्तान ने इनको शामिल कर लिया है इस मुकाबले में तो कुल्दीप सेन जो हैं दाय हाथ के तेज गेनबादी है और कुल्दीप सेन बहुत अच्छी गेनबादी भी कर लेते हैं तो देखते हैं आपको कुल्दीप सेन इस मुकाबले में किस तरीके का प्रदर्शन करते हैं डेड़ सो की रफ्तार से ये भी गेंदबादी कर सकते हैं इनके पास भी गती है और कुल्दीप सेन को पहला ओवर दिया जा रहा है आज के दिन इस सीजन में अपना पहला ही मुकाबला खेल रहे हैं कुल्दीप सेन पहला स्ट्राटेजिक टाइम आउट समाफ्त होने के बाद कुल्दीप सेन के नए ओवर की शुरवात की पहली के नौ मुकाबलों में आठ विक्टे नौ की कॉनमी रेट 33 की आवरेच चार विकेट लेके 20 इनका बेस्ट फिगर रहा है ताइम आउट का खेल जो है वो समाफ्त यानि कि शुरवात के आठ वूवरों का खेल समाफ्त यहां से मैच जीतने के लिए 134 रनों की और आवशक था इस नमें शुबमन गिल की बात करते हैं तो शुबमन गिल अपने हिलमेट को जो हैं वो बदल रहे हैं और अगर मैं देख पा रहा हूँ तो उनके आँखों में कुछ चला गया है जैसे ही स्ट्राटिजिक टाइम आउट के बाद खेल शुरू होने वाला था वैसे ही इनके आँखों में कुछ चला गया लेकिन फिलहाल उनके आँखों से अमपायर ने जो भी गया था उसको निकाल दिया है और अब इस तोबर की अगली गयन को लेकर आने के लिए गयन बाद तयार है कुल्दीप सेंड की पहली गयन ओवध विकेट से ओफस्ट्रम के बाहर डाली वी गुडलेंट पे गयन थी और इस गयन को बल्लेबाद ने खेल दिया सामने की तरफ लेकिन जब तक इस गयन को फिल्डर वहां फील करता थो करता तब तक इन दोनों बल्लेबाद उन्हें दोड़ते वे भाग कर ये एक रन पूरा कर लिया है कुल्दीप सेंड के नय ओवर की शिर्वात शुबमन गिल के लिए और शुबमन गिल ने इस पहली ही गेन पे सिंगल लेके स्ट्राइक जो है वो रोटीट कर लिया है और गुजराट टाइटन्स को पहुंचा दिया है 64 रनों के उपर 64 रनों के उपर कोई भी विकेट आपको अब तक इस मुकाबले में नहीं गई है अगली गेन कुल्दीप सेंगी सामने साई सुदर्शन नदर आ रहे हैं बल्लेबाजी में ओवर दिविकेट से कुल्दीप सेंगी एगेन साई सुदर्शन के खिलाफ ये जोड़दार अपील की जा रही है लेकिन दोनों ही बल्लेबाज दोड़ के भाग कर ये एक रन पूरा जरूर कर लेंगे लेकिन कफ्तान ने यहां संजू सामसन ने रिवियू लेने का फैसला कर लिया है लेक्स्टम की लाइन पर डाली वी गेन के उपर स्कूप मारने की कोशिस कर रहे थे इस बार बल्लेबाज साई सुदर्शन और अमपायर ने ये नॉट आउट का फैसला करार दिया है लेकिन रिवियू ले लिया गया है इस समय और आएए देखते हैं कि क्या ये रिवियू काम्याब होता है या नहीं मिडल एक्स्टम की लाइन पाकुल दीप सेन की ये डाली वी गेन थी आफ्स्टम पर आके स्कूप मारने की कोशिस कर रहे थे इस गेन को गेंद और बल्ले के बीच अगर कोई संपर्क हुआ है तो बच जाएंगे या तो आपको इंपक्ट आफ्स्टम के बाहर हो जाए ये दो तीन चीजे जो हैं वो इनको बचा सकती हैं फिलहाल रीपले में देखा जा रहा है इसमें पिचिंग इन लाइन है इमपक्ट भी इन लाइन नजर आ रहा है तो कुल्दीप सेन ऐसा लग रहा है कि आते ही आते अपने पहले ही मकाबले के इंदर इस सीजन में ये पहली विकेट ले चुके हैं लग तो रहा है कि ये पहली विकेट लेने में कामिअब हो गए ہیں अलग अलग अंगल से देखा जा रहा है फिलहाल कि कुल्दीप सेन की ये गेंड कहीं बल्ले पर पहले नहीं लगी है न क्योंकि अगर पहले गेंड बल्ले पर लगी है तो ये नौट आउट करार दिये जा सकते हैं 65 रनों के पर कोई विकेट नहीं गुजराट टाइटन्स एक बहुत बढ़िया शुरुवात गुजराट टाइटन्स के लिए अभी तक विकेट नहीं गवाय थी इस वज़े से अल्टराइज ने ये कंफर्म कर दिया है कि गेंड और बल्ले के बीच अगर हम देखते हैं तो क इंपाक्ट इन लाइन और ये गेंज आकर सीधा लेक्स्टम के डंडो को टकराती हुई इसका मतलब ये है कि तीनों ही लाल बत्तिया जल चुकी हैं और तीनों लाल बत्ति जलने का मतलब ये है कि गुजराट टाइटन्स आच के दिन गवायगा ये पहला विकेट और इस सुदर्शन जो की बहुत अच्छी बल्ले बाजी जरूर कर रहे थे लेकिन थोड़ी सी धीमी गती से बल्ले बाजी कर रहे थे और वो यहाँ पर LBW का शिकार हो गए हैं कुल दीप सेंड की गेंद बाजी पार नमबर तीन पर आगए हैं बाजी हाँ के माथिव वेड जो की आपको आज का यहां मुकाबला खेल रहे हैं कुल दीप सेंड एक गेंद दो गेंदे एक रन और एक सफलता और नमबर तीन की पोजिशन पर उत्रे हैं बाजी हाँ के माथिव वेड 36 साल की उम्र है 35 का इक स्कोर माथिव वेड का IPL करियर के अंदर रहा है तो माथिव वेड के लिए कुल दीप सेंड की तीसरी गेंद एक बायाहात का बलेबास गया तो क्या हुआ दूसरा बायाहात का बलेबास आ गया है तो अब नए बलेबास जो कि माथिव वेड के रूप में नमबर तीन क पोजिस्टिन पर उत्रे हैं तो माथ्यू वेड बैटिंग क्रीस पर तयार नज़र आ रहे हैं तब तैन संजू सामसन से कुछ बातचीत कर रहे थे मिडल एक्स्टरम का गाड ले रहे हैं फिलाल माथ्यू वेड इसे में अगर आम देख पा रहे हैं तो और यह अगली गेन लेके चल रहे हैं दोड़ना शुरू कर रहे हैं 223 मुकाबले 5019 रन 138 का स्ट्राइक रेट और 28 बार आपको इन्होंने 50 रन से ज़्यादा बनाए हैं T20 करियर में तो ऐसे ही माथ्यू वेड का नाम नहीं है दोस्तो आईपियल के T20 क्रिकेट में इन्होंने बहुत रन समा रहे हैं T20 क्रिकेट के अंदर खास तोर से पुल्दीप सेंड की पहली गेन को समझा बल्लेबाज ने ओफस्ट्रिम के बाहर डाली वी गुडलेंड पे गेन थी पहुंची बाकी का कार्या विकेट के पीछे विकेट कीपर संजू सामसन ने फील्ड कर लिया है 64 पर एक है गुजरात टाइटन्स 132 की आवशक्ता रिक्वाइड रेट 12 के करीब का पोहँच चुका है तो धीरे धीरे उमीदे जो है वो धीमी धीमे कम होती जा रहे ही है टाइटन्स के लिए कुल दीप सेंड की अगली गेन बाइहाथ के माथ्यू वेट के लिए एक और अच्छी गेन थी 30 गती से अंदर की तरह फाइट अपाखाने के बाद उच्छाल लेती वी और जैसे तैसे गेन को बल्लेबाज ने सामने की तरह धकेल दिया लेकिन जब तक इस गेन को फिल्डर वहाँ फिल्ड करता थ्रो करता तब तक इन दोनों बल्लेबाजों ने डीप स्कुएल एक बाउंडरी के पास से एक रन भाग कर पूरा कर लिया है तो पैरो पर आती वी गेन थी ओन साइड में गेन को धकेल दिया बल्लेबाज ने गेन बल्ले के बीच और बीच ठकराने के बाद डीप स्कुएल एक बाउंडरी के तरह पहुंची और डीप स्क्वेल एक बांडरी का फिल्डर फिल्ड कर पाता, थ्रू कर पाता एक रन भाग कर इन दोनों बल्लेबाज ने पूरा कर लिया है स्कोर जो है वो 6-6 रनों के उपर पहुंचा इस मुकाबले के अंदर या चटरनों के उपर एक विकेट आपको इस मुकाबले के अंदर हो चुका है अगली गेंद और आखरी की फिलाल एक और गेंद रह गई है बाकी कुल दीप सेन के सामने आपको बैटिंग क्रीज पर तयार नज़र आ रहे हैं फिलाल दाएं हाथ के बले बाद शुमन गिल पांचवी गेंद के उपर लेक्स्टम के उपर तो नहीं लेकिन आफस्टम के बाहर डाली वी गेंद को ड्राइफ किया गेंद बले पर ठकराने के बाद गई सीधा डीप कवर बाउंडरी के तरफ लेकिन जब तक इस गेंद को डीप कवर बाउंडरी का फिल्डर फिल्ड कर पाते है तरो कर पाते है तब तक इन दोनों बले बाद उन्हें दौड के एक और रन पूरा कर लिया है आफस्टम पर डाली वे फुल एंड डिलिवरी को बहुत आसानी के साथ ड्राइफ किया गेंद बले के बीच ओ बीच टकराई और डीप कवर बाउंडरी के तरह पहुँच गई और इन दोनों बले बाद उन्हें भादते वे आराम से दौड कर जो है वो एक रन पूरा कर लिया है और एक रन के साथ ही जो स्कोर नज़रा रहा है वो इस समय 67 रन्स एक विकेट के नुकसान के बाद गुजरात टाइटन्स की टीम का स्कोर इस खेल में तो दोस्तो मुकाबला जीतना है तो किसी एक को तुरिस्क लेना पड़ेगा एक छोर से क्योंकि अगर दोनों तरफ से धीमी गती से बल्ले बादी होगी तो काम नहीं होने वाला है क्योंकि अभी अभी साई सुदर्शन रन बॉल पारी खेल कर आउट होकर वापस पवीलियन गए जबसे उन्होंने ओपनिंग के अंदर शुरुवात की है पावर प्ले में तो तेज गती से रंज बना देते हैं लेकिन पावर प्ले जैसे ही खतम होता है वैसे ही उसके बाद उनके रन जो है वो रुक से जाते हैं और स्कोर जो है वो गुजराट टाइटन्स की टीम का 67 रनों के पाप पहुंचा एक विकेट के नुकसान पर 9 ओवर की समाफती के बाद गुजराट टाइटन्स की टीम के लिए गेंदबादी में तबदीली और कप्तान के अगर हम बात कर लेते हैं तो आपको नए ओवर की शुरुवात पर ये इन बादी में यूजवेंद्र चहल आ रहे हैं लेकर अपना अगला ओवर यूज़ी चहल अपने एक ओवर के अंदर 12 रन दिये हैं इन्होंने और पहला ओवर भले ही महंगा साबित हुआ था लेकिन मुझे ने लगता कि आपको इस दूसरे ओवर में वो महंगे साबित होने वाले हैं यहां एक विकेट आ सकती है या तो आपको इस सोवर में एक विकेट आएगा या तो आपको इस सोवर के अंदर आपको कम से कम 10-15 रन बनेंगे दो में से एक कीज़ होने वाला है पहली गेंद यूजी चहल के नयवर की शुरुवात पर बाया हाथ के माथ्यू वेड के लिए गूगली थी टरन होकर हलकी सी बाहर गई और बल्लेबाज माथ्यू वेड ने बड़े प्यार से इस गेंद को धखेल दिया वहां कवर की दिशा में जब तक इस गेंद को कवर का फिल्डर फिल्ड करता थो करता एक रन पूरा कर लेंगे अरसट पे एक अगली गेंद यूजवेंदर चहल की सामने आपको स्ट्राइक के उपर मौजूद हैं बल्लेबाजी में शुबमन गिल गिल के लिए पैरो पराती वी गेंद ऑन साइड में धकेला गिन बल्ले के बीच ओ बीच टकराने के बाद जाती वी लॉंग ओन बाउंडरी के तरफ और गुजराट टाइटन्स 79 रनों के उपर पहुंचा एक विकेट के नुकसान पार 9.2 गेंदों की समाफ्ती पार दोस्तों आप वी वीडियो को फड़ाफट लाइक कीजिए अगर आप लोग ने लाइक नहीं किया है तो मैं देख पारा हूँ कि बहुत कम लोगों ने अभी इस वीडियो को लाइक किया हुआ है अब सभी लोगों से एक छोटी सी गुजारिस इस वीडियो को आप लोग फड़ाफट लाइक कर दीजे चैनल को जली जली कर दीजे सब्सक्राइब यूजी चहल की अगली गेंद लेक्स्टम के उपार खलकी सी टरन होकर गेंद अंदर की तरफ आई और एक और सिंगल के लिए खेल दिया है बायाहाथ के माथिव वेड ने बैक्फूट पर जाके ऑन साइड में गिन बल्ले के बीच ओ बीच टकरा के लॉंग ओन बाउंडरे के तरफ एक रन के लिए सत्तर पर एक नो ओवर तीन गेंदों की समावती पर यूजी चहल अपने ओवर की आँखरी की तीन और गेंदे लेकर आने जा रहे हैं सामने आपको बल्ले बाजी क्रीस के पर मौझूद नज़र आ रहे हैं शुबमन गिल पैरो पर आती भी गेंद ये गूगली थी टरन होकर और अंदर की तरफ आ गई आखरी समय के उपर अपने पैरो को आगे की तरफ लेकर आके गेंद को केवल इन्होंने डिफेंड कर दिया गेंद बल्ले पर टकरा के सीधा पहुंची कवर की दिश्चा में और बाकी का काम कवर के फिल्डर ने गेन को फील्ड करके ओवर की ती चौथी गेन पर कोई रन नहीं बटो रहा है अगली गेन लेके चले और सामने आपको बल्लेबाजी पर तयार शॉर्ट गेंद आस्टम पर ये कट कर दिया बल्लेबाज ने गेंज आती हुए डीप पॉइंट बाउंडरी की तरह लेकिन जब तक इस गेंड को डीप बाउंडरी का फिल्डर फील्ड करता थो करता तब तक इन ये फैसला इसलिए चुना था उनको लगा कि ये विकेट जो है जादा तेज नहीं खेलेगा और जादा रन बनेंगे नहीं यूजी चेहल के अंतीम गेम उठा का मारा गया शॉट ऑन साइड में अपने कलायों का बहुत ही सांधार उपियोग वाइडिश लॉंग गॉंडरी क के तरफ मोड दिया बल्लेबाज ने चार रन्स पैरों पर डाली भी गेन थी थोड़ी सी फ्लाइट दी वही पैरों को आके निकाल के अपने कलायों का बहुत अच्छा उपियोग किया और गेन को वाइडिश लॉंग गॉंडरी की तरफ खेल के ये पूरे चार रन्स बटो गेंदे जो रह गई हैं बाकी यहां से वो रह गई हैं केवल और केवल साथ और गेंदे रह गई हैं इस मकाबले में अगली गेंद लेकर तयार हैं यह दिलाते चले हैं कि गेंद बादी में कप्तान ने नए गेंद बाद को लेकर आने का फैसला जो है वो खर लिया है इस दूसरे चोर से तेज गेंद बाद आ रहे हैं वापस और इस तेज गेन बास की बात करते हैं तो आपको इस दूसरे छोर से आ रहे हैं नए उवर की शुरुबात करने के लिए रवी चंदरन अश्विन के भी अभी दो ओवर बचे हुए हैं तो कप्तान चाहें तो उनसे करा सकते हैं लेकिन अभी कुलदीप सेन जो की अपना अगला ओवर शुरू करने आ रहे हैं पहली गेन अपील की जा रही है लेकिन अमपायर की तरफ से ये वाइड गेन का इशारा कुलदीप सेन की पहली ही गेन पार मात्यू वीड के लिए डाली वी गेन थी लेक्स्टम के उपर और बॉलिंग टीम ने ये रिव्यू ले लिया है ये रिव्यू का सिलसिला बरकारा रहेगा थोड़ी से शॉर्ट थी आफ्स्टम पार बल्लेबाल ने स्क्वेर कट करने की कोशिस की इस गेन पार लेगिन गेन बल्ले का बारी किनारा छोड़ती भी सीधा विकेट कीपर के दस्तानों में पहुंची विकेट के पीछे विकेट कीपर ने गेन को फील्ड कर लिया लेगिन अमपायर ने यहाँ पर वाइड गेन का इशारा किया था इसी वज़े से यह से शॉर्ट आफस्टम के बाहर थी कट करने की कोशिस कर रहे थैं पीछे जाकर बल्ले बास बहुत जादा बाहर जा रही है रीपले अगर हम देखते हैं तो बहुत मुश्किल है कह पाना फिलाल ये वाइड गेंड है या नहीं है फिलाल वाइड तो नजर नहीं आ रहा है कि ये है ओ है क्योंकि आफस्टम के बाहर आयते शफल करके तो आफस्टम के बाहर शफल करके जब आए हैं तो ये वाइड बॉल उसके बावजूद करार दी जाएगे क्योंकि गेंड बहुत जादा बाहर थी और इसी वजह से ये वाइड गेंड का इशारा करार दिया गया है और स्कोर हो चला है बढ़के 77 रन एक विकेट के नुकसान पार आप लोग भी वीडियो को फटावट लाइक करें चैनल को करें सब्सक्राइब और दबाएं नोटिफिकेशन के बटन को भी और आपको बदा दे चलें कि इसमें थोड़ी बहुत जो है ये मुकाबले के अंदर DLS पार स्कोर 10 उबर के बाद 86 रन और एक विकेट के नुकसान पे होना चाहिए था लेकिन फिलाल आपको बताते चलें कि बारिस की वजह से इस मुकाबले को रोक दिया गया है और 77 रनों के उपर गुजरात टाइटन्स की टीम एक विकेट और कुल्दीप सेन का जो ये ओवर था वो अभी सुरू ही हुआ था लेकिन कुल्दीप सेन के इस ओवर की शिरुवात के उपर ही बरसात बड़ी तीज गती से आ गई है मैदान पर और इसी वजह से जी हाँ सई सुन रहे हैं आप सभी लोग इसी वजह से गेम को जो है वो रोक दिया गया है और आए लिए चलते हैं आप लोगों को दिखा देते हैं कि ग्राउंड पर क्या माहौल जो है वो बना हुआ है फिलहाल बारिस रुपने की कितनी संभावना है यह अभी हम जानेंगे थोड़ी ही देर में लेकिन वीडियो दोस्तों आप लोग फटाफट लाइक कीजिए अगर आप लोग ने लाइक नहीं किया है तो और लाइक करने के बाद चैनल को कीजिए जल्दी यल्दी सब्सक्राइब और नोटिफिकेशन का बटन भी अगर आपने दबा दिया तो बहुत बढ़िया बात है लेकिन जिन दोस्तों ने नहीं दबाया है दोस्तों आप सभी लोग उसे एक छोटी सी गुजारिस क्या आप लोग जल्दी यल्दी नोटिफिकेशन के बटन को दबाएं दबाइस आ चुकी है और डी एले स्पार स्कोर जो चाहिए था राजस्थान रॉयल्स के खिलाफ टाइटन्स को वो 84 का होना चाहिए था लेकिन 84 बना नहीं पाई है ये टीम और आपको बता दें कि इसमें बरसात के लिए कवर्स को पूरी तरीके से मैदान पर जो है वो बिचा दिया गया है और कवर्स को बिचाने के साथ ही मैच के उपर ये जो रुकावट है वो आ चुकी है और बारीज भी कोई धीमी गती से नहीं आ रही है बारीज भी आपको 77 रनों के उपए एक विगेट है 10 ओवर के खेल की समाफती पार वीडियो दोस्तों आप लोग फटापट लाइक कीजिए चैनल को कीजिए जल्दी जल्दी सब्सक्राइब तो राजस्तान रॉयल्स के खिलाडी फिलाल मैदान के बाहर जरूर जा रहे हैं और दूसरी टीम के जो खिलाडी हैं वो भी अप ग्राउंड के बाहर जा रहे हैं यह आप देख सकते हैं ग्राउंड के उपर इसमें फिलाल जो हैं वो कवर्स लगा दिये गए हैं तो कवर्स लगाने के बाद इंतिसदार किया जाता है कि यह बारी सुरू के तो गेम को शुरू किया जाए लेकिन फिलाल दोस्तों आप सभी लोगों से एक छोटी सदी गुजारिस यह वीडियो को आप लोग फटा फट लाइक कीजिए चैनल को कीजिए जल्दी इल्दी सब्सक्राइब और आए डी एले स्पार स्कोर का अपडेट भी हम लगा देते हैं डी एले स्पार स्कोर 86 इन 10 ओवर्स तो जी टी की टीम जो है वो मैं आप लोगों को बता दे चलूँ कि 9 रन पीछे है अगर यह गेम नहीं शुरू होता है तो गुजराट टाइटन्स इस मुकाबले को हार जाएगी और राजस्थान रॉयल्स की जो टीम है वो इस मैच को जीत जाएगी इस मुकाबले में तो यह गुजराट टाइटन्स के लिए यहाँ पर बड़ी ही बुरी खबर है यह तो लेकिन फिलहाल यहां पर अच्छी खबर राजस्थान रॉयल्स के लिए भी थोड़ी दिर पहले मैंने देखा था कोई राजस्थान रॉयल्स का जो है सपोर्ट स्टाफ दोड़ के ग्राउंड के अंदर गया था इस ओवर की शुरुवात से पहले और जाके ग्राउंड के बारे में बताया आपको डी एले स्पार स्कोर कितना होना चाहिए तो दोस्तो डी एले स्पार स्कोर के अनुसार जैसा कि मैंने आपको बताया इस समय आठ रन्स नहीं नौर रन पीछे है गुजराट टाइटन्स की टीम अगर खेल नहीं शुरू होता है आपको यहां से इस मकाबले में तो यह मैच को जो है वो राजस्थान रॉयल्स की टीम जीच जाएगी नौर रनों से लेकिन फिलाल तो उमीदे पूरी हैं कि मैच शुरू होगा आसमान में काले बादल चायवे नज़रा रहे हैं स्वाइमान सिंग स्टेडियम जैपूर में और आईए जरा अपडेट देखते हैं फिलाल रियान पराक संजू सैमसन दोनों ही ग्राउंड के उपर नज़रा रहे हैं फिलाल और अभी हम देखने की कोशिस कर रहे हैं कि कितनी जल्दी आपको यह गेम जो हो जाएगा गेम शुरू होने में ज़्यादा देर वैसे लगेगा नी क्योंकि बारिस जो है उतनी तेज नहीं है तो दोस्तों आपको बताते चले हैं कि जो बारिस है वो इसमें रुक चुकी है और बारिस रुकने के बाद ऐसा लग रहा है कि खिलाडी जो है वो वापस आ रहे हैं ग्राउंड के उपर सही सुन रहे हैं आप सभी लोग तो ग्राउंड के उपर जो बरसाथ आई थी एक मिनट के लिए वो बरसाथ वापस से रुक चुकी है और जो खिलाडी थे वो आपको ग्राउंड के उपर अभी फिलाल वापस से आते वे नदर आ रहे हैं अगले कुछी मिन्टों में आपको ये गेम शुरू हो जाएगा अगले एक मिनट के अंदर और फिलाल जो बरसाथ का अपडेट है वो यही है कि अची चीज यह है कि बरसाथ ने ज़्यादा देर का रुकावट यहाँ पैदा नहीं किया और कवर्स को अब हटाने का जो सलसला है वो जल्दी से शुरू कर दिया गया है कवर्स को हटाने के बाद खेल को यहाँ पर शुरू किया जा रहा है बस कुछी चड़ों के अंदर नो डिरक्शन इन दी ओवर्स दी प्लेयर्स रिटर्न टू दी फील्ड खिलाड़ी आपको फील्ड के उपा वापस आ चुके है यानि कि बस थोड़ी ही देर के रुकावट थी है और यह रुकावट के बाद गेम दोबारा से शुरू हो रहा है तो डी एलेस जो पार स्कोर था वो तो फिलाल नहीं पार कर पाई लेकिन इस समय कुल दीप सेन अगली गेम को लेकर त्यार नज़र आ रहे हैं इस सामने बाए हाथ के माथ्यू वेड तीनो स्टम्स के उपार बारिस के बाद गेम की शुरुवात और यह क्लीन बोल्ड कर दिया माथ्यू वेड को कुल दीप सेन ने ओस्टम के उपार फुल एंड डिलिवरी इनसाइड आउट शॉट मारने की कोशिस कर रहे थे माथ्यू वेड इस गेन पार लेकिन गेन बल्ले का इनसाइड एज लगा और इनसाइड एज लगने के बाद गेन जाकर सीधा स्टम्स पर टकरा गई मैथ्यू वेड क्लीन बोल्ड होकर वापस पविलियन जा रहे हैं राजस्थान रॉयल्स ने 77 रनों के उपर ये दूसरी विगेट निकाल दी क्रॉस सीम से डाली वे मैथ्यू वेड की एगेन ती ओस्टम के बाहर इनसाइड आउट शॉट मारने की कोशिस कर रहे थे हो गए हैं और राजस्थान रॉयल्स के खिलाफ टाइटन्स ने कवाया 77 रनों के पर दूसरा विगेट और आपको बढ़ा दे कि जो रिक्वाइट रेट है वो अब और ऊपर चला गिया है इस विगेट के गिरने के बाद और एक और चीज अगर अब यहां से बरसा दोबा जारा आ जाती है तो जो पचासी रन्स थे वो अब तब्दील हो जाएंगे और वो जादा हो जाएंगे आपको कुल्दीप सेन ने आज कमाल क्या कमबाक किया है आपने इस मुकाबले में दो विक्टे ले चुके हैं पांच रन्स देके अबिनाव मनोहर दाय हाथ के बलेब में खेल रहे हैं अपनी टीम के लिए सीजन का गुजराट टाइटन्स अपना च्छटा मुकाबला खेल रही है कुल्दीप सेन की गेन ओवर दिविकेट से आफस्टम के बाहर डाली वी एक गुल्लिन पे गेन तपका खाने के बाद और बाहर की तरफ जा रही थी अपने फ प्यार से अभिनव मनोहर ने डीप स्कोर एक बाउंडरी की तरफ खेल कर एक रन बटोर के स्ट्राइक जो है वो रोटीट कर ली और स्कोर इस समय हो चुका है बढ़के गुजराट टाइटन्स की टीम का दो विकेट्स फिलहाल 78 रनों के उपर 10-10 मलों दो गेन्दों की समा बल्य robust ने किन बलले के बीच ओ बीच खेल करा ही बीच ओ बीच ऊ और टकराने के बाद गेन जाती है विए वहां स्प्य ह Rings दे ली दे ले की दिशा में स्प्य तर और स्कोर ने लैक बल्य ने बृगर कर लिया यह एक रन के साथ स्ट्राइक इन दोनों बल्य बाउंडरी की और इन दो नोबले बाज उने भाग कर ये एक रन पूरा करके स्ट्राइक जो है वो इसे बीच रोटेट कर लिया है टाइटन्स पहुंची इन 89 रनों के उपार 89 रनों के उपार फिलाल दो विक्टे जो हम वो गिर चुकी है बारिस का जो रुकावट आया दोस्तों इस मुकाबले में उस रुकावट ने फिलाहाल राजस्थान रॉयल्स का साथ दिया क्योंकि राजस्थान रॉयल्स की टीम ने उसके तुरंत बाद एक विकेट निकाल दिया और ये एक और गेंद एक और बार क्रीन बोल्ड कर दिया है कुल्दीप से इनने अभिनाव मनोहर को क्या गेंद बाजी कर रहे हैं आपको यहाँ पर अभिनाव मनोहर अभिनाव मनोहर के लिए डाली भी गेंद गुड्लेन पार टपा खाने के बाद बाहर जा रही थी आखरी समय के उपा बल्ले के फ को को कोछिस कर रहे थे बल्ले बाज लेकिन गेंद बल्ले के बाहरी किनारे को छोड़कर सीदा जाकर स्टम्स पर टकरा गई और ये दूसरा विकेटी सोवर में निकाला इन्होंने और बताते चलें कि राजस्थान रॉयल्स के लिए इन्होंने आज के इस मुकाबले में ये तीसरी सफलता निकाल दी है क्या गेंद बादी कर रहे हैं ये गेंद हलका सा कांटा बदली स्टम्स पर पहले आ रही थी लेकिन आखरी समय के उपर बल्ले बाजनमने बल्ले के फेस को खोलने की वहां कोशिस की लेकिन गेंद बल्ले का बाहरी किनारा छोड़ कर सीधा जाकर स्टम्स पर टक्रा गई है और ये खिलाडी जो हैं वो बूल्ड आउट हो चुके हैं तो ये बूल्ड हो गए हैं और इस बूल्ड आउट होने के साथ ही आज के इस मुकाबले में गुजराट टाइटन्स की टीम पूरी तरीके से बैक फुट पे चले गई है बहुत पीछे चली गई है आपको इस मुकाबले के अंदर ये टीम उमीद तो थी आज अच्छा प्रदर्शन करेंगी गुजराट टाइटन्स शुरुवाद भी कर दी थी इनोंने लेकिन आप देख सकते हैं आप इनकी परिस्थितिया डमाडोल हो चुकी है एक बार फिर हमेशा की तरह और अब नए बल्लेबाज नंबर पांच की पोजिशन पर उतर रहे हैं दायहाद के विजय शंकर विजय शंकर टी 20 क्रिकेट में 33 साल की उम्र 63 का सरवाधिक स्कोर पिछले साल विजय शंकर ने एक बहुत अच्छा प्रदर्शन किया था अपनी बल्लेबाजी से पुलदीप सेंड की अगली गेंद ओवर दिविकेट से सामना करने के लिए बल्लेबाज स्ट्राइक के उपा तयार नजर आ रहे हैं और इस ओवर की अगली गेंद का सामना करने के लिए तयार नजर आ रहे हैं दाये हाथ के विजह शंकर आफस्टम के बाहर डाली वी गुडलेंड पे गेन अलकिसी इंस्विंग होकर अंदर की तरफ आई सामने की तरफ गेन को डिफेंड किया बल्लेबाज विजह शंकर ने गेन बल्ले के बीच ओ बीच टक्राने के बाद वापस गेन बास की तरफ पहुंची और बाकी का कारिय जो था वो कवर के फिल्डर ने अपनी बाइँ तरफ जाके इस गेन को केवल फील्ड कर लिया है तो आफस्टम के बाहर डाली भी गेन थी आँखरी समय के उपा बल्ले के फेस को खोल कर बल्ले बाद ने गेन को बैकवर्ड पॉइंट की दिश्चा में खेला लेकिन बाकवर्ड पॉइंट के फिल्डर जो मौझूद है उन्होंने गेन को फिल्ड करके वहाँ वापस कर दिया आँखरी गेन कुल्दीप सेन आज तीन विकेट्स ले चुके हैं कुल्दीप सेन इस मुकाबले में पांच विकेट्स लेने का इनके पास बहुत अच्छा मौका है लेकिन क्या ये पांच विकेट्स पूरे कर पाएंगे दो और विकेट्स पूरे करने पड़ेंगे इनको कुल्दीप सेन की आँखरी गेंद आती हुई और इसांखरी गेन के उपा बल्लेबादी क्रीज के उपा जो मौजूद नज़रा रहे हैं वो विजय शंकर लेकिन सामने साइट स्क्रीन की तरफ थोड़ी सी समस्या और इसी वज़ा से थोड़ी सी देरी और अभी सोवर की अगली गेन और सामने आपको स्ट्राइक के पर विजय शंकर जो के उपने पहले रनों की तलाश में नज़रा रहे हैं पहला रन बटोर लिया बल्लेबाद ने गेन जाती वे बाउंडरी रोप्स की तरह चार रन्स कुलदीब सेन की अंतीम गेन थी लगबग 100-500 किलोमेटर प्रती घंटे के स्पीड से और कुलदीब सेन की इस गेन को पैरो पर डाली वी गेन को फ्लिक कर दिया बल्ले पर ये गेन टकराई और गेन डीप स्कुल एक बाउंडरी के तरह निकल गई है चार रनों के लिए पिछली गेन माफ की जिगा केवल ओकेवल 140 किलोमेटर प्रती घंटे की स्पीड से थी मुझे लगा कि उससे तेज है लेकिन उससे तेज नहीं थी गेन डीप स्कुल एक बाउंडरी की तरह गया और डीप स्कुल एक बाउंडरी का फिल्डा जब तक फील्ड कर पाता तब तक गेन सीमा रिखा के बाहर निकल गई थी और इस चौके के साथ ही उवर भी समाव तो चुका है गेन बादी में केशव महराज केशव महराज वापस आ रहे हैं और केशव महराज आज अपना पहला मुकाबला खेल रहे हैं जिन्होंने बहुत अचपर दर्शन तो नहीं की आपने पहले उवर में लेकिन अब उमीद है कि पावर प्ले में पहला उबर डाला था तो अब उमीद होगी इस टीम को कि अपनी गेंदबादी के साथ जो हैं कम से कम एक विकेट तो निकाल ही ले ये जनाब केशा माराज अपने पहले विकेट की तलाश में नज़रा रहे हैं राउंद विकेट से सामने बल्ले बादी क्रीस के उपाता यार नज़रा रहे हैं शुब मनगिल लेक्स्टरम की लाइन पर आती वी गेंद पैरो के पास ऑन साइड में गेंद को मोड़ दिया गेंद बल्ले पर टकराने के बाद गेंज आती वी लॉंग ओन बाउंडरी की तरफ लेकिन जब तक इस गेंद को लॉंग ओन बाउंडरी का फिल्डर फील करता थो करता है एक रन पूरा करने लेंगे एक रण के साथ स्ट्राइक इन दनों बल्लेबादों ने किया है स्कोर हो गया है 84 रण 3 विकेट की नुक्सान पे कप्तान शुँमंगल अकेले एक छोड के उपर ठीके हुए है लेकिन दूसरे छोड से लगतार विकेट के बाद विकेट विकेट के बाद विकेट गिरती जा रही है माहराज की अगली गेंद लेक्स्टम की लाइन पार विजय शंकर को राउंद विकेट से क्रीस के कोने से केशव माहराज की ये गेंद केशव महराज की गेन के उपड़ बल्लेबाज ने अपने पैरों को आगे लेकर आके बल्ले के बीचों बीच लेके सामने की तरफ गेन को ढखेल दिया गेन बल्ले पर टकराई गेन जाती वे सीधा वहां लॉंग ओन बाउंडरी की तरफ लेकिन जब तेक इस गेंड को लॉंग ओन बाउंडरी का फिल्डर फिल्डर कर पाते थ्रो कर पाते इन दोने बले बाज उने भाग कर दौड कर ये एक रन ले लिया है अगली गेंड केशव महराज की केशव महराज अपना ये पहला ही मुकाबला आज इस सीजन का खेल रहे हैं इनको रिप्लेस किया गया था किसी खिलाडी की जगा के उपर बहुत अच्छे गेंड बाज हैं साउट आफरीका के ले खेलते हैं ये इंटरनाशनल क्रिकेट हाली में विश्व कप खेलने आये थे आपको ये भारत के अंदर ये अगली गेंड लेके त्यार नजर आ रहे हैं तो पैरो पर डाली वी गेंड को अराम से स्वीप करके बल्लेबाज ने डीप स्कुएल एक बाउंडरी की तरफ केलके एक रन पूरा कर लिया अगली गेंड पैरो के पास केशा महराज की शुब मंगिल के लिए सेकिन लास्ट डिलिवरी पैरो पर आती वी गेंड आउन दो रनों के साथ 89 पर तीन गुज्राट टाइटन सी 11 ओवर और पांच गेंडों की समाफ्ती पार केशा महराज की अंतीम गेंड पारी का ये बारवा ओवर चल रहा है 107 रन रिक्वाइड रेट देखते ही देखते 14 के पास शुब मंगिले का 30 गेंडों के उपार 44 रंस बि फिल्डर वहां फील्ड करके त्रोकर पाते तब तक इन दोनों बल्लेबाज उन्हें दोड़ के भाग का राम से ये दूसरा रंदी पूरा कर लिया है दो रनों के साथ 91 पर तीन गुज्रा टाइटन्स केशव महराज का ये दूसरा ओवर बहुत अच्छा था आठ रनों का डाइरेक्ट हिट अगर आ जाता वहां पर तो पारी समाफ्ट हो सकती थी लेकिन डाइरेक्ट हिट मार नहीं पाए जब तक हेट मायर गेन के पास पहुँचते स्टम्स पे गेन को लगा पाते टाइटन्स 91 पर 3 12 ओवर के बाद केशव महराज का ये ओवर हो गया है समाफ्ट केशव महराज के इस ओवर की समाफ्टी के बाद राजस्थान रॉयल्स के खिलाफ टाइटन्स की टीम पहुँच 62-92-3-12 ओवर की समाफ्ती पार इस मुकाबले में आज रियान पराग ने वापस अपनी बले बाजी के साथ सब को बहुत जादा प्रभावीत किया प्रदर्शन किया आपको इस मुकाबले में उन्होंने ने ओवर की शर्वात की पहली गेन कुल्दीप सेंड की बात करते हैं तो 23 गेंद बाज मैंने आपको आज मुकाबले से शुरुआज से पहले ही कहा था आप लोगों को की डेड़ सो की रफतार से ये गेंद बाज ही कर सकते हैं और बहुत परिसान कर सकते हैं आपको दूसरे टीम को अगली गेंद लेके चले हैं नयोवर की शुरुआज से दोना शुरुकिया कुल्दीप सेंड उवद विकेट से शॉट गेंद लेक्स्टम के बाहर इतनी ज़्यादा बाहर कि वाइड बॉल का इशारा अंपायर करार देंगे शॉट पिज गेंद थी लेक्स्टम के बाहर और इतनी ज़्यादा बाहर जा रही थी कि अंपायर ने ये वाइड गेंद का इशारा करार दिया 48 गेंदों में 105 रंस DLS मेथड आ सकता है मैच में अभी भी क्योंकि बारिस जो है वो दो दफा आपको रोक चुका है मुकाबले को पस यही उमीद बनी रहेगी कि मुकाबले को समाफ्त होने दे और कुलदीप सेंड के नयवर की शुरवात की पहली गेंद विजय शंकर ने वापस गेंद को हवा में खड़ा कर दिया ग्याब के अंदर गेंद है और ये चार रंस विजय शंकर के नाम ये गेंद 142 किलोमेटर प्रती घंटे की स्पीड से कुलदीप सेंड की तरफ से डाले गए थी विजय शंकर को और विजय शंकर क्रीस के अंदर बिल्कुल इंतिसदार कर रहे थे इस गेंद पर जैसे ही देखा कि फुल एंड डिलिवरी है बिल्कुल उपर की तरफ मिड ओफ की उपर से गेंद को टपा दिया और गेंद बल्ले पर टक्राने के बाद सीधा निकल गई लॉंग ओफ सीमा रिखा के बाहर चार रंस विजय शंकर का ये दूसरा चौका राजस्थान रोयल्स के खिलाफ टाइटन्स पहुंचा 96 पर तीन कुल दीप सेन आखरी की पांच और गेंदे लेकर आएंगे सोवर में सामने विजय शंकर नजर आ रहे हैं फिलाल विजय शंकर की बात करते हैं तो विजय शंकर दस रन बना का खेल रहे हैं पाँच गेंदों के उपर कुलदीप सेंड की अगली गेंदा रही है इस समय सामने आपको विजय शंकर जो की दस बे मौझूद ओस्टम के बाहर कुलदीप सेंड की ये गेंद बहुत अराम से गेंद को बल्लेबाज ने खेल दिया वहाँ जब तक इस गेंद को बाउंडरी के पास से फिल्डर वहाँ फील्ड करता थ्रो करता इन दोने बल्लेबाज उन्हें एक और रन भाग कर पूरा कर लिया है अच्छी गेंद थी और इस अच्छी गेंद पर बल्लेबाज ने एक रन भाग कर पूरा करके टाइटेंस को पहुंचाया 97 रनों के उपार 3 विकेट के नुक्सान पार श्टॉर्ट थी औफस्टम पर रूम बिल्कुल नहीं दिया था बल्लेबाज विजय शंकर को और एक रन के साथ टाइटेंस पहुंची 97 रनों के उपार 3 विकेट है पहले उवर में 144, 145, 140, 144, 143 और 145 तो ये गती की रफ़तार थी पहले उवर में अगली के नहीं वर की तीसरी के इन सामने आपको शुबन गिल मौजूद पहला रन पुरा करेंगे दूसरी का कॉल किया और जब तक इस गैप में फिल्डर पहुँच पाता और थ्रो कर पाता तब तक यहाँ पर शुबन गिल ने ये दूसरा रन भी भाग कर पूरा कर लिया है अच्छी गेंती पैरों के पास अपने कलायों का बहुत अच्छा उपियो किया ओन साइड में गेंद को मोड दिया इन्होंने गेंद डीप स्क्वेल एक बाउंडरी की तरफ गई और इन दोनों बले बाजोंने दो रन भाग के पूरे कर लिये गुजराट टाइटन्स की टीम पहुंची इस समय फिलाल 99 रनों के उपाई इस मैच में 99 रनों के पर तीन विक्टे बारा दसमलों तीन गेंदों की समाफ्ती पार अगली गेंद कुल्दीप सेंड की फैरो पर डाली वी ये गुडलेंद पर गेंद शुबमन गिल के लिए ऑन साइड में वापस फिलिक कर दिया उसी दिशा में पहला रन पूरा करेंगे दूसरे रन का कॉल किया यहां पे और जब तक इस गेंद को बाउंटरी के करीब से फिल्डर वहां फील करके थ्रो कर पाते तब तक आराम से इन दोनों ही बल्लेबादों ने दोड़ते वे भाग कर यह दूसरा रन भी प्राप्त कर लिया है तो दो रनों के साथ शुबमन गिल पहुंचे सेंट आलीस पर और गुजराट टाइटन्स पहुंचा एक सो एक पार सौरनों का आंकड़ा पार हो चुका है सौरनों के आंकड़े के पार होने के बाद गुजराट टाइटन्स एक सो एक रन पर तीन विकेट सेंट 12.2 गेंदों की समाफ्ती पर कुल दीप सेंड की अगली गेंद लेक्स्टम की लाइन पर थोड़ी सी शौट थी गेंद को पुल कर दिया बल्ले बाजने गेंद बल्ले के बीच ओ बीच टक्राने के बाद जाती वी डीप स्क्वेल एक बाउंडरे की तरफ एक रन के साथ ये उबर की पाँचवी गेंद पर सिंगल आतावाज सबसे जादा चौका इसी खिलाडी ने मारे हैं तो वो हैं आपको यहाँ पर संजू सैमसन जिनने आपको इस मुकाबले में साथ चौके मारे और ये कुल दीप सेंड के उबर की अन्तीम गेंद के उपर सामने हैं विजय शंकर विजय शंकर जो की 11 अरनों के उपा खेल रहे हैं छे गेंदों का सामना करने के बाद इस मुकाबले में और सामने स्ट्राइक के उपर जो मौजूद नदर आ रहे हैं वो हैं आपको विजय शंकर यार अरन बना कर पुल्दीप सेन अपने ओवर की अंतीम गेंद पारी का ये तेरवा ओवर चलता हुआ और इस तेरवे ओवर की अंतीम गेंद के उपा बल्लेबाज ने आखरी समय के उपर अपने बल्ले को लगा दिया फिल्डर वहां मौझूद थे ओवर की हो गई है समाफ्ती तेरा के बाद राजस्थान रॉयल्स के खिलाफ गुजराट टाइटन्स एक सो दो तीन विक्टों के नुकसान पार जीतने के लिए 42 गेंदों के उपा 95 रनों की आवशक्ता आखरी गेंद के उपा केवल अपने बल्ले के फेस को खोल पाए विजय शंकर और गेंद सीधा बैकवर्ड पोइंट की दिश्चा में पहुंची ओवर जो है वो समाफ्त हो चुका है और गुजराट टाइटन्स की टीम 102 रनों के उपार तीन विक्टो के नुकसान पार 13 ओवरों के खेल की समाफ्ती पार इस मैच में पुल्दीप सेंका ये तीसरा ओवर समाफ्त हो गया कप्तान के पास अभी भी बहुत सारे ऑप्शन है यूजवेंद्र चहल के ऑप्शन्स बचे हुए हैं रवी चंद्रनाश्विन के ओवर्स बचे हुए हैं तो कप्तान चाहें तो इनके गेनबादी करा सकते हैं जहां नाय ओवर की शिर्वात की पहली गेन लेके चल रहे हैं गेनबाज और ये नाय ओवर की पहली गेन के उपाँ अनसाइड में मोड़ दिया पहला रण पूरा करेंगे दूसरे का कॉल किया और जब तेक इस गेन को लॉंग ओन बाउंडरी का फिल्डर आ गया के फील करता त्रो करता इन दोन बल्लेबाजों ने आराम से भाग कर ये दूसरा रण भी पूरा कर लिया है पियूजी चहल की पहली गेन पार दो रण भाग कर कप्तान शुबमन गिल का ये अर्द सताट पूरा ओफस्टम के बाहर की गेन को डीप कवा बाउंडरी की तरह पंच करके दो रण बटोर लिये और गुजराट टाइटन्स एक सो चार रणों के पर तीन विक्टो के पर पहुँच चुकी है अगली गेन्द थोड़ी सी शॉट आफस्टम पार हलका सा पीछे जाके बल्लेबाज ने गेन को डीप कवा बाउंडरी की तरफ खेल दिया है और जब तक इस गेन को डीप कवा बाउंडरी का फिल्डर फील्ड करता थ्रो करता इन दोनों बल्लेबाज उन्हें दोड़ के भाग कर ये एक रण पूरा कर लिया है यूजवेंद्र चहल की गेंद सामने विजए शंकर आस्टम पर शुबमन गिल आस्टम पर डाली भी गेन को ड्राइफ किया डीप कवा बाउंडरी की तरफ लेकिन जब तक इस गेन को डीप कवा बाउंडरी का फिल्डर फील्ड करता थ्रो करता एक रण पूरा कर लेंगे यूजवेंद्र चहल की तीसरी गेंद्र हमने आपको स्ट्राइक के उपर मौझूद हैं विजए शंकर और विजए शंकर ने ये तीसरा चौका लगा के गुजवा टाइटन्स को एक सुनौ पर पहुंचा दिया है खुद 15 रणों के पर पहुंच चुके हैं यूजवी चहल की ये तीसरी गेंद्र लगबग 89 किलोमेटर प्रती घंटे के स्पीड से आफस्टम के बाहर बल्ले को उल्टा किया और ये रिवर्स ट्रीप मार के बल्ले बाद ने डीप पॉइंट बांडरे के तराफ एक टपा खाने के बाद चार रन्स विजए शंकर के बल्ले से इस चार रनों के साथी गुजराट टाइटन्स 109 पर पहुंचा तीन विक्टो के नुकसान पर विजए शंकर 15 पे 8 गेंदों के उपर थोड़ी सी शॉट आफस्टम पर यूजी चहल की आफस्टम के बाहर डाली वी गे कर ये एक रन ले लिया एक रन के साथी गुजराट टाइटन्स 110 रनों के उपर पहुंचा 110 पर तीन विक्टें 13 ओवर्स और चार गेंदों की समाफ्थी पार यूजी चहल अपने ओवर की सेकेंड लास डिलिवरी पदमों का इस्तमाल गेंद की पिछ तक पहुंचें गेंद की पिछ तक पहुंचके बल्लेबाज ने गेंद को लॉंग ओन बाउंडरी की तरफ खेला एक रन दोनों बल्लेबाज ने भाग कर वहाँ पूरा कर लिया है और गुज्राट टाइटन्स नेलसन पे पहुंच चुकी है और अक्सर होता ये है कि जब 111 का स्कोर होता है तो विकेट साब को बहुत दफाए ऐसा होता है कि विकेट गिर जाती है क्या यूजी चहल यहाँ 111 पर अपना पहला विकेट निकालेंगे चलिए देखते हैं कही रहा था कि 111 पर बहुत हद तक विकेट गिरती है और यहाँ एक बाब फिर यह जो निलसन है वो काम कर गया है गुज्राट टाइटन्स के खिलाफ क्लीन बोल्ड कर दिया विजए शंकर को यहाँ पर यूजवेंद्र चहल ने अपनी फिरकी के जाल में फसा लिया इनको मिडल एक स्टम की लाइन पर फ्लाइट डिलिवरे थी नीचे की तरह बैड कर स्लॉक स्वीप मारने गए लेकिन गेंद और गेंद और बल्ले के बीच कोई संपर्क नहीं वा गेंद जाकर सीधा मिडल स्टम के डंडो को यह उखाल ले गई है टाइटन्स ने गवाया नेलस पर चहल को मिला इस मुकाबले में उनको यह पहली सफलता नमब छे पर जो बल्लेबाज उतर रहे हैं वो है राहुल तेवतिया राहुल तेवतिया के नाम सरवादिक स्कोर तिरेपन का है आई पील में आज राहुल तेवतिया को क्लिक करना पड़ेगा क्योंकि राहुल ते आएं और आपको बताते चलें कि जो राजस्तान रॉयल्स है ये इनकी पुरानी टीम है तो जादतर ऐसा होता है कि पुरानी टीम के खिलाफ जो है आपको जो खिलाडी खिलता है नई टीम से जब पुरानी टीम के खिलाफ तो बहुत हद तक ऐसा होता है कि आपको उसी टीम को वो हराने में काम्याब हो जाता है वो खिलाडी और बहुत अच्छा प्रदर्शन भी करता है फिराल रवी अश्विन अपने अंतीम के दो ओवर डालने आ रहे हैं राहुल तेवतिया दूसरे छोर पे मौजूद रवी अश्विन अपने नए ओवर की शुरुवात के साथ पह रवी चंदरन अश्विन लेकर आ रहे हैं अश्विन के नाम दो ओवर में 10 रंस हैं कोई सफलता नहीं नहीं वर की शुरुवात शुबमंगिल को रहुल तेवतिया नॉन स्ट्राइकर एंड पर नज़र आ रहे हैं और यह गाप में खेला गया शौर्ट शुबमंगिल के त मौके का और चौका लगा के यहां स्कोर को पहुँचा दिया है 115 पैरों पर खराब गेन थी और इस खराब गेन के पास स्वीप कर दिया फाइनल एक बाउंडरी की तराफ और यह पूरे चार रंस बटोर लिये हैं 116 पर पहुँचा गुजराट टाइटन्स चार विक्टो के नुकसान पर लेक्स्ट्रम की लाइन पर आती वी गेन कदमों का इस्तमाल गेन की पिछ तक पहुँचे गेन को गेन को लॉंग ओन बाउंडरी की तराफ खेला और टाइटन्स 116 रनों के पहुँच गया है 116 पर ये ओवर निकाल ले तो तो कि अश्विन ही एक ऐसे खिलाडी है जो कि तेवतिया को आउट कर सकते हैं अगली गेन राहुल तेवतिया 107 मुकाबलों में 1807 रन 350 प्लस स्कोर मनाए है 143 का इनका स्ट्राइक रेट है तो यह दिखाता है कि बहुत बढ़िया स्ट्राइक अगली गेन नीचे बैट है एक और स्वीप शॉट एक और चौका शुबमन गिल ने दूसरा चौका इस ओवर में लगा दिया टाइटन्स 121 रनों के उपार और अश्विन का ये ओवर महंगा ओवर इस समय साबित हो रहा है यह जो चौती गेन थी कप्तान शुबमन गिल के सवर और मिडॉफ के बीच में से ग्याप में खेल दिया गया शौट चार रनों के लिए पहली गेन पर नीचे बैट के ओन साइड में स्वीप मारा था लेकिन इस बार दो कदम आगे बढ़के इनसाइड आउट शॉट मार के कवर बाउंडरी के तरफ चौका बटो रहा रह पर की आखरी की दो गेंदे डालने आ रहे हैं सामने आपको शुबमन गिल अपने सतक की तरफ धीरे धीरे बढ़ रहे हैं उनके पीट में कीड़ा गुज गया है और संजु सामसन जो है इसे में उस कीड़े को निगालते वें पीट से और अश्विन की अगली गेन के चार अंतिम गेंद आ गई है रवी चंद्रन अश्विन के सोवर के अंदर और इस अंतिम गेंद के उपबल्ले बाज ने ओन साइड में खेला गेंद बल्ले के बीच ओ बीच तकराई गेंद जाएगे लॉंग ओन बाउंडरी के तरफ ओवर हो गया है समाफ पंद्रा के बा लॉंग ओफ बाउंडरी के तरफ गई ओवर की समाफ़ती पंद्रा के बाद 124 गुजराट टाइटन्स चार विक्टो के नुकसान पर आने वाले बल्लेबाज इस ओवर के बाद हम देखेंगे कि कौन कौन से बल्लेबाज इसके बाद जो हैं वो बल्लेबाजी करने उतरें गुजराट टाइटन्स में रविचंद्र अश्विन ने अपने तीन ओवर में 23 रंस दिये हैं यहां 23 रंस देखे कोई सफलता नहीं यूजी चहल का एक ओवर बाकी है और उनके साथ रविचंद्र अश्विन का भी एक ओवर बाकी नजरा रहा है यूजी चहल अपने अंती मूवर की शुरवाद के साथ पहली गेंड लेके चले दाया हाथ के शुबमन गिल के लिए 42 गेंडे चौसर ट्रंस बना का खेल रहे हैं शुबमन गिल यूजवेंद्र चहल के नए अवर की शुरवाद की पहली गेंड ओवर दिविकेट से पहली गेंड के उपापर लिबास शुबमन गिल ने गेंड को पहुंचा दिया बाउंडरी लेन के तराफ चार रंस यूजवी चहल की पहली गेंड पर चौका लगा के प्रेशर जो पूरा यूजवी चहल पर डाल दिया इन्होंने लॉंग ओन पर फिल्डर मौजूद था और एक मिर्फिकट पर फिल्डर मौजूद था लेकिन कदमों का इस्तमाल करके ये वाइड ऑस्टरम के बाहर डाली वी गेंड के उपा कवर बाउंडरी के तराफ खेल दिया चार रंस शुबमन गिल पहुंचे बहत्तार रंों के उपर अगली गेंड का सामना करने के लिए दोबारा त्यार और ये सोबर की दूसरी गेंड पर दोबारा कदमों का इस्तमाल किया शुबमन गिल ने दो फिल्डरों के बीच मेंसे एक और चौका बैक टू बैक बाउंडरी इस शुब मंगिल के नाम यूजी चेहल किये दूसरी गेन थी दाय हाथ के शुब मंगिल के लिए इंतिजार कर रहे थे शुब मंगिल इस बार जैसे देखा कि गेन थोड़ी सी शॉट पड़ी ओफ स्टम पर गए और इस गेन को कट कर दिया डीप कवा बाउंडरी के उपा फिल्डम मौझूद था नहीं और डीप कवा बाउंडरी के तरफ ये चार रंस पहले कदमों का इस्तमाल करके कवा बाउंडरी की तरफ चौका फिर पीछे की तरफ जाके इस गेंद को कट मारके डीप पॉइंट बाउंडरी की तरफ चौका और ये उजी चहल की अगली गेंद आ रही है सामने आपको शुब्मन गिल और ये शुब्मन गिल को आउट कर दिया है ये उजुवेंद्र चहल ने दो बाउंडरी इसके बाद ये इस ओबर के तीसरी गेंद पर एक और बाउंडरी मारने गए लेकिन इस बार शुब्मन गिल जो है आउट हो गए है आफस्टम के बहुत बाहर ये गेंद डाल देती इन्होंने इतनी ज़्यादा बाहर कि विकेट के पीछे जो संजू सैमसन थे उन्होंने कमाल का कारिय किया गेंद को पकड़ा और गेंद को पकड़के ये स्टंप आउट करके टाइटन्स की टीम का ये पाँचवा विकेट शुब्मन गिल जो कप्तान थे इस मुकाबले में उनको आउट कर दिया है आफस्टंप के बाहर डालीवी गेंद पार कदमों का इस्तमाल करके इंसाइड आउट शॉट मारने की कोशिस कर रहे थे लेकिन जैसे ही देखा कि यहाँ पर आगे निकल रहे हैं बल्लेबास वैसे ही इस गेंद को बहुत ही जादा वाइड डाल दिया इनोंने और इतना जादा वाइड डाल दिया कि अमपायर को यह मजबूरन जो है वो वाइड गेंद का इशारा देना पड़ा और साथी में यह बल्लेबास के बल्लेपे गेंद लगी भी नहीं तो ये वाइड प्लस विकेट और अगले बल्लेबास गुजरात टाइटन्स की तरफ से आ रहे हैं दाय हाथ के शारुखान ये वाले शारुखान नहीं है ये दूसरे शारुखान है ये भी लंबी-लंबी हिटे मार सकते हैं 33 मकाबले 426 रंज बना चुके हैं ये खिलाडी और 134 का स्ट्राइक रेट है आपको शारुखान का शारुखान की बात कर लेते हैं शारुखान का सर्वादिक स्कोर 47 का है 134 का स्ट्राइक रेट और 20 की आवरेज है शारूख खान की तो आईए मैं एक बार आने वाले बल्लेबाजों के नाम ज़रा दिखाते चलूँ आप लोगों को क्याने वाले बल्लेबाजों में जो खिलाडी नज़रा रहे हैं कौन कौन नज़राएंगे आपको इस मकाबले में खेलते हुए तो गुजराट टाइटन्स की तरफ से आपको मैं बताते चलूँ अगले बल्लेबाज जो बाटिंग करने उतरे हैं वो आप लोगों को मैंने बताया औलरडी के नमबर 6 पर आज शारुख खान उतरेंगे नमबर 7 पर नमबर 7 पर शारुख खान के बाद नमबर 8 की जो पोजिशन रहने वाली है वो रहने वाली आपको राशिद खान की राशिद खान के बाद नमबर 9 की पोजिशन के उपर आज उमेश यादो जो हैं वो बल्ले बाजी करने उतरेंगे उमेश यादो भी बड़ी बड़ी हीटे मार सकते हैं आपने देखा ही होगा उमेश यादो के बाद बल्ले बाजी करने उतरेंगे दाएं हाथ के नूर एहमद बहुत अच्छे गेनबाज है नूर एहमद लेकिन बल्लेबाजी में कुछ खास नहीं कर पाते हैं थोड़ी बहुत तो बल्लेबाजी करी सकते हैं ऐसा नहीं की बिलकुल नहीं खेल सकते हैं यह बल्लेबाजी कर सकते हैं थोड़ी बहुत तो उसके बाद नमबर 11 की पॉजिशन पे आस्ट्रेलिया इसेंसेशन जो की तेज गें बाज हैं इनका नाम है आपको बाएं हाथ के स्पेंस जॉनसन जो की नंबर 11 की पोजिशन के पाइस मुकाबले के अंदर बल्ले बाजी करते हुए हमें नजर आएंगे तो दोस्तों ये हैं आपको इस मुकाबले में आने वाले बल्ले बाजों के नाम गुजरात टाइटन्स क खेल रहे थे लेकिन इस साल पंजाब किंग्स की टीम ने इनको आउक्शन में जाने दिया और शारू खान को आपको गुजरात काइटन्स की टीम ने आउक्शन में खरीद लिया और शारू खान क्योंकि बहुत ही तगड़े खिलाडी हैं तो ये जो हैं आने वाले समय में इस टीम के लिए बहुत अच्छे गेंट अच्छे बले बास साबित हो सकते हैं इसलिए आपको निचले करम में इनको जो है वाज के इस मुकाबले में आज इंपक्ट सब्स्टिट्यूट के रूप में शामिल किया गया है तो शारू खान यूजवे इंद्र चेहल की तीसर करने के बाद कर दीजे चैनल को सब्सक्राइब और दबा दीजे नोटिफिकेशन के बटन को पंजाब किंग्स में तो इन्होंने वह अच्छे खासे मुकावले भी जिताये थे लेकिन पंजाब ने इनको छोड़ दिया और यह इस ओवर की अगली गेंट के उपार सीधे ब स्ट्राइक जो है वो दे दी है दूसरे बल्लेबास को और स्ट्राइक के उपर जो फिलहाल मौजूद नजरा रहे हैं वो राहूल तेवतिया नजरा रहे हैं और राहूल तेवतिया बायाहात के बल्लेबास ये भी बहुत कमाल की बल्लेबास ही करते हैं फिलार अगली गें को लॉंग ओन बांडरी का फिल्डर फील्ड करता थो करता तब तक इन दोनों बल्लेबाज उन्हें दोड़ के भाग कर ये दूसरा रन भी पूरा कर लिया है टैरों पर डाली भी गें थी बाएं हाथ के चहल के नाम इस आईपियल सीजन में यूजी चहल की अगली गेंद लेक्स्टम के लाइन पार ऑन साइड में मोड़ा गें जाती भी लॉंग ऑन बाउंडरी की तरफ एक रन के लिए एक और रेकॉर्ड आपको बतादे चलें कि यूजवेंद्र चहल अगर तीन और विकेट ल लेने का और ये वन अदे बेस्ट स्पिनर्स हैं भारत के यूजवेंद्र चहल की अंतिम गेंद पैरो पर आती वी जोड़दार अपील कर रहे हैं लेकिन अमपायर ने ये नॉट आउट का फैसला करार दिया रिव्यू लिया जा सकता है फिलाल देखते हैं समय है काउंटाउन चल रहा है तीन सेकंड 2 एक और कप्तान ने रिव्यू ले लिया आखरी सेकंड के उपार बहुत ही कन्वेंश है कि गेंद पहले पैरो पर लगी है अगर गेंद पैरो पर लगी है तो ये विकेट हो जाए लेकिन अगर गेंट पैरो पर नहीं लगी है तो साइद मेरे ख्याल से यह नोट आउट हो जाएंगे तो रिव्यू बचा हुआ था कप्तान के पास कप्तान ने सोचा कि चलो रिव्यू ले ले लेते हैं क्या पता है एक विकेटी मिल जाए आए देखते हैं कि गेंट जाकर सी वीडियो को फटाफट लाइक कीजिए चैनल को जल्दी जल्दी कीजिए सब्सक्राइब राशिद खान इसके बाद बल्ले बाजी करने आने के लिए तयार है शारू खान के लिए गेंद और रीपले में पहले पैरो पर जी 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 रूप वापस देखा जाए जी आँ तो गेंद पैरो पर ही लगा है ये चीज अब कन्फर्म हो चुका है कि गेंद और बल्ले के बीच कोई संपर्क नहीं वा पहले गेंद पैरो पर लगा है अब दो चीज़े देखनी है पहला जो गेंद है वो कहां पर टपा खाया है अगर ये जो लाल रेखा आप लोगों को टपा खाई है और ये अमपाईर ने नौट आउट भी दिया है तो अमपाईर स्कॉल भी हो सकता है या तो अमपाईर स्कॉल होगा या तो गेंद पूरी तरीके से लेक्स्टम को मिस कर जाएगी दोनों में से एक ही चीज होने वाला है रीपले में आभी बॉल ट्राकिंग आने जा रही है तयार हो जाए तब तक आप लोग वीडियो को फटाफ़ लाइक कर दीजिए दोस्तों मैं देख पा रहा हूं कि हम लोग पहुंच चुके हैं कुल मिलाके 999 लाइक पर इस वीडियो पर तो फटाफ़ आप लोगों में से एक और मित्र लाइक कर दीजिए और कर दीजे चैनल को कर दीजे जल्दी जल्दी सब्सक्राइब चलिए तो ये not out का फैसला empire का आता हुआ क्योंकि gain टपा खाने के बाद और बाहर की तरफ जा रही थी empire's call था और gain लेक्स्टम को भी मिस कर रही थी तो बढ़िया फैसला empire कुमार धरम सेना के तरफ से not out का और इस not out के फैसले के साथ यूजी चहल का spell भी हो गया है समाफ 4 ओवर में 43 run दो विकेट यूजी चहल के नाम लेकबाई के रूप में सिंगल और गुज्राट टाइटन्स 138 पर 5 अगली gain लेकर तयार है और सामने आपको bat increase पर मौजूद नज़रा रहे हैं शारू खान अंतीम गेन पर सिंगल लेने के बाद 4 ओवर में 2 विकेट लेके 43 run यूजी वेंद्र चहल के नाम आज के मुकाबले में गुज्राट टाइटन्स के खिलाफ एक बाद फिर अपना कमाल का जो प्रदर्शन था वो दिखाया इस खिलाडी ने यूजी चहल के ओवर की समाफ्ती पर गेन बादी में दूसरे छोड से कप्तान रवी चंदरन अश्विन को आ रहे हैं लेकर अश्विन नायोवर की शिरवादा यहाँ के शारूख खान को शारूख खान अगर यहाँ दो चार छक्के नहीं आए इस ओवर में तो बहुत मुश्किल हो जाएगा मैच में कमबा करना शारूख खान के लिए पहली गेंड जैसे तैसे बल्लेबाज ने खेल दिया ग्याप में एक रंड भागेंगे दूसरे का कॉल किया लेकिन जब तक इस गेंड को फिल्डर वहाँ फील करता थ्रो करता है एक रंड पूरा करके शारूख खान अभी थोड़ी गेंड तो लेंगे ही लेंगे क्योंकि अभी अभी तो बल्लेबाजी करने आए हैं अब क्या चाहते हैं कि पहली गेंड से छक्का मारने लगें राहूल तेवतिया देर से खेल रहे हैं इनको कोशिस करनी चाहिए राउंद विकेट से क्रीस के कोने से डाली भी गेंड तेवतिया के लिए तेवतिया ने भी एक और सिंगल जो वो निकाल दिया है तेवतिया के सिंगल के साथ गुज्राट टाइटन्स 140 पे पहुंचा पांच विकेट के नुकसान पर अश्विन तीन ओवर दो गेंडे 25 रून कोई सफलता नहीं रविच अंदरन अश्विन की अगली गेंड शारुख खान के लिए और यह आया शारुख खान के बल्ले से हवा में शौर्ट और यह गेंड गई दर्शक दीरगाव में गगन चुमबी चक्का शारुख खान के बल्ले से आता हुआ शारुख खान ने दिखा दिया कि क्यूं उनको टीम के अंदर रखा गया है शारुख खान ने अश्विन की इस गेंड का इंतजार किया गेंड अंदर की तरफ जैसे ये देखा कि गेन डिलिवर कर दी पैरों के पास नीचे बैठके स्लॉक स्वीप मार के बहुत दूर पहुँचाया है ये दर्शक दीरगाव में शारू खान के बल्ले से पहला चक्का चार सो दसवा चक्काई सीजन का लगता हुआ शारू खान को पहले भी मौका दे सकती थी गुजराट टाइटन्स लेकिन पता नहीं शारू खान को टीम से क्यों बाहर रखा गया था शारू खान एक ऐसे खिलाडी है 90 मीटर लंबा चक्का पिछली गेन के पर लगाया था पहले चक्का और अब ये चौका छे चार दस दो गेंदों के उपा बटोर चुके हैं पिछली और रहूल तिवतिया ने कुछ शारू खान को बताया इस गेन से पहले और रविचंदरन अश्विन के इस चौथी गेन के उपार अपना पहला चौका मारने में काम्याब हो गए हैं और गुजराट टाइटन्स 47 रंस दूर है ये लेक्स्टम के उपार बहुत ही खराब गेन ती अश्विन की नीचे बैट के बल्लेबाद ने स्वीप कर दिया फाइन लेक बाउंडरी के तराफ चार रंस और गुजराट टाइटन्स देड़ सो के आंकड़े को पार कर गई है देड़ सो पे चार 47 रंस रंस की आवशक्ता आपके वल 20 गेंदों पे चाहिए तारुख 5 गेंदों में 12 रंस बना का खेल रहे हैं आश्विन की सेकेंड ला शारुख खान के लिए शारुख खान ने गेंद को ओन साइड में खेला एक रं के लिए एक रं के साथ स्ट्राइक अब वापस राहूल तेवतिया को दे दी राहूल तेवतिया ऐसे पोजिशन से टीम को मुकाबले को जिताना माहीर माने जाते हैं अंतिम गेंद रवी अगर खेल गए तो टाइटन्स को जीतने से कोई नहीं रोक सकता यहां करी गेन पर एक और चौका बायहाथ के राहूल तेवतिया को राहूंद विकेट से बायहाथ के बलेबास के लिए आस्टम के बहुत डाली भी गेन कदमों का इस्तमाल और यह रोकेट की तरह उडाका मार दिया डीप एक्स ट्राकावा बाउंडरी के तरह चार रंस राहूल तेवतिया के इस चौके के साथ गुज्राट टाइटन्स एक सो पचपन पे पहुंची पाँच विक्टो के नुकसान पार और अब खान छे गेंदों में 13 रंस बनाके शारु खान के वो जो छे गेंदों में 13 रंस बने हैं उसकी वज़ा से मैं आप लोगों को बताते चलूं मैच में जो यह टीम वापस आ गई है और अब जीत से जादा दूर नहीं है गुज्राट टाइटन्स पिछले मुकाबले में आप गुज्राट टाइटन्स की टीम हार करा रही है अश्विन का ओवर समाफ्त अश्विन के ओवर की समाफ्ती के बाद कप्तान जो है अब गेंदबादी के अंदर जो मैं देख पा रहा हूं वो मुझे नदर आ रहे हैं ट्रेंट बोल्ड का दो ओवर बचा हुआ है आवेश से गेंदबादी करा सकते हैं एक ओवर तो और कराना ही पड़ेगा किसी और गेंदबाद से और कप्तान ने आवेश खान को ये पारी का ठारवा ओवर दिया है इसका मतलब ये कि आवेश खान पारी का ठारवा और पारी का बीस्वा ओवर डालेंगे ट्रेंड बोल्ट हो सकता कि कुल दीप सेंज जो हैं वो आपको इस मुकाबले के अंदर गेंद बादी करने के लिए आएंगे संजू सामसन जरना सबसे ज़्यादा चौके मारे साथ सुब मंगिल ने छे चौके मारे जैसवाल ने पांच रियान पराग ने तीन साई सुदर्शन ने तीन और सामना करने के लिए बल्लेबाज नय ओवर की शिर्वात की पहली गेंद आवेश खान की तरफ से उवद विकेट से सामना करने के लिए तयार नजर आ रहे हैं इस नय ओवर की शिर्वात के उपर यह पहली गेंद आवेश खान की आवेश खान की बहुत प्यार से इस गेंद को ड्राइ पूरी के तराफ एक रन पूरा किया टाइटन से 156 पर पहुंचा पांच विक टोके नुकसान पार आवेश खान की दूसरी गेन संजु सामसन कुछ बातचीत कर रहे हैं ये गेन डालने से पहले और अब अगली गेन को लेकर आ रहे हैं आवेश खान राजस्थान रॉयल्स का जो खेमा है वो बिल्कुल सान्थ है क्योंकि पिछले ओवर में जो 17 रना है वो एक अलग सा डर का माहोल पैदा कर दिया हुँँ 17 रनों ने और दूसरी तरफ राहूल तेवतिया भी खेल रहे हैं ये भी एक बहुत बड़ा खत्रा है राजस्थान के लिए अगर रोडा साफ करना है तो तेवतिया को आउट करना पड़ेगा आवेश खान की दूसरी गेन दौना शुरू किया राउंद विकेट से धीमी गती की गेन पर फील करता थ्रो करता इन दोनों बल्ले बाजों ने भाग कर दोड़ कर एक रन ले लिया है स्कोर 157 पर पहुंच चुका है 157 पर 5 17.2 गेन्दों के बाद अवेश खान अपने उबर की अगली गेन्द और यह जोड़दार अपिल शारू खान आउट अवेश खान की यह तीसरी गेन थी शारू खान को और यह यॉरकर लेंद की डिलिवरी के उपर ओन साइड में खेलने की कोशिस कर रहे थे शारू खान लेकिन इस यॉरकर को पढ़ नहीं पाए गेन जाकर सीधे इनके पैरों पर टकराई और दूसरी तरफ राहुल दिवति यहां से पूछा आपको शारू खान ने कि क्या आपको लगता है कि मैं बच पाऊंगा यहां रिव्यू लेने का फैसला जो है वो कर लिया है फिलहाल शारू खान ने यह यॉरकर लेन के डिलिवरी थी लेक्स्टम की लाइन पर शारू खान को अवेश खान की तरफ से आफ्स्टम पर आके यह फ्लिक करने की कोशिस कर रहे थे ओन साइड में रीपले में देखते हैं तो प्लम इन फ्रंट है आँख बंद करके इनको आउट दे दीजिए अग जना साफ आउट हैं यह बिल्कुल तीनों स्टम्स के सामने हैं पिचिंग इन लाइन इंपाक्ट इन लाइन तीनों स्टम्स के ऊपर हैं और गेंड जाकर जाकर लगती भी सीधा मिडल स्टम के डंडो पार LBW हो गए हैं आउट और गुजराट टाइटन्स 157 पर छे 17 ओवर और तीन गेंडों की समाफ्ती पार आखरी की तीन गेंडे इस ओवर के अंदर रहे गई हैं बाकी शारु खान 14 रंस बना का खेल रहे हैं आठ गेंडों का सामना करने के बाद रिव्यू भी गवा दिया ग दूसरा खाना गे हैं और अब राशिद खान जहें वो बले बादीडी क्रीस के अपर आ चुके हैं इस टीम के तराफ से दाया हाथ के बलेबाद हैं राशिद खान ना और शारु खान के आउट होने के बाद इनकी बारी जो है वाई है मेरे कहन效 से राशिद खान ने और र माच जैसे जिताएं हैं साथी में आपको डेविड मिलर भी रहते थे तो इनकी टीम और जादा स्ट्रॉंग हुआ करती थी लेकिन डेविड मिलर आपको चोटील चल रहे हैं और इसी वजह से आपको वो मुकाबलों को खेल नहीं रहे हैं अगर वो खेलते तो सायद ही आपको गुजराट टाइटन्स ये माच हारती लेकिन इस दोबर की चोथी गेन राशित खान के लिए क्रीस के अंदर गए शौट थर्ड में बैकवर्ट पॉइंट धीमी गती की शौट गेन कट कर दिया गेन जाती वे डीप बैकवर्ट पॉइंट बाउंडरी की तरफ एक रन के पॉइंट बाउंडरी पार और इन दोनों बल्लेबादों ने भागते वे दोड़ कर ये एक रन पूरा करके स्कोर जो है वह पहुंचा दिया है 158 रनों के उपार 158 रनों के उपार 6 विक्टर इस मुकाबले में अगली गेंद लेकर तयार सामने आपको बैटिंग पे मौजूद है राशिद खान के बाद राहूल तेवतिया बाया हाथ के बल्लेबाद नज़र आ रहे हैं फिलाल तेवतिया जिनने साथ गेंदों पे 11 बनाए हैं आवेश खान की राउंड विकेट से शॉर्ट गेंड प फील करता थ्रो करता इन दोनों बल्लेबादों ने भाग कर दोड़ कर ये एक रन पूरा कर लिया है अगली गेंद आवेश खान की और राशिद खान जो की एक गेंड पर एक बना का खेल रहे हैं लेक्स्टम के बाहर ये गेंड बहुत ज्यादा बाहर थी और ये वाइड पॉल के इशारे के साथ गुज्रा टाइटन्स एक सो साथ रनों के उपाप पहुंची छे विक्टो के नुकसान के बाद राशिद खान एक गेंड पर एक बना का खेलते वे डूसरी तरह राहुल तेवतिया साथ गेंडों पर ग्यारा रंस बना का खेल रहे हैं आवेश खा उपस्टम के बाहर गेंडबादी कर रहे हैं रीट से दूर रखने की कोशिस लेकिन जितनी रीट से दूर रखने की कोशिस कर रहे हैं उतनी ही गेंडे बाहर की तरफ जा रही हैं और स्कोर इस समय नज़र आता वा 171 और 161 रनों के उपाच छे विकिट गुजराथ की टीम आने वाले मुकाबलों की बात करते हैं तो मुंबई इंडियन्स बेंगालूरू का मुकाबला मुंबई के वांखेडे में कल खेला जाएगा अवेश खान के अंतीम गें राशिद खान नहीं हवा में उचा खड़ा कर दिया फिल्डर पीछे मौजूद है लेकिन ये ग जादा कॉन्फिडेंट थे बल्ले बाद राशिद खान की शुरू में तो वह भागे भी नहीं थे लेकिन जैसे ही देखा कि जॉस बटलर ने अपनी बाई तरफ ड्राइब लगा के चौका रोक लिया तो यहाँ पर एक रन भाग का पूरा कर लिया राशिद खान ने सिंग पंजाब के खिलाब के लेगी और सूपर संडे की दिन आपको बताते चलें कोलकता नाइट राइडर्स वर्स लखनाव सूपर जाइंट्स के बीच मकाबला खिला जाएगा और उसी दिन रविवार के दिन साड़े साथ बजे से खिला जाएगा मुंबई इंडियन्स वर्स चन्नई सूपर किंग्स के बीच हुवा मकाबला तो सबसे बड़ा मैंच सीजन का मुंबई का अर चन्नई का होगा लेकिन उसी दिन कोलकता और लखनईू का भी मकाबला होने वाला है तो बहुत यह बड़ा मकाबला आपको रविवार के दिन जो वो खिला जाएगा कुलकत साल लखनावू मुंबाई और चन्नाई के बीच में जहां कुलदीप सेंड नय ओवर की शुरुवात की पहली गेन लेके चले कुलदीप सेंड के ओवर की पहली गेन के उपा बल्ले बास नहीं है एक रन भाग का पूरा कर लिया 145 किलोमेटर प्रती घंटे के स्पीड से डाल करता है एक रन भाग कर इन दोनों बल्ले बास ने पूरा कर लिया है आज 72 रनों की पारी 44 गेंदों के उपा खेली कप्तान शुबमंगिल ने लेकिन फिर शुबमंगिल बहतर रनों के उपा चलते बने उनके अलावा आपको इस मैच में 35 रनों की पारी साही सुदर्शन न अगली गेंद लेकर तैयार नजर आ रहे हैं गेंद बास कुलदीप सेन एक और अच्छी गेंद अंदर आती भी गेंद के उपा जैसे तैसे बल्ले बास ने सामने की तरफ ढखेला गेंद बल्ले पर ठकराने के बाद डीप स्कोयल एक बाउंडरी की तरफ गई एक रन पू इसे दोड़ने के लिए त्यार आफस्टम के बाहर डाली भी गेंद बहुत ज़्यादा बाहर इतनी ज़्यादा बाहर की एक और वाइड बॉल का इशारा अंपायर करार देंगे और इस वाइड बॉल के साथ ही स्कोर जो है वो हो चुका है 164 रन्स 164 रनों के उपर 6 विक्टें जीतने के लिए 33 रनों की और आवशक्ता मैच अभी खतम नहीं हुआ है अभी भी 11 गेंदे बाकी हैं और 11 गेंदों के उपर आपको इस मुकाबले में जीतने के लिए चाहिए 33 रन्स यह पॉसिबल है दोस्तों क्योंकि क्रिकेट में ऐसी चीज़े बहुत दफ़ा आई पिल में तो बहुत दफ़ा ऐसा हुआ है ने निकाल कर दिया है ये लिजिए कुल्दीप सेन की दूसरी गेंद के उपा बाएं हाथ के रहुल तेवतिया को लो फुल टॉस गेंद के उपा इंसाइड आउट शॉट कवर और मिडॉफ के बीच में से बटलर ने ड्राइव लगाई लेकिन उनके हाथों को गेंद चू के उपर से लॉफ्ट कर दिया ये इन बल्ले के बीच और बीच टकराने के बाएं डीप कवर बाउंडरी के तरफ निकल गई और इन देखते ही देखते चार रनों के लिए पहुँच गई है और इन चार रनों के साथ ही स्कोर हो गया है 168 रंस छे विकेट के नुकसान पर क कुलदीप सेंड अच्छे यौर कर मारने पड़ेंगे तीनों स्टम्स पर रियान पर आगी समय कुलदीप सेंड के साथ बातचीत कर रहे हैं जौस बटलर भी वहाँ पहुँचे हैं यहां कुलदीप सेंड के साथ बातचीत करने के लिए संजुस सामसन विकेट के पीछे है तो जॉस बटलर जो कि इंगलेंड के कप्तान है यह आपको यहाँ पर कप्तानी भले ही संजू सामसन कर रहे हो लेगिन बहुत जानकारी बहुत आपको हिल्प होती है संजू सामसन को क्योंकि वो लॉंग ओन, मिड ओफ, मिड ओन पे खड़े होते हैं तो गेन बास का जो पहल 28 रन 9 गेंदों के उपर, कल आपको यादोगा पंजाब ने हैदरबाद के खिलाफ अंती मूवर में 28 रन बनाये थे, जब 38 रनों की आवर्शक्ता थी तब, कमाल की बल्लेबादी कल हमें देखने को मिली थी, गर्दा काट दिया था आपको कल के मुकाबले के अंदा आसुत शर्मा के साथ जो दूसरे बल्लेबास थे उन्होंने, गुजराट टाइटन्स 179 रनों के उपर 6 विकेट, 18 ओवर और 3 गेंदों की समाफ्ती पर, कुल्दीप सेन की, ओवर की, आखरी की जो 3 गेंदे हैं, उनस पे राशिद खान मौझूद हैं, राशिद खान जो की 3 पर म उड़ा के मार दिया, एक टपा खाने के बाद 4 रन्स, और ये नो बोल भी है, एक तो वैसे ही रन कम हो रहे हैं, धीरे धीरे उपर से, कुल्दीप सेन ने, ये 143 किलोमेटर प्रती घंटे की स्पीड से, लो फुल टॉस डाली वी आफस्टम के बाहर गेंद, राशिद खान के लिए, और इनका जो पैर था, वो आगे निकलाया, और अमपायर का जो फैसला है, वो ये नो बोल का आता हुआ, इसका मतलब ये, कि अगली गेंद के उपर राशिद खान को मिलने वाली है, फ्री हीट, इस फ्री हीट के उपर राशिद तयार है, कुल्दीप सेन, आखरी की तीन गेंदे, दो बारा डालेंगे, मैच आपको पूरी तरीके से बन चुका है, गुजराट टाइटन्स के लिए, कुल्दीप सेन की, इस सोबर की चौथी गेंद, हवा में गेंद को बहुत उंचा खड़ा कर दिया, और उपर से ये फ्री हीट है, अगर कैच भी करेंगे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, पहला रन पूरा किया, दूसरे का कॉल करेंगे, और जब तक इस गेंद को डीप स्कूल एक बाउंडरी का फिल्डर, गेंद को फील करता कैच पकड़ने के बाद, तब तक इन दोनों बल्ले बाजोंने दो रन पूरे कर लिये, त स्कोर हो गया है, बढ़कर 176 रनों के उपाँ, 6 विकेट, गुजराट टाइटन्स, 21 शक्ता, 8 गेंदों पे, राशित खान अगर अगली दो गेंदों में एक चौका मार दें, और अगर एक चौका आगया, चौका आगया, अंती मोवर में, 14 और 15 रन रहे, तो बड़ा आसा अली ही ने इस बार, और टपा खाने के बाद, लेक्स्टम के बहुत बाहर चली गई, इतनी बाहर कि अमपायर ने ये वाइड बॉल का इशारा करार दिया है, टाइटन्स, 177 रन, 6 विकेट के नुकसान पार, कुल्दीप सेन की सेकेंड लास्ट डिलेवरी, सामने राशिद खान तयार है, 9 रन बना कर, कुल्दीप सेन के सोवर की आखरी की दो गेंदे मौजूद नजर आ रही है, जहां बल्ले बादी क्रीस के उपर तयार नजर आ रहे हैं, राशिद खान, 10 रन्स बना के 6 गेंदों तो एक और वाइड बॉल हो सकती थी, लेगिन राशिद खान, लेक्स्टरम के बाहर गए, फ्लिक करने की कोशिस, स्क्वेल लेक बाउंडरी की तरफ, लेगिन गेंद पैरों पर ठकराके, स्क्वेल लेकी तरफ, एक रन के लिए, एक रन के साथ, गुजरा टाइटन से 178 प देवतिया, एक चौका या एक छक्का, ये बहुत जादा आवशकता है इस आंखरी गेंद के उपर, क्योंकि अगर चौका या छक्का नहीं आया, तो फिर बड़ी दिक्कत हो सकती आपको गुजरा टाइटन्स के लिए आंखरी ओवर में, ये अंतिम गेंद को हवा में, रा रिखा के बाहर, चार रंस, राहुल तिवतिया ने ये तीसरा चौका लगा दिया, कुल दीप सेम की अंतिम गेंद के उपर, क्रीस के अंदर चले गए थे, ये थोड़ी सी शॉट गेंद की आफ स्टम पार, अंदर जाके गेंद को गेंद बास के सर के उपर से, और क्योंकि लॉंग ओफ का फिल्डर इस गेंद से पहले उपर आया था, तो राहुल तिवतिया ने उसको देखा था, और गेंद को मिड ओफ के उपर से टपा दिया, लॉंग ओफ सी मारिखा के बाहर, राहुल तिवतिया के बल्ले से ये तीसरा चौका, टाइटन्स 182 पर 6, अब 6 गे और रनों की आवशक था, क्या पंद्रा और रन्स बना पाई ये टीम, चलिए देखते हैं क्योंकि आखरी ओवर आने जा रहा है, और आखरी ओवर डालने के लिए आपको आवेश खान आने वाले हैं, तो आवेश खान अपना चौथा और अंतीम ओवर लेकर आ रहे हैं, प सूपर ओवर कल हम जाते जाते रहे गए, सूपर ओवर के अंदर आज ये सूपर ओवर हो सकता है मुकाबले में, आवेश खान अपना अंतीम ओवर लेकर आ रहे हैं, सामने आपको बल्ले बाजी ख्रीस के पर राशिद खान पहली ही गेंट पर बड़ा शौट मारने की आव बल्ले बाज इस गेंट का, लो फुल टॉस गेंटी पैरों के पास, हल्का सा ओफ स्टम पर आके गेंट को मोड दिया, गेंट बल्ले पर टकराने के बाद, डीप स्कुल एक बाउंडरी के तरह चार रंस के लिए, तो ये लो फुल टॉस थी आवेश खान की, राशिद खान को अलका सा शफल करके ओस्टम पर आके बल्ले बाज ने ओन साइड में इस गेंट को फ्लिक कर दिया, गेंट बल्ले के बीच ओ बीच टकराने के बाद, डीप स्कुल एक बाउंडरी के तरह निकल के चले गई, और ये पूरे चार रंस बटोर लिये हैं, इस चौके के साथ ह गुजराट टाइटन्स की टीम में 186 रनों के बाप पहुंच चुकी है, मुकाबला जीतने के लिए केवली 11 रन चाई अपके वल 5 गेंटों के उपार, तब तक आप लोग वीडियो को एक बर फटा फट लाइक कर दीजिएगा, लाइक नहीं किया, आप लोगोंने तो कप् के उपर एक फिल्डर लगाया जा रहा है, एक बैकवर्ड पॉइंट पर फिल्डर लगाया जा रहा है, एक हम देखेंगे तो डीप थर्ड विन बाउंडरी पर फिल्डर खड़ा किया गया है, और आवेश खान की इस ओबर की अगली गेंद आती वी, सामने आपको बैट इ अगली गेंद यॉर करती लिक्स्टम की लाइन पर उन साइड में गेंद को उठा का मार दिया, गेंद जाती वी डीप स्कुएल एक बाउंडरी पर पहला रन पूरा किया, दूसरे का कॉल करेंगे, जबते कि इस गेंद को डीप स्कुएल एक बाउंडरी का फिल्डर फिल् दिया दो रनों के साथ स्कोर जो है वो 188 रनों के उपाइस मुकाबले में पहुंचा इस टीम का स्कोर जाए अगली गेंद सामने स्ट्राइक के उपर राशिद खान ही नदर आ रहे हैं फिलाल राशिद खान इस समय 15 रनों के उपर पहुंच चुके हैं और यह मुकाबला जी दीप थर्ड मिन बाउंडरी के तरफ एक और चौका आविश खान की इस यॉरकर के उपर केवल अपना बल्ला लगाया गेंद बल्ले का पहरी किनारा लेकर गेंद सीधा दीप थर्ड मिन बाउंडरी के तरफ चले गई और अब गुजराट टाइटन्स जीत से केवल पांच रंस दूर है जी हाँ गुजराट टाइटन्स के जो फैंस हैं गुजराट टाइटन्स का जो खेमा है वो बिल्कुल खड़ा हो चुका है क्योंकि जीत बिल्कुल करीब है गुजराट टाइटन्स के तीन गेंदों में पांच रनों की जरुरत जहां राशित खान खेल रहे ह 19 रनों के उपर 9 गेंदों का सामना करने के बाद राशिद खान के लिए आवेश खान की 3 लास डिलिवरी तीन गेंदों में 5 चाहिए अब तो यह मैच जीत के बिलकुल करीब खड़ा है गुजराट टाइटन्स के पास यहां से अगर कोई फेवरेट्स है तो वह गुजराट टाइटन्स है क्योंकि 5 रन तीन गेंदों में 10 में से 9 दफा बनते हैं अगली गेंद अच्छा यहार कर रही है अच्छा यहार कर मारा लेकिन जैसे तैसे राशिद खान ने गेंद को कवर के तराफ खेला कवर के पास फिल्डर मौजूद है कवर के फिल्डर ने गेंद को फील्ड करके वापस किया दोनों बल्लेबाद़ों ने एक रन पूरा कर लिया अब चार रनों की आवशक्ता दो और गेंदों के उपार जोस्तों वहाँ चार रनों की आवशक्ता और यह आप लोगों में से एक और मित्र वीडियो को कर देगा लाइक हमारे तो हम लोग पहुंच जाएंगे कुल मिलाके डेड़ सो लाइक्स पे 149 मित्रों ने वीडियो को लाइक कर दिया तो फटाफट आप लोगों में से एक और मित्र जो हैं इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और फिर अपना अपना नाम कॉमेंट बॉक्स में बताईए कौन को लाइक कर रहे हैं वीडियो को जल्दी कीजिए आवेश गुजराट टाइटन्स के लिए सीजन का ये तीसरा जीत गुजराट टाइटन्स को मिल सकता है अगर आपको इस मैच को फिनिश करने में कामाब हो गए तो टाइटन्स दो जीती है तीन हारी है आवेश खान चिंतित नज़रा रहे हैं राउंद विकेट से लॉंग ओन पीछे चला गया है और लॉंग ओफ को अंदर बुला लिया है मिड ओफ पर आईए आवेश खान की सेकिन लाज डिलिवरी बाय हाथ के राहुल तिवतिया ने ग उसरे रन भी कम्प्लीट कर चुके हैं तीसरे रन के लिए भाग चुके हैं शॉट गेन के उपार मिड ओफ के उपार लॉफ्टेट शॉट और ये जॉस बटर ने लॉंग ओफ बाउंडरी की तरफ दोड के इस बार ये चौका बचाया था और बहुत अच्छा थ्रो किया उन्होंने और ये रन आउट हो गए हैं रन आउट हो गए हैं तीसरे रन कम्प्लीट नहीं होगा इसका मतलावा आखरी गेन चौके ंपार दो रनों की आवशकता होगी और रहुल ते वटिया जो है वो रन आउट हो जाएंगे सोबर की पांचवी गेन के उपार चॉट ग बटलर गेंद के पीछे भागे और बटलर ने रीपले में देखा जाता वा तो आवेश खान का ये चेक किया जा रहा है कि उनका हाथ में गेंद है या नहीं है तो रीपले में अगर मैं देखता हूँ तो मुझे यही नदर आ रहा है कि गेंद उनके हाथ में है और तीसरा रन पूरा नहीं होगा यानि कि दो ही रन मिल पाएगा और अभी दो रनों में एक रन अगर बना तो सूपर ओबर होगा और अगर यहाँ पर दो रन बने तो गुजराट टाइटन्स जीत जाएगी और आखरी गेंद अगर डॉट हो गई तो यह मुकाबला राजस्थान जीत सबी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद तो दोस्तों आप लोग भी फड़ावट वीडियो को लाइक कीजिए लाइक करने के बाद जल्दी से कीजिए चैनल को सब्सक्राइब और अमपायर यही चेक कर रहे हैं कहीं किसी ने शॉर्ट रन तो नहीं भागा है तो अमपाय आजारा कि स्ट्राइक पर आखरी गेंद पर कौन रहने वाला है क्या वो राशिद खान रहेंगे या आपको आने वाले जो बल्लेबाज है गुजरात टाइटन्स की तरफ से जो की उमेश यादो हो सकते हैं उमेश यादो इसके बाद बल्लेबाजी करने आएंगे इस समय वापस अंपायर एक और अलग अंगल से देख रहे हैं तो राशिद खान के पास स्ट्राइक रहेगी और 195 पर गुजराट टाइटन्स ने गवाया ये सातवा विकेट दो रन के वल जोड़ पाए अंतीम गेंद और अंतीम गेंद के उपार सामने हैं राशिद खान और कर टीम को जिता दिया है कि अंतीम गेंद ती आविश खान के स्पेल की पारी की अंतीम गेंद सामने स्ट्राइक के उपर राशिद खान इंतीजार कर रहे थे थोड़ी सी शॉट डाली विड़ी आ उऩावस्ट्रम saràट को और राशिद खान बैकफुटators जारे के गेंद को बीच ओ बीच टकराने के बाद डीब बाकवर्ड पॉइंट बाउंडरी के तराफ और ये पूरे चार रंस मिले हैं राशिद खान को राशिद खान ने इस मुकाबले को गुजराट टाइटन्स की टीम को तीन विक्टों से जीत दिला दी अंतिम गेंद के उपार स्क्वेर करके चौका मारा और राशिद खान के लिए आवेश खान की एक बहुत ही खराब गेंद यौर कर डालने की कोशिस करनी चाहिए थी लेकिन उन्हें शौर्ट गेंद डाली और वो भी आफस्टम के बाहर बले बाद ने बहुत आराम से इस गेंद के उपार स्क्वेर कट करके चार रंस बटोर लिये गुजराट टाइटन्स ने सीजन का अपना ये तीसरा मुकाबला जीत लिया है और इस तीसरे मुकाबले को जीत के गुजराट टाइटन्स की टीम 199 रंद 199 रंदों के उपार 7 विक्टें 200 वरों की समाफ्ती पार और आपको बताते चलें गुजराट टाइटन्स की सांदार जीत की हीरो आपको एक नहीं है कई हैं इसमें शुब्मन गिल भी हीरो हैं इसमें राशित खान भी आज के मैच के अंदर हीरो हैं इसके अलावा आपको गेंद बादी में याद होगा आप लोगों को क्या कमाल की गेंद बादी की थी आपको गुजर आज साम को जब टॉस हुआ तो टॉस के उपाबाजी मारी थी दोस्तों किसने राजस्थान रोयल्स के सामने गुजराट टाइटन्स के कप्तान ने और उनका जो अंदाजा था कि बाद में चेस कर लेंगे हम 119 रंस वो अंदाजा बिल्कुल सही सावित हुआ और 119 रंस आप को इस माच में राजस्थान रोयल्स की तरफ से तो राजस्थान ने आपने पूरे 20 ओवरों में 196 रंस बनाए और 196 रंस के उपर आपको इस मुकाबले में तीन विक्टे भी गवाई राजस्थान रोयल्स की टीम ने लेकिन उसके जवाब में 20 ओवर की अंतीम गेन पर दो हीरो बन गए और जितना भी स्पोटलाइट था दोस्तों वह आपको इन्होंने आज के इस मुकाबले के अंदर हासिल कर लिया तो आए चलते हैं मैच के तरफ और देखते हैं दोनों ही टीमों का स्कोर कार्ड आखिरकार दोनों ही टीमों के स्कोर कार्ड के अंदर क्या कुछ क खराब रही संजू सैमसन ने आज पारी की लाज बचाली राजस्थान रॉयल्स के लिए और आज ओपनिंग करने उतरे थे राजस्थान रॉयल्स की तरफ से यश्रस्वी जैस्वाल और यश्रस्वी जैस्वाल के साथ आज के मैच में सलामी बल्लेबादी करने उतरे थे दा जौस बटलर के वो आठ रनों की पारी जिन्होंने पिछले माच में सतक मारा था बहुत प्रेशर डाल गया फिर आपको आए यशस्वी जैसवाल यशस्वी जैसवाल ने आपको इस मुकाबले में महज 19 गेंदे खेली और 19 गेंदों के उपर 24 रन्स बनाए ताबर तोर अंद के बाद बैटिंग करने उत्रे नंबर 3 की पोजिशन पार दाए हाथ के संजू सामसन संजू सामसन ने आज कप्तानी पारी खेली और सामसन ने महज और महज आपको 38 गेंदों के उपर अरसाट रन्स ठोक दिये जिसमें साथ चौके शामिल थे और दो गगन चुम्बी छक्के भी शामिल थे जिसमें 178 का स्ट्राइक रेड था संजू सामसन का और संजू सामसन की ये नाबाज जो पारी थी अरसाट रनों की वो राजस्थान रोयल्स को लग भग लग भग जीत ले गई लेकिन सामसन के अलावे एक और खिलाडी की तारीफ करनी पड़ेगी पिछले साल ये खिलाडी आपको लोग कहते थे कि बोज बना हुआ है लेकिन रियान पराग इस साल दिखा रहे हैं कि क्यों इस खिलाडी को इस टीम ने इतना जादा बैक अप किया रियान पराग 48 गेंदे 76 रन तीन चौके पांच छक्के 158 का स्ट्राइक रेट और जब आये थे बल्ले बाजी करने तब लगतार दो विक्टे गिर गई थी उसके बाद लेकिन इनों ने और सैमसन ने मिल के कमाल कर दिया अंत में शिम्रोन हेट मायर ने पांच गेंदों पे 13 रन इस माच में हेट मायर के 5 गेंदों में 13 रनों के बाद 7 रन मुफ्त में मिले 7 के 7 वाइड के रूप में पॉल और विकेट की बात कर लेते हैं आज के दिन तो पहली विकेट आपको इस मुकाबले के अंदर राजस्थान रोयल्स के टीम की गई थी 32 पर दूसरी विकेट और तीसरी विकेट 172 पर आज गेंदबादी में आपको गुजराट टाइटन्स की तरफ से उमेश यादो 4 ओबर 47 रन एक विकेट स्पेंसर जॉनसन 4 ओबर 37 रन कोई विकेट नहीं राशित खान अपने 4 में 18 रंदे के एक विकेट नूर एमद 4 में 43 रंदे के कोई 51 रंदे के एक सफल था राशित खान का जो वह 4 ओबर का स्पेल था वो असल माइनों में गुजराट टाइटन्स को जिता ले गया पावर क्ले में आज बनें राजिस्थान की तरफ से केवल और केवल 43 रंस लेकिन 20 ओबर में 196 बनाने में कामयाब हो गए थी राजिस्थान रॉयल्स की टीम और 197 का लक्षे आज के इस मुकाबले में गुजराट टाइटन्स के लिए सेट किया जिसमें गुजराट टाइटन्स की टीम जब बल्ले बादी करने इस मैच में उतरी तो टाइटन्स की शिरुवात तो उतनी कुछ खास नहीं रही क्योंकि जो आज सलामी बल्ले बादी करने उतरे इस मुकाबले में बीसाई सुदर्शन 39 गेंदों में 35 बनाए तीन चौका और एक छक्का मार के अपनी विकेट गवा बैठे बीसाई सुदर्शन के बाद बल्ले बादी करने उतरे दाय हाथ के आपको शुबमंगिल 44 गेंदों में 22 रंस बनाए और आज इन्होंने कप्तानी पारी खेली 6 चौके मारे 2 चके मारे बहुत अच्छी बल्ले बादी की अंत में अपनी चलहांकी से युजुवेंद्र चहल ने इनको चलता कर दिया फिर आपको मैथ्यू वेड आए जो की सीजन का अपना पहला ही मुकाबला खेल रहे थे और मैथ्यू वेड ने आपको इस मुकाबले में कुछ खास किया नहीं 6 गेंदे खेली 4 रंस बनाए और फिर अपनी विकेट भी गवा के चलते बने जनाब इ दो गेंदों के उपा एक रं की पारी के बाद अभीनो मनोहर की पारी जो है वो समाफ्त हो गई अभीनो मनोहर की पारी के बाद बल्लेबादी करने उत्रे दाय हाथ के विजय शंकर और विजय शंकर ने आपको आज 10 गेंदों पे 16 रं बनाए जिसमें 3-4 शामिल थे विजय तेवतिया के बाद शारू खान ने 8 गेंदों में 24 रंज बनाएं माफ किजिए किया 14 रंज बनाएं एक चौका और एक चक्का शारू खान ने मारा शुरुवात इन्हों ने ही किया आपको जब मैच में पीछे चल रहे थे तो शारू खान ने चौका चखका मार के टीम को कमबाक करा था वो एक छोटा सा मोमेंटम दिलाया था लेगिन फिनिश किया इस मोमेंटम को राशिद खान ने 11 गेंदे 24 रन 4 चौके 218 का स्ट्राइक रेट और अंतीम गेंद पे दो रन चाये थे पॉइंट बाउंडरी के तरफ चौका मार के राशिद ने टीम को जिता दिया नूर एमद नॉट आउट रहे सून्य पे 11 रन मुफ्त में मिले 7 वाइट एक नो बॉल और तीन लेगबाई के रूप में आज फॉल ओ विकेट्स पहली विकेट आपको इस मुकाबले के अंदर गुजराट टाइटन्स की 64 पे गई दूसरी 77 पे गई तीसरी 89 पे गई चौती 111 पे पांचवी एक सो 33 पे 6 एक सो 57 पे आठवी आपको 7 एक सो 95 पे फिर आपको गेंदबाद ही किये अंदर बात करते हैं तो कप्तान ने अपने में गेंदबादो का ही इस्तमाल नहीं किया ट्रेंट बोल्ट 4 दो ओवर केवल कराए गए पता नहीं क्यूंँ आठ रन दिये कोई सफलता ने ट्रेंट बोल्ट ने अवेश खान 4 ओवर 48 रन एक सफलता केशव महराज 2 ओवर 16 रन और कोई सफलता नहीं पहले माच में असफल रहे रवी चंदरन अश्विन बहुत बड़ा सेट बैक रहा है दोस्तों राजस्थान के लिए 4 ओवर 40 रन कोई सफलता नहीं यूजवेंद्र चहल 4 ओवर 43 रन दो सफलता है और चहल की चतुराई भी आज माच नहीं जिता पाई पिर आपको कुल्दीप सेन क्या गेंदबादी की भाई साब इन्होंने 4 ओवर 41 रन और 3 सफलता हैं कमाल कर दिया कुल्दीप सेन ने पावर प्ले में आज 44 रन बने और इस तरीके से राजस्थान रॉयल्स के टीम ने 197 रनों का पीछा करते वे इस मुकाबले में 20 ओपरों के इस समापती पर 199 रन्स बना लिये 7 विक्टो के नुकसान पर और आज के इस मुकाबले को जो है वो राजस्थान रॉयल्स की टीम जो है वो जीत हार चुकी है अब चलते हैं पॉइंट्स टेबल की तरफ और देखते हैं पॉइंट्स टेबल की परिस्तिया क्या नजर आ रही है तो दोस्तों ये 24 वे मुकाबले की समापती के बाद पॉइंट्स टेबल के अहलात कुछ इस तरीके से बन गए है राजस्तान रॉयल्स टॉप पर बना हुआ है अभी भी पहला मुकाबला इस सीजन के अंदर हारा और अब सारी टीमें ऐसी हो गई है जिसने एक ना एक मुकाबला हारा हुआ है तो आज राजस्तान अपना पहला मुकाबला हारा इस सीजन में राजस्तान रॉयल्स के अलावा अगर हम देखेंगे तो राजस्तान अपने फिलाल पांच मुकाबलों में चार जीता है एक हारा है और इनके पास आठ अंकों के साथ नमबर एक नमबर दो पे कोलकता नाइट राइडर्स के टीम चार मुकाबलों में तीन जीत एक हार वन पॉइंट फाइफ कर अंरेट छे अंकों के साथ कोलकता नमबर दो एक पे राजस्तान पांच मुकाबलों में चार जीत एक हार आठ अंकों के साथ नमबर तीन पर लखनाउ सूपा जायंट्स चार मुकाबलों में तीन जीत एक हार 0.7 का रन रेट छे अंकों के साथ लखनाउ नम्बा तीन नम्बा चार पर चैन्नाई सूपकिंग्स पांच मुकाबलों में तीन जीत दो हार 0.6 का रन रेट छे अंकों के साथ चन्नाई नमबर चार नमबर पांच पे सनराइजर्स हैदरबाद पांच मुकाबलों में तीन जीत दो हार 0.3 कर अरेट छे अंकों के साथ हैदरबाद नमबर पांच नमबर चे पे गुज्राट टाइटन्स आ चुकी है इससाथ से जिनने छे मुकाबलों में तीन जीते हैं तीन हारे हैं माइनस 0.6 कर अरेट छे अंकों के साथ गुज्राट नमबर चे नमबर साथ पे पंजाब किंग्स पांच मुकाबलों में दो जीत तीन हार माइनस 0.19 कर अरेट नमबर आठ के उपर मुंबई इंडियन्स चार मुकाबलों में एक जीत तीन हार माइनस 0.7 करन रेट दो अंकों के साथ मुंबई नमबर आठ नमबर नौ पे रॉयल चलेंजर्स बिंगा लूरू पांच मुकाबलों में एक जीत चार हार दो अंकों के साथ बिंगा लूरू है नमबर नौ पार नमबर 10 पे है दिल्ली कापिटल्स पांच मुकाबलों में एक जीत चार हार माइनस 1.3 करन रेट और दो अंकों के साथ दिल्ली नमबर 10 तो ये हैं दोस्तों आपको टाटा IPL 2024 के पॉइंस टेबल के सूरतेहाल और आज का मुकाबला राजस्थान रॉयल्स हार गई है और गुजराट टाइटन्स ने इस मुकाबले को तीन विक्टो से जीत लिया है कहां सबने सोचा था कि राजस्थान रॉयल्स आज पांचवा मुकाबला जीतेगी लगभग लगभग राजस्थान जीती चुकी थी इस मुकाबले को लेकिन उनके मुँ में हाँ डाल के इस माच को जो वह जीत लिया है गुजराट टाइटन्स ने क्योंकि अठारवे उननीस वे उवर तक तो लगी रहा था कि राजस्थान जीत जाएगी लेकिन अंद में दोस्तों यहाँ पर एकाद उवर ने पूरी तरीके से माच का जो रुख था वो बदल के रख दिया तो अब है कल दो बड़े एक और बड़ा मुकाबला कल है आपको मुंबाई इंडियन्स वर्सिस रॉयल चैलिंजर्स बेंगालूरू के बीच मुंबाई के वांग खेड़े के मैदान पे मुकाबला तो दोस्तों कल के लिए तयार हो जाएए वीडियो को लाइक कर दीजिए चैनल को कर दीजे सब्सक्राइब खाना पीना खाईए मज़े कीजिए नोटिफिकेशन का बटन दबाईए सब्सक्राइब करने के बाद मिलेंगे हम मुंबाई और बैंगलूरू के मुकाबले में लेकिन अभी कहीं नी जाने का अभी स्कोर कार्ट के उपर एक नज़र डा और राशित खाण ने चौका मार का टीम को जिता दिया है अंतीम गेन थी आविश खान के स्पेल की पारी की अंतीम गेन थी सामने स्ट्राइक के उपर राशित खान इंतजार कर रहे थैं थोड़ी सी शॉट डाली विट दिया आउटसाईद इ ओस्तव्ट दायाँगाद के और राशिद खान बाक्फूट पे खड़े रहे के गेन को ये स्क्वेर कट करने में कामनाब हो गए गेन बलने के बीच ओ बीच ठकराने के बाद डीब बाक्वर्ड पॉइंट बाउंडरी के तराफ और ये पूरे चार रंस मिले है राशिद खान को राशिद खान ने इस मुकाबले को गुजराट टाइटन्स की टीम को तीन विक्टों से जीत दिला दी अंतिम गेंद के उपार स्क्वेर कट करके चौकाब मारा और राशिद खान के लिए आवेश खान की एक बहुत ही खराब गेंद यॉरकर डालने की कोशिस करनी चाहिए थी लेकिन उन्हें शॉर्ट गेंद डाली और वो भी आफस्टम के बाहर बल्लेबाज ने बहुत आराम से इस गेंद के उपार स्क्वेर कट करके चार रंस बटोर लिये गुजराट टाइटन्स ने सीजन का अपना ये तीसरा मुकाबला जीत लिया है और इस तीसरे मुकाबले को जीत के गुजराट टाइटन्स की टीम 199 रंद 199 रंद 199 रंदों के उपार 7 विक्टें 200 वरों की समाफ्ती पार और आपको बताते चलें गुजराट टाइटन्स की सांदार जीत की हीरो आपको एक नहीं है कई है इसमें शुबमन गिल भी हीरो है इसमें राशित खान भी आज के मैच के अंदर हीरो है इसके अलावा आपको गेंद बाजी में याद होगा आप लोगों को क्या कमाल की गेंद बाजी की थी आपको गुजराट टाइटन्स की टीम की तरफ से राशित खान ने चार मह ठारा रंदे के एक विक्ट निकाला था उनकी गेन बादी भी आप नहीं भूल सकते हैं 197 के टार्गेट को 199 बना दिया 20 ओवर में टाइटन्स ने आज साम को जब टॉस हुआ तो टॉस के उपापाजी मारी थी दोस्तों किसने राजस्थान रोयल्स के सामने गुजराट टाइटन्स के कप्तान ने और उनका जो अंदाजा था कि बाद में चेस कर लेंगे हम 199 रन्स वो अंदाजा बिल्कुल सही साबित हुआ और 199 रन आपको इस टीम ने चेस कर लिये तो जब शुरुआत वी बल्ले बादी में आपको इस मैच में राजस्थान रोयल्स की तरफ से तो राजस्थान ने आपने पूरे 20 ओवरों में 196 रन्स बनाए और 196 रनों के उपर आपको इस मुकाबले में तीन विक्टे भी गवाई राजस्थान रोयल्स की टीम ने लेकिन उसके जवाब में 20 ओवर की अंतीम गेन पर दो रन्स चाहिए थे और उस अंतीम गेन पर चौका मार के राशिद खान आज के हीरो बन गए और जितना भी स्पोटलाइट था दोस्तों वह आपको इन्होंने आज के इस मुकाबले के अंदर हासिल कर लिया तो आईए चलते हैं मैच के तरफ और देखते हैं दोनों ही टीमों का स्कोर कारड आखिरकार दोनों ही टीमों के स्कोर कारड के अंदर क्या कुछ कहानी रही राशिद खान आज के इस मुकाबले में जब बल्लेबादी करने उतरी थी राजस्थान रॉयल्स के टीम तो राजस्थान रॉयल्स की तरफ से आज शुरुआत एक बाद फिर बहुत खराब रही संजू सैमसन ने आज पारी की लाज बचा ली राजस्थान रॉयल्स के लिए और आज ओपनिंग करने उतरे थे राजस्थान रॉयल्स की तरफ से यश्रस्वी जैस्वाल और यशस्वी जैस्वाल के साथ आज के मैच में सलामी बल्लेबादी करने उतरे थे दाएं हाथ के जॉस दबॉस जॉस बटलर ने मुकाबले के अंदर केवल और केवल आपको 10 गेंदे खेली और 10 गेंदों के उपर आपको 8 बना कर अपनी विकेट गवा कर चलते बने जॉस बटलर के वो 8 रनों की पारी जिन्होंने पिछले माच में सतक मारा था बहुत प्रेशर डाल गिया फिर आपको आए यशस्वी जैस्वाल यशस्वी जैस्वाल ने आपको इस मुकाबले में महज 19 गेंदे खेली और 19 गेंदों के उपर 24 रन्स बनाए तापर तोड़ अंदाज में यशस्वी जैस्वाल ने आज इनका बल्ला चला लेकिन ज़ादा देर नहीं चला 19 गेंदों के उपाज 24 रंस मार के आउट हो गए आपको यश्रस्वी जैस्वाल जैस्वाल के आउट होने के बाद बैटिंग करने उतरे नमबा 3 की पोजिशन पार दाए हाथ के संजू सामसन संजू सामसन ने आज कप्तानी पारी खेली और सामसन ने महज और महज आपको 38 गेंदों के उपर अरसाट रन्स ठोक दिये जिसमें 7 चौके शामिल थे और 2 गगन चुम्बी छक्के भी शामिल थे जिसमें 178 का स्ट्राइक रेड था संजू सामसन का और संजू सामसन की ये नाबाज जो पारी थी अरसाट रनों की वो र संजू सामसन के अलावा एक और खिलाडी की तारीफ करनी पड़ेगी पिछले साल ये खिलाडी आपको लोग कहते थे कि बोज बना हुआ है लेकिन रियान पराग इस साल दिखा रहे हैं कि क्यों इस खिलाडी को इस टीम ने इतना जादा बैक अप किया रियान पराग 48 गें लेकिन इनों ने संसन ने मिलके कमाल कर दिया अंत में शिम्रोन हेट मायर ने पांच गेंदों पे 13 रन बनाए एक चौका और एक चका मारा इस मैच में हेट मायर के पांच गेंदों में 13 रनों के बाद 7 रन मुफ्त में मिले 7 के 7 वाइड के रूप में पॉल और विकेट की साथ कर लेते हैं आज के दिन तो पहली विकेट आपको इस मुकाबले के अंदर राजस्थान रोयल्स के टीम की गई थी 32 पर दूसरी विकेट आपको इस मैच में 42 पर बटलर की और तीसरी विकेट 172 पर आज गेंदबादी में आपको गुजराट टाइटन्स की तरफ से उ विकेट नहीं मोहीत चर्मा चार में 51 रंदी के एक सफल था राशित खान का जो वह चार ओवरू का स्पिल था वो असल माइनों में गुजराट टाइटन्स को जिता ले गया पावर प्ले में आज बनें राजस्थान की तरफ से केवल और केवल 43 रंस लेकिन 20 ओवर में 196 बन ने इस माच में उतरी तो टाइटन्स की शुरवात तो उतनी कुछ खास नहीं रही क्योंकि जो आज सलामी बल्ले बादी करने उतरे इस मुकाबले में 20 साइस तुदर्शन 39 गेंदों में 35 बनाए तीन चौका और एक छका मार के अपनी विकेट गवा बैठे 20 साइस सुदर्शन के बाद बल्ले बादी करने उतरे दाय हाथ के आपको शुबमंगिल 44 गेंदों में 72 रंज बनाए और आज इन्होंने कप्तानी पारी खेली 6 चौके मारे 2 चके मारे बहुत अच्छी बल्ले बादी की अंत में अपनी चलहांकी से युजुएंद्र चहल इनको चलता कर दिया फिर आपको मैत्यू वेड आए जो की सीजन का अपना पहला ही मुकाबला खेल रहे थे और मैत्यू वेड ने आपको इस मुकाबले में कुछ खास किया नहीं 6 गेंदे खेली 4 रंस बनाए और फिर अपनी विकेट भी गवा के चलते बने जनाब इनके आ अबिनो मनोहर की पारी के बाद बल्लेबादी करने उत्रे दाएं हाथ के विजय शंकर और विजय शंकर ने आपको आज 10 गेंदों पे 16 रं बनाए जिसमें 3-4 शामिल थे विजय शंकर के बाद रहुल तेवतिया ने 11 गेंदों पे 22 रंस बनाए तीन चौके शामिल थे इस म 14 रंस बनाए एक चौका और एक शारू खान ने मारा फिरवात इन्होंने ही कि आपको जब मैक में पीछे चल रहे थे तो शारू खान ने चौका चौका मार के टीम को कमबाक करा था वो एक छोटा सा मोमेंटम दिलाया था लेगिन फिनिश किया इस मोमेंटम को राशित खान ने 11 गेंदे 24 रंच चार चौके 218 का स्ट्राइक रेट और अंतीम गेंद पे दो रंच चाहिए थे पॉइंट बाउंडरी के तरफ चौका मार के राशित ने टीम को जिता दिया नूर एमद नोट आउट रहे सून्य पे 11 रंण मुफ्त में मिले 7 वाइड एक नोबॉल और तीन लेगबाई के रूप में आज फॉल आ विकेट्स पहली विकेट्स आपको इस मुकाबले के अंदर गुजराट टाइटन्स की 64 पे गई दूसरी 77 पे गई तीसरी 89 पे गई चौती 111 पे पांच वे एक सो तैन तीस पे चटी एक सो 57 पे आठवी आपको सातवी एक सो 95 प बोल्ट ने अवेश खान 4 ओवर 48 रन एक सफलता केशव महराज 2 ओवर 16 रन और कोई सफलता नहीं पहले माच में असफल रहे रवी चंदरन अश्विन बहुत बड़ा सेट बैक रहा दोस्तों राजस्थान के लिए 4 ओवर 40 रन कोई सफलता नहीं युजवेंद्र चहल 4 भाई भी आज माच नहीं जिता पाई फिर आपको कुलदीप सेन क्या गेंदबादी की भाई साहब इन्होंने 4 ओवर 41 रन और 3 सफलता हैं कमाल कर दिया कुलदीप सेन ने पावर प्ले में आज 44 रन बने और इस तरीके से राजस्थान रॉयल्स के टीम ने 197 रनों का पीछा करते हैं इस मुकाबले में 20 ओपरों के समाफ्ती पर 199 रन्स बना लिये 7 विक्टो के नुकसान पार और आज के इस मुकाबले को जो है वो राजस्थान रॉयल्स की टीम जो है वो जीत हार चुकी है अब चलते हैं पॉइंस टेबल की तरफ और देखते हैं पॉइंस टेबल क की परिस्तिया क्या नजर आ रही हैं तो दोस्तों ये 24 ओए मुकाबले की समाफ्ती के बाद पॉइंस टेबल के हालात कुछ इस तरीके से बन गए हैं राजस्थान रॉयल्स टॉप पर बना हुआ है अभी भी पहला मुकाबला इस सीजन के अंदर हारा और अब सारी टीमें ऐसी हो गई हैं जिसने एक न एक मुकाबला हारा हुआ है तो आज राजस्थान अपना पहला मुकाबला हारा इस सीजन में राजस्थान रॉयल्स के अलावा अगर हम देखेंगे तो राजस्थान अपने फिलाल पांच मुकाबलों में चार जीता है एक हारा है और इनके पा पांच मुकाबलों में चार जीत एक हार आठ अंकों के साथ नमबर तीन पर लखनव सूपर जायंट्स चार मुकाबलों में तीन जीत एक हार 0.7 का रण रेट 6 अंकों के साथ लखनव नमबर तीन नमब चार पर चन्नाई सूपकिंग्स पांच मुकाबल में तीन जीत दोहार 0.6 का रणरेट छे अंकों के साथ चन्नाई नमब चार नमबर पांच पे Sunrisers हैदरबाद पांच मुकाबलों में तीन जीत, दो हार 0.3 का रन रेट छे अंकों के साथ हैदरबाद नमबर पांच नमबर चे पे गुजराट Titans आ चुकी है साथ से जिन्होंने छे मुकाबलों में तीन जीते हैं, तीन हारे हैं माइनस 0.6 का रन रेट, छे अंकों के साथ गुजरात नमबर चे नमबर साथ पे पंजाब Kings, पांच मुकाबलों में दो जीत, तीन हार माइनस 0.19 का रन रेट नमबर आठ के उपर मुंबई Indians, चार मुकाबलों में एक जीत, तीन हार माइनस 0.7 का रन रेट दो अंकों के साथ मुंबई नमबर 8, नमबर 9 पे Royal Challengers बिंगा लूरू, पांच मुकाबलों में एक जीत, चार हार दो अंकों के साथ बिंगा लूरू है नमबर 9 पार नमबर 10 पे है दिल्ली Capitals, पांच मुकाबलों में एक जीत, चार हार माइनस वन पॉइंट त्री करन रेट और दो अंकों के साथ दिल्ली नमबा दस तो ये हैं दोस्तों आपको टाटा आई पियल दो हजार चौबीस के पॉइंट स्टेबल के सूरतेहाल और आज का मुकाबला राजस्थान रॉयल्स हार गई है और गुजराट टाइटन्स ने इस मुकाबले को तीन विक्टो से जीत लिया है कहां सबने सोचा था कि राजस्थान रॉयल्स आज पांचवा मुकाबला जीतेगी लगभग लगभग राजस्थान जीती चुकी थी इस मुकाबले को लेकिन उनके मुँ में हाँ डाल के इस मैच को जो वो जीत लिया है गुजराट टाइटन्स ने क्योंकि 18-19 वे उवर तक तो लगी रहा था कि राजस्थान जीत जाएगी लेकिन अंत में दोस्तों यहाँ पर एकाद ओवर ने पूरी तरीके से मैच का जो रुख था वो बदल के रख दिया तो अब है कल दो बड़े एक और बड़ा मुकाबला कल है आपको मुंबाई इंडियन्स वर्सिस रॉयल चैलेंजर्स बेंगालूरू के बीच मुंबाई के वांग खेड़े के मैदान पे मुकाबला तो दोस्तों कल के लिए तयार हो जाएए वीडियो को लाइक कर दीजिए चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब खाना पीना खाईए मज़े कीजिए नोटिफिकेशन का बटन दबाईए सब्सक्राइब करने के बाद मिलेंगे हम मुंबाई और बैंगलूरू के मुकाबले में लेकिन अभी कहीं नी जाने का अभी स्कोर काट के उपर एक नज़र डालने का आएए स्कोर काट पर एक नज़र डाल ले ते और राशित खान ने ये चौका मार का टीम को जिता दिया है अंतीम गेन थी आविश खान के स्पेल की पारी की अंतीम गेन थी सामने स्ट्राइक के उपर राशित खान इंतजार कर रहे थे थोड़ी सी शॉट डाली विड़ दिया आउट साइड यॉफ स्टम दाय हाथ के पे खड़े रहे के गेन को ये स्क्वेर कट करने में काम्याब हो गए गेन बल्ले के बीच ओ बीच टकराने के बाद दीब बैकवर्ड पॉइंट बाउंडरी के तराफ और ये पूरे चार रंस मिले है राशित खान को राशित खान ने इस मुकाबले को गुजराट टाइट टीम को तीन विक्टो से जीत दिला दी अंतिम गेंद के उपार स्क्वेर कट करके चौका मारा और राशित खान के लिए आवेश खान की एक बहुत खराब गेन यारकर डालने की कोशिस करनी चाहिए थी लेकिन उन्हें शॉट गेन डाली और वो भी आफस्टम के बाहर बल् गुज्राट टाइटन्स की टीम 199 रन एक सुनिननानवे रनों के उपार साथ विक्टें 20 सोवरों की समावति पार और आपको बताते चलें गुज्राट टाइटन्स की सांदार जीत की हीरो आपको एक नहीं है कई हैं इसमें शुबन गिल भी हीरो हैं इसमें राशित खान भ उनकी गेन बादी भी आप नहीं भूल सकते हैं 197 के टारगेट को 199 बना दिया 20 सोवरों में टाइटन्स ने आज साम को जब टॉस हुआ तो टॉस के उपापाजी मारी थी दोस्तों किसने राजस्थान रोयल्स के सामने गुज्राट टाइटन्स के कप्तान ने और उनका जो अंदाजा था कि बाद में चेस कर लेंगे हम 199 रन्स वो अंदाजा बिलकुल सही सावित हुआ और 199 रन आपको इस टीम ने चेस कर लिये तो जब शुरुवात हुई बल्ले बादी में आपको इस माच में राजस्थान रोयल्स की तरफ से तो राजस्थान ने आपने पूरे उबर की अंतीम गेन पर दो रन चाहिए थे और उस अंतीम गेन पर चौका मार के राशिद खान आज के हीरो बन गए और जितना भी स्पोटलाइट था दोस्तों वो आपको इन्होंने आज के इस मुकाबले के अंदर हासिल कर लिया तो आए चलते हैं मैच की तरफ और देख राजस्थान रॉयल्स की टीम तो राजस्थान रॉयल्स की तरफ से आज शुरुआत एक बाद फिर बहुत खराब रही संजू सैमसन ने आज पारी की लाज बचा ली राजस्थान रॉयल्स के लिए और आज ओपनिंग करने उतरे थे राजस्थान रॉयल्स की तरफ से यश्रस्वी जैस्वाल के साथ आज के मैच में सलामी बल्लेबादी करने उतरे थे दाएं हाथ के जॉस दबॉस तो जॉस बटलर ने मुकाबले के अंदर केवल और केवल आपको दस गेंदे खेली और दस गेंदों के उपर आपको आठ बना कर अपनी विकेट गवा कर चलते बने जॉस बटलर के वह आठ रनों की पारी जिन्होंने पिछले माच में सतक मारा था बहुत प्रेशर डाल गया फिर आपको आए यश्रस्वी जैस्वाल यश्रस्वी जैस्वाल ने आपको इस मुकाबले में महज 19 गेंदे खेली और 19 गेंदों के उपर 24 रन्स बनाए था आउट होने के बाद बैटिंग करने उतरे नमबा 3 की पोजिशन पार दाए हाथ के संजू सामसन संजू सामसन ने आज कप्तानी पारी खेली और संजू सामसन ने महज और महज आपको 38 गेंदों के उपर 68 रन्स ठोक दिये जिसमें साथ चौके शामिल थे और दो गगन चु लगभग लगभग मैट जीता ही ले गई थी लेकिन अंत में गुजराट टाइटन्स ने अपने नर्फ को होल्ड रखा और मैट जीत ले गई लेकिन सामसन के अलावे एक और खिलाडी की तारीफ करनी पड़ेगी पिछले साल ये खिलाडी आपको लोग कहते थे कि बोज ब 558 का स्ट्राइक रेट और जब आये थे बल्ले बाजी करने तब लगतार दो विक्टे गिर गई थी उसके बाद लेकिन इनों ने सामसन ने मिल के कमाल कर दिया अंत में शिम्रोन हेट मायर ने पांच गेंदों पे 13 रन बनाए एक चौका और एक चका मारा इस मैच में हेट म आपको इस मुकाबले के अंदर राजस्थान रोयल्स के टीम की गई थी 32 पर दूसरी विकेट आपको इस मैच में 42 पर जया बटलर की और तीसरी विकेट 172 पर आज गेंदबादी में आपको गुजराट टाइटन्स की तरफ से उमेश या दो 4 ओबर 47 रन एक विकेट स्पे चर्मा चार में 51 रन दे के एक सफल था राशित खान का जो वह चार ओवरो का स्पेल था वो असल माइनों में गुजराट टाइटन्स को जिता ले गया पावर प्ले में आज बनें राजस्थान की तरफ से केवल और केवल 43 रन्स लेकिन 20 ओवरो में 196 बनाने में काम्याब हो तो टाइटन्स की शुरुआत तो उतनी कुछ खास नहीं रही क्योंकि जो आज सलामी बल्ले बादी करने उत्रे इस मुकाबले में 20 साइस तुदर्शन 39 गेंदों में 35 बनाए 3 चौका और 1 चका मार के अपनी विकेट गवा बैठे 20 साइस सुदर्शन के बाद बल्ले बादी करने उत्रे दाय हाथ के आपको शुबमंगिल 44 गेंदों में 72 रंस बनाए और आज इन्होंने कप्तानी पारी खेली 6 चौके मारे 2 चके मारे बहुत अच्छी बल्ले बादी की अंत में अपनी चलहांकी से युजवेंद्र चहल न आए और फिर अपनी विकेट भी गवा के चलते बने जनाब इनके आउट होने के बाद बल्ले बादी में नमबर 4 की पोजिशन पे उतारा गया दाय हाथ के अभिनाव मनोहर को अभिनाव मनोहर ने इस मुकाबले में आपको दो गेंदों के उपा एक रं की पारी के बाद अ पारी के इनень चौके शामिल में विजह शेंकर के बाद रहुल तिवतिया ने 11 गेंदों पे 22 बनाएं तीन चौके शामिल था इस मुकाबले में 200 का स्ट्राइक रेट अंटीम गेंद से पहले रहुल तिवतिया आउट हो गए राहुल तेवतिया के बाद शारू खान ने 8 गेंदों में 24 रंज बनाएं माफ किजिए गया 14 रंज बनाएं एक चौका और एक चक्का शारू खान ने मारा शुरवात इन्हों नहीं किया आपको जब मैच में पीछे चल रहे थे तो शारू खान ने चौका चक्का मार के टीम को कमबाक कराया था वो एक छोटा सा मोमेंटम दिलाया था लेगिन फिनिश किया इस मोमेंटम को राशित खान ने 11 गेंदे 24 रंज 4 चौके 218 का स्ट्राइक रेट और अंतीम गेंद पे 2 रंज चाहिए थे पॉइंट बाउंडरी के तरफ चौका मार के राशित ने टीम को जिता दिया नूर एमद नौट आउट रहे सून्य पे 11 रंण मुफ्त में मिले साथ वाई एक नो बॉल और तीन लेगबाई के रूप में आज फॉल ओ विकेट्स पहली विकेट आपको इस मुकाबले के अंदर गुजरा टाइटन्स की 64 पे गई दूसरी 77 पे गई तीसरी 89 पे गई चौती 111 पे पांचवी एक सो 33 पे 6 एक सो 57 पे आठवी आपको 7 एक सो 95 पे पिर आपको गेंद बाद ही किये अंदर बात करते हैं तो कप्तान ने अपने में गेंबाजो का ही इस्तमाल नहीं किया ट्रेंट बोल्ट 4 दो ओवर केवल कराए गए पता है नहीं क्यूं 8 रन दिये कोई सफलता नहीं ट्रेंट बोल्ट ने अवेश खान 4 ओवर 48 रन एक सफलता केशव महराज 2 ओवर 16 रन और कोई सफलता नहीं पहले माच में असफल रहे रवी चंदरन अश्विन बहुत बड़ा सेट बैक रहा है दोस्तों राजस्थान के लिए 4 ओवर 40 रन कोई सफलता नहीं युजवेंद्र चहल 4 ओवर 43 रन दो सफलता हैं चहल की चतुराई भी आज माच नहीं जिता पाई फिर आपको कुल्दीप सेन क्या गेंदबादी की भाई साब इन्होंने 4 ओवर 41 रन और 3 सफलता हैं कमाल कर दिया कुल्दीप सेन पावर प्ले में आज 44 रन बनें और इस तरीके से राजस्थान रॉयल्स के टीम ने 197 रनों का पीछा करते हुए इस मुकाबले में 22 ओपरों के इस समाफ़ती पर 199 रन बना लिये 7 विक्टों के नुकसान पर और आज के इस मुकाबले को जो है वो राजस्थान रॉयल्स के टीम जो है वो जीत हार चुकी है अब चलते हैं पॉइंट्स टेबल की तरफ और देखते हैं पॉइंट्स टेबल की परिस्तितिया क्या नजर आ रही है तो दोस्तों ये 24 वे मुकाबले की समाफ़ती के बाद पॉइंट्स टेबल के हलात कुछ इस तरीके से बन गए है राजस्थान रॉयल्स टॉप पर बना हुआ है अभी भी पहला मुकाबला इस सीजन के अंदर हारा और अब सारी टीमें ऐसी हो गई है जिसने एक ना एक मुकाबला हारा हुआ है तो आज राजस्थान अपना पहला मुकाबला हारा इस सीजन में राजस्थान रॉयल्स के अलावा अगर हम देखेंगे तो राजस्थान अपने फिलाल पांच मुकाबलों में चार जीता है एक हारा है और इनके पास आठ हंकों के साथ नंबर एक नमबर दो पे कोलकता नाइट राइडर्स की टीम चार मुकाबलों में तीन जीत एक हार 1.5 का रन रेट 6 अंकों के साथ कोलकता नमबर दो एक पे राजस्तान पाँच मुकाबलों में चार जीत एक हार आठ अंकों के साथ नमबर तीन पर लखनव सूपा जायंट्स चार मुकाबल में तीन जीत एक हार 0.7 का रन रेट छे अंकों के साथ लखनव नमबर तीन नमब चार पर चन्नाई सूपकिंग्स पांच मुकाबलों में तीन जीत दोहार 0.6 का रन रेट छे अंकों के साथ चन्नाई नमब चार नमब पांच पर सन्राइजर्स हैदरबाद पांच मुकाबलों में तीन जीत दोहार 0.3 का रन रेट छे अंकों के साथ हैदरबाद नमबर 5 नमबर 6 पे गुजराट टाइटन्स आ चुकी है साथ से जिनने छे मुकाबलों में तीन जीते हैं तीन हारे हैं माइनस 0.6 का रन रेट छे अंकों के साथ गुजराट नमबर 6 नमबर 7 पे पंजाब किंग्स पांच मुकाबलों में दो जीत तीन हार माइनस 0.19 का रन रेट नमबर 8 के उपर मुंबई इंडियन्स चार मुकाबलों में एक जीत तीन हार माइनस 0.7 का रन रेट दो अंकों के साथ मुंबई नमबर 8 नमबर 9 पे रोयल चलेंजर्स बिंगा लूरू पांच मुकाबलों में एक जीत चार हार, दो अंकों के साथ बेंगालूरू है नमबर 9 पार नमबर 10 पे है दिल्ली कापिटल्स, पांच मुकाबलों में एक जीत चार हार माइनस 1.3 करणरेट और दो अंकों के साथ दिल्ली नमबर 10 तो ये हैं दोस्तों आपको टाटा IPL 2024 के पॉइंस टेबल के सूरतेहाल और आज का मुकाबला राजस्थान रॉयल्स हार गई है और गुजराट टाइटन्स ने इस मुकाबले को तीन विक्टो से जीत लिया है कहां सबने सोचा था कि राजस्थान रॉयल्स आज पांचवा मुकाबला जीतेगी लगभग लगभग राजस्थान जीती चुकी थी इस मुकाबले को लेकिन उनके मुँ में हाँ डाल के इस माच को जो जीत लिया है गुजराट टाइटन्स ने क्योंकि अठारवे उननीस वे उवर तक तो लगी रहा था कि राजस्थान जीत जाएगी लेकिन अंद में दोस्तों यहाँ पर एकाद उवर ने पूरी तरीके से माच का जो रुख था वो बदल के रख दिया तो अब है कल दो बड़े एक और बड़ा मुकाबला कल है आपको मुंबई इंडियन्स वर्सिस रॉयल चैलेंजर्स बेंगालूरू के बीच मुंबई के वांग खेड़े के मैदान पे मुकाबला तो दोस्तों कल के लिए तयार हो जाएए वीडियो को लाइक कर दीजिए चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब खाना पीना खाईए मज़े कीजिए नोटिफिकेशन का बटन दबाएए सब्सक्राइब करने के बाद मिलेंगे हम मुंबई और बेंगलूरू के मुकाबले में लेकिन अभी कहीं नी जाने का अभी स्कोर कार्ट के उपर एक नज़र डालने का दी आफस्टम दायहाथ के राशिद खान को और राशिद खान बाकफूट पे खड़े रहे के गेन को ये स्क्वेर कट करने में कामियाब हो गए गेन बले के बीच ओ बीच टकराने के बाद डीब बैकवर्ड पॉइंट बाउंडरी के तराफ और ये पूरे चार रंज मिले है राशिद खान को राशिद खान ने इस मुकाबले को गुजराट टाइटन्स की टीम को तीन विक्टों से जीत दिला दी अंतिम गेंद के उपार स्क्वेर कट करके चौका मारा और राशिद खान के लिए आवेश खान की एक बहुत ही खराब गेंद यौर कर डालने की कोशिस करनी चाहिए थी लेकिन उन्हें शॉर्ट गेंद डाली और वो भी आफस्टम के बाहर बल्लेबाद ने बहुत आराम से इस गेंद के उपार स्क्वेर कट करके चार रंस बटोर लिये गुजराट टाइटन्स ने सीजन का अपना ये तीसरा मुकाबला जीत लिया है और इस तीसरे मुकाबले को जीत के गुजराट टाइटन्स की टीम एक सुनिनानवे रनों के उपार साथ विक्टें बीस ओफरो की समाफ्ती पार और आपको बताते चलें गुजराट टाइटन्स की सांदार जीत की हीरो आपको एक नहीं है कई हैं इसमें शुब्मन गिल भी हीरो हैं इसमें राशित खान भी आज के मैच के अंदर हीरो हैं इसके अलावा आपको गेंद बाजी में याद होगा आप लोगों को क्या कमाल की गेंद बाजी की थी आपको गुजराट टाइटन्स की टीम की तरफ से राशित खान ने चार माँ ठारा रंदे के एक विकेट निकाला था उनकी गेन बादी भी आप नहीं भूल सकते हैं 197 के टार्गेट को 199 बना दिया 20 ओवर में टाइटन्स ने आज साम को जब टॉस हुआ तो टॉस के उपापाजी मारी थी दोस्तों किसने राजस्थान रॉयल्स के सामने गुजराट टाइटन्स के कप्तान ने और उनका जो अंदाजा था कि बाद में चेस कर लेंगे हम 199 रंस वो अंदाजा बिल्कुल सही साबित हुआ और 199 रंस आपको इस टीम ने चेस कर लिये है तो जब शुरुआत हुई बल्ले बादी में आपको इस माच में राजस्थान रॉयल्स की तरफ से तो राजस्थान ने आपने पूरे 20 ओवरों में 196 रंस बनाए और 196 रंस की उपर आपको इस मुकाबले में तीन विक्टे भी गवाई राजस्थान रॉयल्स की टीम ने लेकिन उसके जवाब में 20 ओवर की अंतीम गेन पर दो रंस चाहिए थे और उस अंतीम गेन पर चौका मार के राशित खान आज के हीरो बन गए और जितना भी स्पोट लाइट था दोस्तों वह年前 आपको इन्हें ने आज के इस मुकाबले के अंदर हासिल कर लिया तो आए चलते हैं मैच की तरफ और देखते हैं दोनों ही टीमों का स्कूर कार्ड आखिरकार दोनों ही टीमों के स्कोर कार्ट के अंदर क्या कुछ कहा नी रही राशित खान आज के इस मकाबले में जब बल्लेबादी करने उतरी थी राजस्थान रॉयल्स की टीम तो राजस्थान रॉयल्स की तरफ से आज शुरुआत एक बाद फिर बहुत खराब रही संजू सैमसन ने आज पारी की लाज बचा ली राजस्थान रॉयल्स के लिए और आज ओपनिंग करने उतरे थे राजस्थान रॉयल्स की तरफ से यश्रस्वी जैस्वाल और यशस्वी जैस्वाल के साथ आज के मैच में सलामी बल्लेबादी करने उतरे थे दाएं हाथ के जॉस दबॉस जॉस बटलर ने मुकाबले के अंदर केवल और केवल आपको 10 गेंदे खेली और 10 गेंदों के उपर आपको 8 बना कर अपनी विकेट गवा कर चलते बने जॉस बटलर के वो 8 रनों की पारी जिन्होंने पिछले माच में सतक मारा था बहुत प्रेशर डाल गया फिर आपको आए यशस्वी जैस्वाल यशस्वी जैस्वाल ने आपको इस मुकाबले में महज 19 गेंदे खेली और 19 गेंदों के उपर 24 रन्स बनाए ताबर तोर अंदाज में यशस्वी जैस्वाल ने आज इनका बल्ला चला लेकिन जादा देर नहीं चला 19 गेंदों के पड़ 24 रन्स मार के आउट हो गए आपको यशस्वी जैस्वाल जैस्वाल के आउट होने के बाद बैटिंग करने उतरे नमबा 3 की पोजिशन पार दाए हाथ के संजू सामसन संजू सामसन ने आज कप्तानी पारी खेली और सामसन ने महज और महज आपको 38 गेंदों के उपर अरसाट रन्स ठोक दिये जिसमें 7 चौके शामिल थे और 2 गगन चुम्बी छक्के भी शामिल थे जिसमें 178 का स्ट्राइक रेड था संजू सामसन का और संजू सामसन की ये नाबाज जो पारी थी 68 रनों की वो राजस्थान रोयल्स को लगभग लगभग मैट जिता ही ले गई थी लेकिन अंत में गुजराट टाइटन्स ने अपने नर्फ्स को हूल्ड रखा और मैट जीत ले गई लेकिन सामसन के अलावे एक और खिलाडी की तारीफ करनी पड़ेगी पिछले साल ये खिलाडी आपको लोग कहते थे कि बोज बना हुआ है लेकिन रियान पराग इस साल दिखा रहे हैं कि क्यों इस खिलाडी को इस टीम ने इतना ज़ादा बैक अप किया रियान पराग 48 गेंदे 76 रन 3 चौके 5 चौके 158 का स्ट्राइक रेट और जब आये थे बल्ले बाजी करने तब लगतार दो विक्टे गिर गई थी उसके बाद लेकिन इनों ने सामसन ने मिलके कमाल कर दिया अंत में शिम्रोन हेट मायर ने 5 गेंदों पे 13 रन बनाए एक चौका और एक चौका मारा इस मैच में हेट मायर के 5 गेंदों में 13 रनों के बाद 7 रन मुफ्त में मिले 7 के 7 वाइड के रूप में पॉल ओफ विकेट्स की बात कर लेते हैं आज के दिन पहली विकेट आपको इस मुकाबले के अंदर राजस्थान रोयल्स की टीम की गई थी 32 पर दूसरी विकेट आपको इस मैच में 42 पर जया बटलर की और तीसरी विकेट 172 पर आज गेंदबादी में आपको गुजराट टाइटन्स की तरफ से उमेश यादो चार ओबर 47 रन एक विकेट स्पेंसर जॉनसन चार ओबर 37 रन कोई विकेट नहीं राशिद खान अपने चार में 18 रन दे के एक विकेट नूर एमद चार में 43 रन दे के कोई विकेट नहीं मोहीत चर्मा चार में 51 रंदी के एक सफल था राशित खान का जो वह चार ओवरू का स्पिल था वो असल माईनों में गुज्रा टाइटन्स को जिता ले गया पावर प्ले में आज बनें राशिस्थान की तरफ से केवल और केवल 43 रंस लेकिन 20 ओवर में 196 बनाने में कामयाब हो गए थी राशिस्थान रॉयल्स की टीम और 197 का लक्षे आज के इस मुकाबले में गुज्रा टाइटन्स के लिए सेट किया जिसमें गुज्रा टाइटन्स की टीम जब बल्ले बादी करने इस माच में उतरी तो टाइटन्स की शुरुवात तो उतनी कुछ खास नहीं रही क्योंकि जो आज सलामी बल्ले बादी करने उतरे इस मुकाबले में 20 आज सुदर्शन 39 गेंदों में 35 बनाए 3 चौका और 1 चौका मारके अपनी विकेट गव बैठे बीस आई सुदर्शन के बाद बल्ले बादी करने उतरे दाय हाथ के आपको शुब मंगिल कवाली इस गेंदों में 72 रंस बनाए और आज इन्होंने कप्तानी पारी खेली 6 चौके मारे 2 चके मारे बहुत अच्छी बल्ले बादी की अंत में अपनी चलहांकी से और फिर अपनी विकेट भी गवा के चलते बने जनाब इनके आउट होने के बाद बल्ले बादी में नमबर चार की पोजिशन पे उतारा गया दाय हाथ के अभिनाव मनोहर को अभिनाव मनोहर ने इस मुकाबले में आपको दो गेंदों के उपा एक रंड की पारी के बाद अभिनाव मनोहर की पारी के बाद बल्ले बादी करने उतरे दाय हाथ के विजय शंकर और विजय शंकर ने आपको आज 10 गेंदों पे 16 रं बनाए जिसमें 34 शामिल थे विजय शंकर के बाद राहुल तेवतिया ने 11 गेंदों पे 22 रंस बनाए 3 चौके शामिल थे इस चौटा सा मोमेंटम दिलाया था लेकिन फिनिश किया इस मोमेंटम को राशिद खान ने 11 गेंदे 24 रन 4 चौके 218 का स्ट्राइक रेट और अंतीम गेंद पे 2 रन चाहिए थे पॉइंट बाउंडरी के तरफ चौका मार के राशिद ने टीम को जिता दिया नूर एमद नौट आउट रहे सून्य पे 11 रन मुफ्त में मिले 7 वाइट एक नो बॉल और 3 लेक बाई के रूप में आज फॉल ओ विगेट्स पहली विगेट आपको इस मुकाबले के अंदर गुजराट टाइटन्स की 64 पे गई दूसरी 77 पे गई तीसरी 89 पे गई चौथी 111 पे पांचवे एक सो तैंथीस पे चटी एक सो सन्तावन पे आठवी आपको साथवी एक सो पंचानवे पे पिर आपको गेंदबाद ही किये अंदर बात करते हैं तो कप्तान ने अपने में गेंदबादों का ही इस्तमाल नहीं किया ट्रेंट बोल्ट चार दो ओवर के वल कराए गए पता है नहीं क्यूँ आठ रन दिये कोई सफलता नहीं ट्रेंट बोल्ट ने अवेश खान चार ओवर अर्टालीस रन एक सफलता केशव महराज दो ओवर सोला रन और कोई सफलता नहीं पहले माच में असफल रहे रवी चंदरन अश्विन बहुत बड़ा सेट बैक रहा है दोस्तो राजस्थान के लिए चार ओवर चालीस रन कोई सफलता नहीं यूजवेंद्र चहल चार ओवर तिरालीस रन दो सफलता हैं चहल की चतुराई भी आज माच नहीं जिता पाई फिर आपको कुलदीप सेन क्या गेंदबादी की भाई साब इन्होंने चार ओवर एकतालीस रन और तीन सफलता हैं कमाल कर दिया कुलदीप सेन ने पावर प्ले में आज 44 रन बने और इस तरीके से राजस्थान रॉयल्स के टीम ने 197 रनों का पीछा करते हैं इस मुकाबले में 20 दोबरों के इस्तमावती पर 199 रन बना लिये साथ विक्टो के नुकसान पार और आज के इस मुकाबले को जो है वो राजस्थान रॉयल्स की टीम जो है वो जीत हार चुकी है अब चलते हैं पॉइंट्स टेबल की तरफ और देखते हैं पॉइंट्स टेबल की परिस्तितिया क्या नजर आ रही है तो दोस्तों ये 24 वे मुकाबले की समापती के बाद पॉइंस टेबल के हालात कुछ इस तरीके से बन गए है राजस्तान रॉयल्स टॉप पर बना हुआ है अभी भी पहला मुकाबला इस सीजन के अंदर हारा और अब सारी टीमें ऐसी हो गई है जिसने एक न एक मुकाबला हारा हुआ है तो आज राजस्तान अपना पहला मुकाबला हारा इस सीजन में राजस्तान रॉयल्स के अलावा अगर हम देखेंगे तो राजस्तान अपने फिलाल पांच मुकाबलों में चार जीता है एक हारा है और इनके पास आठ हंकों के साथ नमबर एक नमबर दो पे कोलकता नाइट राइडर्स के टीम चार मुकाबलों में तीन जीत एक हार वन पॉइंट फाइफ कर अंरे छे अंकों के साथ कोलकता नमबर दो एक पे राजस्तान पांच मुकाबलों में चार जीत एक हार आठ अंकों के साथ नमबर तीन पर लखनाव सूपा जा चैनन ही नमब चार नमब पांच पे सन्राइजर्स हैदरबाद पांच मुकाबलों में तीन जीत दोहार जीरो पॉंट तृ का रन रेट चैनन अँगों के साथ हैदरबाद नमब पांच नमब चैन पे गुजराट टाइटन्स आचुकि है इस साथ से जिनोंने छे मुकाबलों में तीन जीते हैं तीन हारे हैं माइनस 0.6 का run rate छे अंकों के साथ गुजरात नमब च्छे नमब साथ प्रपंजाब किंग्स पांच मुकाबलों में दो जीत तीन हार माइनस 0.19 का run rate नमब आठ के उपर मुंबई इंडियन्स चार मुकाबलों में एक जीत तीन हार माइनस 0.7 करन रेट दो अंकों के साथ मुंबई नमबा आठ नमबा नौ पे रोयल चलेंजर्स बिंगालूरू पांच मुकाबलों में एक जीत चार हार दो अंकों के साथ बिंगालूरू है नमबा नौ पार नमबर 10 पे है दिल्ली कापिटल्स पांच मुकाबलों में एक जीत चार हार माइनस 1.3 करन रेट और दो अंकों के साथ दिल्ली नमबर 10 तो ये हैं दोस्तों आपको टाटा IPL 2024 के पॉइंट स्टेबल के सूरतेहाल और आज का मुकाबला राजस्थान रोयल्स हार गई है और गुजराट टाइटन्स ने इस मुकाबले को तीन विक्टो से जीत लिया है तहां सबने सोचा था कि राजस्थान रॉयल्स आज पांचवा मुकाबला जीतेगी लगभग लगभग राजस्थान जीती चुकी थी इस मुकाबले को लेकिन उनके मुँ में हाँ डाल के इस माच को जो वह जीत लिया है गुजराट टाइटन्स ने क्योंकि अठारवे उननीस वे उवर तक तो लगी रहा था कि राजस्थान जीत जाएगी लेकिन अंद में दोस्तों यहाँ पर एकाद उवर ने पूरी तरीके से माच का जो रुख था वो बदल के रख दिया तो अब है कल दो बड़े एक और बड़ा मुकाबला कल है आपको मुंबाई इंडियन्स वर्सिस रॉयल चैलेंजर्स बेंगालूरू के बीच मुंबाई के वांग खेड़े के मैदान पर मुकाबला तो दोस्तों कल के लिए तयार हो जाएए वीडियो को लाइक कर दीजिए चैनल को कर दीजे सब्सक्राइब खाना पीना खाईए मज़े कीजिए नोटिफिकेशन का बटन दबाईए सब्सक्राइब करने के बाद मिलेंगे हम मुंबाई और बैंगलूरू के मुकाबले में लेकिन अभी कही नी जाने का अभी स्कोर कार्ट के उपर एक नज़र डाल रहे थे थोड़ी सी शॉट डाली विट दिया आउटसाइद यॉफ स्टम दायहाथ के राशिद खान को और राशिद खान बैक्फूट पे खड़े रहे के गेंग को ये स्क्वेर कट करने में काम्याब हो गए गेंग बल्ले के बीच ओ बीच टकराने के बाद डीब गेंद के उपार स्क्वेर कट करके चौका मारा और राशिद खान के लिए आवेश खान की एक बहुत खराब गेंग यॉर कर डालने की कोशिस करनी चाहिए थी लेकिन उन्हें शॉट गेंग डाली और वो भी आफस्टम के बाहर बल्ले बाद ने बहुत आराम से इस गेंद के उपार स्क्वेर कट करके चार रंस बटोर लिये गुजराट टाइटन्स ने सीजन का अपना ये तीसरा मुकाबला जीत लिया है और इस तीसरे मुकाबले को जीत के गुजराट टाइटन्स की टीम 199 रंड एक सून निनान्वे रनों के उपार साथ विक्टें 200 वरों की सम जीत की हीरो आपको एक नहीं है कई हैं इसमें शुबन गिल भी हीरो हैं इसमें राशित खान भी आज के मैच के अंदर हीरो हैं इसके अलावा आपको गेंद बादी में याद होगा आप लोगों को क्या कमाल की गेंद बादी की थी आपको गुजराट टाइटन्स की टीम की त आज साम को जब टॉस हुआ तो टॉस के उपबाजी मारी थी दोस्तों किसने राजस्थान रोयल्स के सामने गुज्राट टाइटन्स के कप्तान ने और उनका जो अंदाजा था कि बाद में चेस कर लेंगे हम 119 रंस वो अंदाजा बिलकुल सही सावित हुआ और 119 रंस आपक रंस बनाए और 116 रंस के उपर आपको इस मुकाबले में तीन विक्टेबी गवाई राजस्थान रोयल्स की टीम ने लेकिन उसके जवाब में 20 वे उवर की अंतीम गेन पर दो रंस चाहिए थे और उस अंतीम गेन पर चौका मार के राशित खान आज के हीरो बन गए और ज राशित खान आज के इस मुकाबले में जब बल्लेबादी करने उतरी थी राजस्थान रोयल्स की टीम तो राजस्थान रोयल्स की तरफ से आज शुरुआत एक बाद फिर बहुत खराब रही संजू सैमसन ने आज पारी की लाज बचा ली राजस्थान रोयल्स के लिए औ और आज ओपनिंग करने उतरे थे राजस्थान रोयल्स की तरफ से यश्रस्वी जैस्वाल और यश्रस्वी जैस्वाल के साथ आज के मैच में सलामी बल्लेबादी करने उतरे थे दाएं हाथ के जॉस दबॉस तो जॉस बटलर ने मुकाबले के अंदर केवल और केवल आपको 10 गेंदे खेली और 10 गेंदों के उपर आपको 8 बना कर अपनी विकेट गवा कर चलते बनें जौस बटलर के वो 8 रनों की पारी जिन्होंने पिछले माच में सतक मारा था बहुत प्रेशर डाल गिया फिर आपको आए यशस्वी जैस्वाल यशस्वी जैस्वाल ने आपको इस मुकाबले में महज 19 गेंदे खेली और 19 गेंदों के उपर 24 रंज बनाए ताबर तोर अंदाज में यशस्वी जैस्वाल ने आज इनका बल्ला चला लेकिन जादा देर नहीं चला 19 गेंदों के उपर 24 रंज मार के आउट हो गए आपको यशस्वी जैस्वाल जैस्वाल के आउट होने के बाद बैटिंग करने उतरे नमबर 3 की पोजिशन पार दाए हाथ के संजू सामसन ने आज कप्तानी पारी खेली और सामसन ने महज और महज आपको 38 गेंदों के उपर 68 रंज ठोक दिये जिसमें 7 चौके शामिल थे और 2 गगन चुम्बी छक्के भी शामिल थे जिसमें 178 का स्ट्राइक रेड़ था संजू सामसन का और संजू सामसन की ये नाबाज जो पारी थी 68 रंजों की वो राजस्थान रोयल्स को लगभग लगभग मैच जीता ही ले गई थी लेकिन अंत में गुजराट टाइटन्स ने अपने नर्फ को हूल्ड रखा और मैच जीत ले गई लेकिन सामसन के अलावे एक और खिलाड़ी की तारीफ करनी पड़ेगी पिछले साल ये खिलाड़ी आपको लोग कहते थे कि बोज बना हुआ है लेकिन रियान पराग इस साल दिखा रहे हैं कि क्यूं इस खिलाड़ी को इस टीम ने इतना ज़्यादा बैक अप किया रियान पराग 48 गेंदे 76 रं 3 चौके 5 चके 158 का स्ट्राइक रेट और जब आये थे बल्ले बाजी करने तब लगतार दो विक्टे गिर गई थी उसके बाद लेकिन इन्हों ने सैमसन ने मिल के कमाल कर दिया अंत में शिम्रोन हेट मायर ने 5 गेंदों पे 13 रं बनाए एक चौका और एक चका मारा इस मैच में हेट मायर के 5 गेंदों में 13 रंों के बाद 7 रं मुफ्त में मिले 7 के 7 वाइड के रूप में पॉल ओफ विकेट्स की बात कर लेते हैं आज के दिन तो पहली विकेट आपको इस मुकाबले के अंदर राजस्थान रोयल्स के टीम की गई थी 32 पर दूसरी विकेट आपको इस मैच में 42 पर जय बटलर की और तीसरी विकेट 172 पर आज गेंदबादी में आपको गुजराट टाइटन्स की तरफ से उमेश यादो 4 ओबर 47 रं एक विकेट स्पेंसर जॉनसन 4 ओबर 37 रं कोई विकेट नहीं राशिद खान अपने 4 में 18 रंदे के एक विकेट नूर एमद 4 में 43 रंदे के कोई विकेट नहीं मोहीत चर्मा 4 में 51 रंदे के एक सफल था राशिद खान का जो वह 4 ओबर का स्पेल था वो असल माइनों में गुजराट टाइटन्स को जिता ले गया पावर प्ले में आज बनें राशिस्थान की तरफ से केवल और केवल 43 रंस लेकिन 20 ओवर में 196 बनाने में कामयाब हो गए थी राशिस्थान रॉयल्स की टीम और 1977 का लक्षे आज के इस मुकाबले में गुजराट टाइटन्स के लिए सेट किया जिसमें गुजराट टाइटन्स की टीम जब बल्ले बादी करने इस मैच में उतरी तो टाइटन्स की शुरुवात तो उतनी कुछ खास नहीं रही क्योंकि जो आज सलामी बल्ले बादी करने उतरे इस मुकाबले में 20 साइज तुदर्शन 39 गेंदों में 35 बनाए 3 चौका और 1 चौका मारके अपनी विकेट गवा बैठे 20 साइज सुदर्शन के बाद बल्ले बादी करने उतरे दाय हाथ के आपको शुब मनगिल 40 गेंदों में 22 रंस बनाए और आज इन्होंने कप्तानी पारी खेली 6 चौके मारे, 2 चके मारे बहुत अच्छी बल्ले बादी की अंत में अपनी चलहांकी से युजुवेंद्र चहल ने इनको चलता कर दिया फिर आपको मैथ्यू वेड़ा है जो की सीजन का अपना पहला ही मुकाबला खेल रहे थे और मैथ्यू वेड़ आपको इस मुकाबले में कुछ खास किया नहीं 6 गेंदे खेली, 4 रंस बनाए और फिर अपनी विकेट भी गवा के चलते बने जनाब इनके आउट होने के बाद बल्ले बादी में नमबर 4 की पोजिशन पे उतारा गया दाय हाथ के अभिनव मनोहर को अभिनव मनोहर ने इस मुकाबले में आपको दो गेंदो के उपा एक रं की पारी खेली और दो गेंदो के उपा एक रं की पारी के बाद अभिनव मनोहर की पारी जो है वो समाफ्त हो गई अभिनव मनोहर की पारी के बाद बल्लेबादी करने उत्रे दाय हाथ के विजय शंकर और विजय शंकर ने आपको आज 10 गेंदों पे 16 रन बनाए जिसमें 3 चौके शामिल थे विजय शंकर के बाद राहुल तेवतिया ने 11 गेंदों पे 22 रन्स बनाए तीन चौके शामिल थे इस मुकाबले में 200 का स्ट्राइक रेट अन्तीम गेंद से पहले राहुल तेवतिया आउट हो गए राहुल तेवतिया के बाद शारू खान ने 8 गेंदों में 24 रन्स बनाए एक चौका और एक शक्का शारू खान ने मारा शुरवात इन्हों नहीं की आपको जब मैच में पीछे चल रहे थे तो शारू खान ने चौका शक्का मार के टीम को कमबाक कराया था वो एक छोटा सा मोमेंटम दिलाया था लेकिन फिनिश किया इस मोमेंटम को राशित खान ने 11 गेंदे 24 रन 4 चौके 208 का स्ट्राइक रेट और अंतीम गेंद पे 2 रन चाहिए थे पॉइंट बाउंडरी के तरफ चौका मार के राशित ने टीम को जिता दिया नूर एमद नौट आउट रहे सून्य पे 11 रन मुफ्त में मिले 7 वाइट एक नो बॉल और 3 लेगबाई के रूप में आज फॉल आफ विकेट्स पहली विकेट आपको इस मुकाबले के अंदर गुजरा टाइटन्स की 64 पे गई डूसरी 77 पे गई तीसरी 89 पे गई चौती 111 पे 5 वे 100 तैंतीस पे 6 वे 100 व पे 8 वी आपको 7 वी 195 पे फिर आपको गेंबाद ही किये अंदर बात करते हैं तो कप्तान ने अपने में गेंबादों का ही इस्तमाल नहीं किया ट्रेंट बोल्ट चार दो ओवर केवल कराए गए पता नहीं क्यूं आठ रन दिये कोई सफलता नहीं ट्रेंट बोल्ट ने ओवर 40 रन कोई सफलता नहीं यूजवेंद्र चहल 4 ओवर 43 रन दो सफलता हैं और चहल की चतुराई भी आज माच नहीं जिता पाई फिर आपको कुलदीप सेन क्या गेंदबादी की भाई साहब इन्होंने 4 ओवर 41 रन और 3 सफलता हैं कमाल कर दिया कुलदीप सेन ने पाव 200 वरों के समापती पर 199 रन बना लिये 7 विक्टो के नुकसान पर और आज के इस मुकाबले को जो है वो राजस्थान रॉयल्स की टीम जो है वो जीत हार चुकी है अब चलते हैं पॉइंस टेबल की तरफ और देखते हैं पॉइंस टेबल की परिस्तितिया क्या नजर आ रही हैं तो दोस्तों ये 24 वे मुकाबले की समापती के बाद पॉइंस टेबल के हालात कुछ इस तरीके से बन गए हैं राजस्थान रॉयल्स टॉप पर बना हुआ है अभी भी पहला मुकाबला इस सीजन के अंदर हारा और अब सारी टीमें ऐसी हो गई हैं जिसने एक ना एक मुकाबला हारा इस सीजन में राजस्थान रॉयल्स के अलावा अगर हम देखेंगे तो राजस्थान अपने फिलाल पांच मुकाबलों में चार जीता है एक हारा है और इनके पास आठ हंकों के साथ नंबर एक नंबर दो पे कोलकता नाइट राइडर्स की टीम चार चार मुकाबलों में तीन जीत एक हार जीरो पॉइंट सेवन का रन रेट छे अंकों के साथ लखनाव नंबर तीन नंबर चार पर चैननाई सूपकिंग्स पांच मुकाबलों में तीन जीत दो हार जीरो पॉइंट सिक्स का रन रेट छे अंकों के साथ चैननाई नंबर चार नमब पांच पे Sunrisers हैदरबाद पांच मुकाबलों में 3 जीत 2 हाँ 0.3 का रण रेट छे अंकों के साथ हैदरबाद नमब पांच नमब पांच पे गुजराट Titans आ चुकी है साथ से जिनने छे मुकाबलों में 3 जीते हैं 3 हारे हैं माइना 0.6 का रण रेट छे अंकों के साथ गुजरात नंबर छे नंबर साथ पे पंजाब किंग्स पांच मुकाबलों में दो जीत तीन हार माइनस 0.19 का रन रेट नंबर आट के उपर मुंबई इंडियन्स चार मुकाबलों में एक जीत तीन हार माइनस 0.7 का रन रेट दो अंकों के साथ मुंबई नमबर आठ, नमबर नौ पे रोयल चलेंजर्स बिंगालूरू, पांच मुकाबलों में एक जीत चार हार, दो अंकों के साथ बिंगालूरू है नमबर नौ पार, नमबर दस पे है दिल्ली कापिटल्स, पांच मुकाबलों में एक जीत चार हार, मा आज का मुकाबला राजस्थान रॉयल्स हार गई है और गुजराट टाइटन्स ने इस मुकाबले को तीन विक्टो से जीत लिया है। ने पूरी तरीके से माच का जो रुख था वो बदल के रख दिया। तो अब है कल दो बड़े एक और बड़ा मुकाबला। पर एक नज़र डालने का आएए स्कोर कार्ट पर एक नज़र डाल लेते हैं। और राशिद खान ने चौका मार का टीम को जिता दिया है। अंतीम गेन थी आविश खान के स्पेल की पारी की अंतीम गेन थी। सामने स्ट्राइक के उपर राशिद खान इंतजार कर रहे थे। थोड़ी सी शॉट डाली विट दिया आउट साइड य ओफ स्टम दाय हाथ के राशिद खान को और राशिद खान बैक फुट पे खड़े रहे के गेन को ये स्क्वेर कट करने में काम्याब हो गए। गेन बले के बीच ओ बीच टकराने के बाद दीब बैकवर्ड पॉइंट बाउंडरी के तराफ और ये पूरे चार रंस मिले है राशिद खान को राशिद खान ने इस मुकाबले को गुजराट टाइटन्स की टीम को तीन विक्टो से जीत दिला दी अंतिम गेन के उपार स् बले बाद ने बहुत आराम से इस गेन के उपार स्क्वेर कट करके चार रंस बटोर लिये गुजराट टाइटन्स ने सीजन का अपना ये तीसरा मुकाबला जीत लिया है और इस तीसरे मुकाबले को जीत के गुजराट टाइटन्स की टीम 199 रन एक सु निननानवे रनों के उपर साथ विक्टे हैं 20 सोवरों की समाफ्ती पार और आपको बताते चलें गुजराट टाइटन्स की सांदार जीत की हीरो आपको एक नहीं है कई हैं इसमें शुबमन गिल भी हीरो हैं इसमें राशित खान भी आज के मैच के अंदर हीरो हैं इसके अलावा आपको गेंद बा करते हैं 197 के टार्गेट को 199 बना दिया 20 सोवरों में टाइटन्स ने आज साम को जब टॉस हुआ तो टॉस के उपापाजी मारी थी दोस्तों किसने राजस्थान रोयल्स के सामने गुजराट टाइटन्स के कप्तान ने और उनका जो अंदाजा था कि बाद में चेस कर यह हम 199 रन्स वो अंदाजा बिल्कुल सही सावित हुआ और 199 रन आपको इस टीम ने चेस कर लिये तो जब शुरुवात हुई बल्लेबादी में आपको इस माच में राजस्थान रोयल्स की तरफ से तो राजस्थान ने आपने पूरे 20 सोवरों में 196 रन्स बनाए और 196 रनो पे चौका मार के राशिद खान आज के हीरो बन गए और जितना भी स्पोटलाइट था दोस्तों वो आपको इन्होंने आज के इस मुकाबले के अंदर हासिल कर लिया तो आए चलते हैं मैच की तरफ और देखते हैं दोनों ही टीमों का स्कोर कार्ड आखिरकार दोनों ही टी जो सैमसन ने आज पारी की लाज बचाली राजस्थान रॉयल्स के लिए और आज ओपनिंग करने उतरे थे राजस्थान रॉयल्स की तरफ से यश्रस्वी जैस्वाल और यश्रस्वी जैस्वाल के साथ आज के मैच में सलामी बल्लेबादी करने उतरे थे दाए हाथ के तो जॉस बटलर ने मुकाबले के अंदर केवल और केवल आपको 10 गेंदे खेली और 10 गेंदों के उपर आपको 8 बना कर अपनी विकेट गवा कर चलते बने जॉस बटलर के वो 8 रनों की पारी जिन्होंने पिछले माच में सतक मारा था बहुत प्रेशर डाल गिया फिर आपको आए यशस्वी जैस्वाल यशस्वी जैस्वाल ने आपको इस मुकाबले में महज 19 गेंदे खेली और 19 गेंदों के उपर 24 रन्स बनाए ताबर तोर अंदाज में यशस्वी जैस्वाल ने आज इनका बल्ला चला लेकिन जादा देर नहीं चला 19 गेंदों के उपर 24 रन्स मार के आउट हो गए आपको यशस्वी जैस्वाल जैस्वाल के आउट होने के बाद बैटिंग करने उतरे नमबा 3 की पोजिशन पार दाए हाथ के संजू सामसन संजू सामसन ने आज कप्तानी पारी खेली और संजू सामसन ने महज और महज आपको 38 गेंदों के उपर अरसट रन्स ठोक दिये जिसमें साथ चौके शामिल थे और दो गगन चुम्बी छके भी शामिल थे जिसमें 178 का स्ट्राइक रेट था संजू सामसन का और संजू सामसन की ये नाबाज जो पारी थी 68 रनो की वो राजस्थान रॉयल्स को लगभग लगभग मैच जीता ही ले गई थी लेकिन अंत में गुजराट टाइटन्स ने अपने नर्फ को हूल्ड रखा और मैच जीत ले गई लेकिन सामसन के अलावे एक और खिलाडी की तारीफ करनी पड़ेगी पिछले साल ये खिलाडी आपको लोग कहते थे कि बोज बना हुआ है लेकिन रियान पराग इस साल दिखा रहे हैं कि क्यूं इस खिलाडी को इस टीम ने इतना ज़ादा बैक अप किया रियान पराग 48 गेंदे 76 रन 3 चौके 5 चके 158 का स्ट्राइक रेट और जब आये थे बल्ले बाजी करने तब लगतार दो विक्टे गिर गई थी उसके बाद लेकिन इनों ने और सैमसन ने मिलके कमाल कर दिया अंत में शिम्रोन हेट मायर ने 5 गेंदों पे 13 रन बनाए एक चौका और एक चक्का मारा इस मैच में हेट मायर के 5 गेंदों में 13 रनों के बाद 7 रन मुफ्त में मिले 7 के 7 वाइड के रूप में पॉल ओफ विकेट्स की बात कर लेते हैं आज के दिन तो पहली विकेट आपको इस मुकाबले के अंदर राजस्थान रॉयल्स के टीम की गई थी 32 पर दूसरी विकेट आपको इस मैच में 42 पर जया बटलर की और तीसरी विकेट 172 पर आज गेंद बादी में आपको गुज एमच चार में 43 रंदे के कोई विकेट नहीं मोहीच चर्मा चार में 51 रंदे के एक सफल था राशित खान का जो वह चार ओवरू का स्पिल था वो असल माइनों में गुजरा टाइटन्स को जिता ले गया पावर प्ले में आज बनें राजस्थान की तरफ से केवल और केवल 43 रंस लेकिन 20 ओवर में 196 बनाने में कामयाब हो गए थी राजस्थान रॉयल्स की टीम और 197 का लक्षे आज के इस मुकाबले में गुजरा टाइटन्स के लिए सेट किया जिसमें गुजरा टाइटन्स की टीम जब बल्ले बादी करने इस मैच में उतरी तो टाइटन्स की श 20 साई सुदर्शन के बाद बल्ले बादी करने उतरे दाय हाथ के आपको केशव महराज 2 ओवर 16 रं और कोई सफलता नहीं पहले मैच में असफल रहे रवी चंदरन अश्विन बहुत बड़ा सेट बैक रहा है दोस्तो राजस्थान के लिए 4 ओवर 40 रं कोई सफलता नहीं य इन्होंने 4 ओवर 41 रं और 3 सफलता हैं कमाल कर दिया कुलदीप सेन ने पावर प्ले में आज 44 रं बने और इस तरीके से राजस्थान रॉयल्स के टीम ने 197 रंों का पीछा करते वे इस मुकाबले में 20 ओवरों के इस्तमापती पर 199 रं बना लिये 7 विक्टों के नुकसान प की है अब चलते हैं पॉइंस टेबल की तरफ और देखते हैं पॉइंस टेबल की परिस्तिया क्या नजर आ रही हैं तो दोस्तों ये 24 वे मुकाबले की समापती के बाद पॉइंस टेबल के हालात कुछ इस तरीके से बन गए हैं राजस्थान रॉयल्स टॉप पर बना हुआ है अभी भी पहला मुकाबला इस सीजन के अंदर हारा और अब सारी टीमें ऐसी हो गई हैं जिसने एक न एक मुकाबला हारा हुआ है तो आज राजस्थान अपना पहला मुकाबला हारा इस सीजन में राजस्थान रॉयल्स के अलावा अगर हम देखेंगे तो राजस्थान फिलाल पांच मुकाबलों में चार जीता है एक हारा है और इनके पास आठ अंकों के साथ नमबर एक नमबर दो पे कोलकता नाइट राइडर्स की टीम चार मुकाबलों में तीन जीत एक हार 1.5 का रन रेट छे अंकों के साथ कोलकता है नमबर दो एक पे राजस्तान पाँच मुकाबलों में चार जीत एक हार आठ अंकों के साथ नमबर तीन पर लखनव सूपा जायंट्स चार मुकाबलों में तीन जीत एक हार 0.7 का रन रेट छे अंकों के साथ लखनव नमबर तीन नमबर चार पर चन्नाई सूपा किंग्स पांच मुकाबलों में तीन जीत दोहार 0.6 का रन रेट छे अंकों के साथ चन्नाई नमबर चार नमबर पांच पे सन्राइजर्स हैदरबाद पांच मुकाबलों में तीन जीत दोहार 0.3 का रन रेट छे अंकों के साथ हैदरबाद नमबर पांच नमबर चे पे गुजराट टाइटन्स आ चुकी है साथ से जिनने छे मुकाबलों में तीन जीते हैं तीन हारे हैं माइनस 0.6 का रन रेट छे अंकों के साथ गुजराट नमबर चे नमबर साथ पे पंजाब किंग्स पांच मुकाबलों में दो जीत तीन हार मैनास 0.19 क relativ नमबर 8 के उपर मुंबाई इंडियंस चार मुकाबलों में एक जीत तीन हार मैनास 0.7 क relativ नमबर 8 नमरर नॉपर रोयल चलेंजर स्बिंगालूरू पांच मुकाबलों में एक जीत चार हार दो अंकों के साथ बेंगालूरू है नमर नाअपार नमबर 10 पे है दिल्ली कापिटल्स पांच मुकाबलों में एक जीत चार हार माइनस 1.3 करन रेट और दो अंकों के साथ दिल्ली नमबर 10 तो ये हैं दोस्तों आपको टाटा IPL 2024 के पॉइंस टेबल के सूरतेहाल और आज का मुकाबला राजस्थान रॉयल्स हार गई है और गुजराट टाइटन्स ने इस मुकाबले को तीन विक्टो से जीत लिया है कहां सबने सोचा था कि राजस्थान रॉयल्स आज पांचवा मुकाबला जीतेगी लगभग लगभग राजस्थान जीती चुकी थी इस मुकाबले को लेकिन उनके मुँ में हाँ डाल के इस माच को जो जीत लिया है गुजराट टाइटन्स ने क्योंकि अठारवे उननीस वे उवर तक तो लगी रहा था कि राजस्थान जीत जाएगी लेकिन अंद में दोस्तों यहाँ पर एकाद उवर ने पूरी तरीके से माच का जो रुख था वो बदल के रख दिया तो अब है कल दो बड़े एक और बड़ा मुकाबला कल है आपको मुंबाई इंडियन्स वर्सिस रॉयल चैलिंजर्स बेंगालूरू के बीच मुंबाई के वांग खेड़े के मैदान पे मुकाबला तो दोस्तों कल के लिए तयार हो जाएए वीडियो को लाइक कर दीजिए चैनल को कर दीजे सब्सक्राइब खाना पीना खाईए मज़े कीजिए नोटिफिकेशन का बटन दबाईए सब्सक्राइब करने के बाद मिलेंगे हम मुंबाई और बैंगलूरू के मुकाबले में लेकिन अभी कहीं नहीं जाने का अभी स्कोर कार्ट के उपर एक नज़र कर रहे थे थोड़ी सी शॉट डाली विड़ दिया आउटसाइद यॉफ स्टम दायहाथ के राशिद खान को और राशिद खान बैक्फूट पे खड़े रहे के गेंग को ये स्क्वेर कट करने में काम्याब हो गए गेंग बले के बीच ओ बीच टकराने के बाद डीब बैक गेंग के उपार स्क्वेर कट करके चौका मारा और राशिद खान के लिए आवेश खान की एक बहुत ही खराब गेंग यॉरकर डालने की कोशिस करनी चाहिए थी लेकिन उन्हें शॉट गेंग डाली और वो भी आफस्टम के बाहर बले बाद ने बहुत आराम से इस गेंग गेंग की टीम 199 रंद 199 रनों के उपार साथ विक्टें 200 वरों की समाफ्ती पार और आपको बताते चलें गुझराट टाइटन्स की सांधार जीद की हीरो आपको एक नहीं है कई हैं इसमें शुबमन गिल भी हीरो हैं इसमें राशिद खान भी आज के मैच के अंदर हीरो हैं इसके अलावा आपको गेंदबाजी में याद होगा आप लोगों को क्या कमाल की गेंदबाजी थी आपको गुजराट टाइटन्स की टीम की तरफ से राशिद खान ने 4 माँ 18 रणदे के एक विकेट निकाला था उनकी गेंदबाजी भी आप नहीं भूल सकते हैं 197 के टार्गेट को 199 बना दिया 20 ओवर में टाइटन्स ने आज साम को जब टॉस हुआ तो टॉस के उपापाजी मारी थी दोस्तों किसने राजस्थान रोयल्स के सामने गुजराट टाइटन्स के कप्तान ने और उनका जो अंदाजा था कि बाद में चेस कर लेंगे हम 199 रन्स वो अंदाजा बिल्कुल सही साबित हुआ और 199 रन आपको इस टीम ने चेस कर लिए तो जब शुरुवात हुई बल्ले बादी में आपको इस मैच में राजस्थान रोयल्स की तरफ से तो राजस्थान ने आपने पूरे बीस ओवरों में 196 रन्स बनाए और 196 रनों के उपर आपको इस मुकाबले में तीन विक्टेबी गवाई राजस्थान रोयल्स की टीम ने लेकिन उसके जवाब में 20 वे ओवर की अंतीम गेन पर दो रन्स चाहिए थे और उस अंतीम गेन पर दोनों ही टीमों के स्कोर काट के इंदक क्या कुछ कहानी रही राशित खान آज के इस मुकाबले में जब बल्लेबादी करने उतरी थी राजस्थान रोयल्स की टीम तो राजस्थान रोयल्स की तरफ से आज शुरूआत एक बाब फिर बहुत खराब रही संजू सैमसन ने आज पारी की लाज बचाली राजस्थान रॉयल्स के लिए और आज ओपनिंग करने उतरे थे राजस्थान रॉयल्स की तरफ से यश्रस्वी जैस्वाल और यश्रस्वी जैस्वाल के साथ आज के मैच में सलामी बल्ले बादी करने उतरे थे दाएं हाथ के जॉस दबॉस जॉस बटलर ने मकाबले के अंदर केवल और केवल आपको दस गेंदे खेली और दस गेंदों के उपर आपको आठ बना कर अपनी विकेट गवा कर चलते बने जॉस बटलर के वो आठ रनों की पारी जिन्होंने पिछले माच में सतक मारा था बहुत प्रेशर डाल गया फिर आपको आए यश्रस्वी जैस्वाल यश्रस्वी जैस्वाल ने आपको इस मुकाबले में महज 19 गेंदे खेली और 19 गेंदों के उपर 24 रंज बनाए ताबर तोर अंदाज में यश्रस्वी जैस्वाल ने आज इनका बल्ला चला लेकिन जादा देर नहीं चला 19 गेंदों के पद 24 रंस मार के आउट हो गए आपको यश्रस्वी जैस्वाल जैस्वाल के आउट होने के बाद बैटिंग करने उत्रे नमबा 3 की पोजिशन पार दाए हाथ के संजू सामसन संजू सामसन ने आज कप्तानी पारी खेली और सामसन ने महज और महज आपको 38 गेंदों के उपर 68 रंस ठोक दिये जिसमें 7 चौके शामिल थे और 2 गगन चुम्बी छक्के भी शामिल थे जिसमें 178 का स्ट्राइक रेड़ था संजू सामसन का और संजू सामसन की ये नाबाज जो पारी थी 68 रंसों की वो राजस्थान रोयल्स को लगभग लगभग मैच जीता ही ले गई थी लेकिन अंत में गुजराट टाइटन्स ने अपने नर्फ्स को हूल्ड रखा और मैच जीत ले गई लेकिन सामसन के अलावे एक और खिलाडी की तारीफ करनी पड़ेगी पिछले साल ये खिलाडी आपको लोग कहते थे कि बोज बना हुआ है लेकिन रियान पराग इस साल दिखा रहे हैं कि क्यूं इस खिलाडी को इस टीम ने इतना ज़्यादा बैक अप किया रियान पराग 48 गेंदे 76 रं 3 चौके 5 चके 158 का स्ट्राइक रेट और जब आये थे बल्ले बाजी करने तब लगातार दो विक्टे गिर गई थी उसके बाद लेकिन इन्होंने सैमसन ने मिल के कमाल कर दिया अंत में शिम्रोन हेट मायर ने 5 गेंदों पे 13 रं बनाए एक चौका और एक चका मारा इस मैच में हेट मायर के 5 गेंदों में 13 रंों के बाद 7 रं मुफ्त में मिले 7 के 7 वाइड के रूप में पॉल ओफ विकेट्स की बात कर लेते हैं आज के दिन पहली विकेट आपको इस मुकाबले के अंदर राजस्थान रोयल्स के टीम की गई थी 32 पर दूसरी विकेट आपको इस मैच में 42 पर जय बटलर की और तीसरी विकेट 172 पर आज गेंदबादी में आपको गुजराट टाइटन्स की तरफ से उमेश यादो 4 ओबर 47 रं एक विकेट स्पेंसर जॉनसन 4 ओबर 37 रं कोई विकेट नहीं राशिद खान अपने 4 में 18 रंदे के एक विकेट नूर एमद 4 में 43 रंदे के कोई विकेट नहीं मोहीद चर्मा 4 में 51 रंदे के एक सफल था राशिद खान का जो वह 4 ओबर का स्पेल था वो असल माइनों में गुजराट टाइटन्स को जिता ले गया पावर प्ले में आज बने राशिस्थान की तरफ से केवल और केवल 43 रंस लेकिन 20 ओवर में 196 बनाने में कामयाब हो गए थी राशिस्थान रॉयल्स की टीम और 1977 का लक्षे आज के इस मुकाबले में गुजराट टाइटन्स के लिए सेट किया जिसमें गुजराट टाइटन्स की टीम जब बल्ले बादी करने इस मैच में उतरी तो टाइटन्स की शुरुआत तो उतनी कुछ खास नहीं रही क्योंकि जो आज सलामी बल्ले बादी करने उतरे इस मुकाबले में 20 साइस तुदर्शन 39 गेंदों में 35 बनाए तीन चौका और एक छक्का मार के अपनी विकेट गवा बैठे 20 साइस तुदर्शन के बाद बल्ले बादी करने उतरे दाय हाथ के आपको शुबमंगिल कवाली इस गेंदों में बहत्ता रंस बनाए और आज इन्होंने कप्तानी पारी खेली छे चौके मारे दो छके मारे बहुत अच्छी बल्ले बादी की अंत में अपनी चलहांकी से युजुवेंद्र चहल ने इनको चलता कर दिया फिर आपको मैत्यू वेड आए जो की सीजन का अपना पहला ही मुकाबला खेल रहे थे और मैत्यू वेड ने आपको इस मुकाबले में कुछ खास किया नहीं छे गेंदे खेली चार रंस बनाएं और फिर अपनी विकेट भी गवा के चलते बने जनाब इनके आउट होने के बाद बल्ले बादी में नमबर चार की पोजिशन पे उतारा गया दाएं हाथ के अभिनाव मनोहर को अभिनाव मनोहर ने इस मुकाबले में आपको दो गेंदो के उपा एक रं की पारी के बाद अभिनाव मनोहर की पारी जो है वो समाफ्त हो गई अभिनो मनोहर की पारी के बाद बल्लेबादी करने उत्रे दाएं हाथ के विजय शंकर और विजय शंकर ने आपको आज 10 गेंदों पे 16 रन बनाए जिसमें 3-4 शामिल थे विजय शंकर के बाद राहुल तेवतिया ने 11 गेंदों पे 22 रन्स बनाए चौटा सा मोमेंटम दिलाया था लेकिन फिनिश किया इस मोमेंटम को राशिद खान ने 11 गेंदे 24 रन्स चार चौके 208 का स्ट्राइक रेट और अंतीम गेंद पे 2 रन्स चाहिए थे पोइंट बाउंडरी के तरफ चौका मार के राशिद ने टीम को जिता दिया नूर एमद नौट आउट रहे सून्य पे 11 रन्मुफ्त में मिले 7 वाइट एक नोबॉल और 3 लेगबाई के रूप में आज फॉल आफ विकेट्स पहली विकेट आपको इस मुकाबले के अंदर गुजरा टाइटन्स की 64 पे गई दूसरी 77 पे गई, तीसरी 89 पे गई, चौती 111 पे पांचवी एक सो, तैंतीस पे चटी एक सो, संतावन पे आठवी आपको साथवी एक सो पंचानवे पर है फिर आपको गेनबाद ही किये अंदर बात करते हैं तो कप्तान ने अपने मेन गेनबादों का ही इस्तमाल नहीं किया ट्रेंट बोल्ट चार दो ओवर केवल कराए गए पता है नहीं क्यूं आठ रन दिये कोई सफलता नहीं ट्रेंट बोल्ट ने अवेश खान चार ओवर अरतालीस रन एक सफलता केशव महराज दो ओवर सोला रन और कोई सफलता नहीं पहले माच में असफल रहे रवी चंदरन अश्विन बहुत बड़ा सेट बैक रहा दोस्तो राजस्थान के लिए चार ओवर चालीस रन कोई सफलता नहीं युजवेंद्र चहल चार ओवर तिरालीस रन दो सफलता हैं चहल की चतुराई भी आज माच नहीं जिता पाई फिर आपको कुलदीप सेन क्या गेंदबादी की भाई साहब इन्होंने चार ओवर एकतालीस रन और तीन सफलता हैं कमाल कर दिया कुलदीप सेन ने पावर प्ले में आज 44 रन्स बनें और इस तरीके से राजस्थान रॉयल्स के टीम ने 197 रनों का पीछा करते हैं इस मुकाबले में 22 बरों के इस्तमापती पर 199 रन्स बना लिये 7 विक्टो के नुकसान पार और आज के इस मुकाबले को जो है वो राजस्थान रॉयल्स की टीम जो है वो जीत हार चुकी है अब चलते हैं पॉइंस टेबल की तरफ और देखते हैं पॉइंस टेबल की परिस्तितिया क्या नजर आ रही है तो दोस्तों ये 24 वे मकाबले की समापती के बाद पॉइंस टेबल के हालात कुछ इस तरीके से बन गए है राजस्तान रॉयल्स टॉप पर बना हुआ है अभी भी पहला मकाबला इस सीजन के अंदर हारा और अब सारी टीमें ऐसी हो गई है जिसने एक न एक मकाबला हारा हुआ है तो आज राजस्तान अपना पहला मकाबला हारा इस सीजन में राजस्तान रॉयल्स के अलावा अगर हम देखेंगे तो राजस्तान अपने पिलाल 5 मकाबलों में 4 जीता है एक हारा है और इनके पास 8 अंकों के साथ नंबर 1 नमबर दू पे गोलक methyya night riders की team चार मुकाबलों में तीन जीत एक हार 1.5 कर रनरेट छे अंकों के साथ कोलकता नमबर दो एक पे राज अस्तान 5 मुकाबलों में में 4 जीत एक हार 8 अंकों के साथ नमबर 3 पर लखनाउ सूपजाइंट्स जाएंच चार मुकाबलो में 3 जीत 1 हार 0.7 का रन रेट 6 अंकों के साथ लखनाउं नंब्बर 3 नंब्र 4 पर चैन्नाई सूपा किंग्स 5 मुकाबलो में 3 जीत 2 हार 0.6 का रन रेट 6 अंकों के साथ चैन्नाई नंबwa 4 नमब पांच पे सनराइजर्स हैधरबाद पांच मुकाबलों में 3 जीत, 2 हार 0.3 का रण रेट 6 अंकों के साथ हैधरबाद नमब पांच नमब चे पे गुजराट टाइटन्स आ चुकी है इस 7 से जिनने चे मुकाबलों में 3 जीते हैं, 3 हारे हैं माइनस 0.6 का रन रेट, 6 अंकों के साथ गुजरात नंबर 6, नंबर 7 पे पंजाब किंग्स, 5 मुकाबलों में 2 जीत, 3 हार माइनस 0.19 का रन रेट, नंबर 8 के उपर मुंबाई इंडियन्स, 4 मुकाबलों में 1 जीत, 3 हार माइनस 0.7 का रन रेट, 2 अंकों के साथ मुंबाई नं नमबर नो पे Royal Challengers बिंगा लूरू पांच मुकाबलों मेंग जीत 4 हार दो अंकों के साथ बिंगा लूरू है नमबर नौ पार नमबर दस पे हैं दिल्ली Capitals पांच मुकाबलों मेंग जीत 4 हार माइनस 1.3 करण रेट और दो अंकों के साथ दिल्ली नमबर दस तो ये हैं दोस्तों आपको टाटा IPL 2024 के पॉइंट स्टेबल के सूरतेहाल और आज का मुकाबला राजस्थान रॉयल्स हार गई है और गुज्राट टाइटन्स ने इस मुकाबले को तीन विक्टो से जीत लिया है कहां सबने सोचा था कि राजस्थान रॉयल्स आज पांचवा मुकाबला जीतेगी लगभग लगभग राजस्थान जीती चुकी थी इस मुकाबले को लेकिन उनके मुँ में हाँ डाल के इस माच को जो जीत लिया है गुज्राट टाइटन्स ने क्योंकि अठारवे उननीस वे उवर तक तो लगी रहा था कि राजस्थान जीत जाएगी लेकिन अंद में दोस्तों यहाँ पर एकाद उवर ने पूरी तरीके से माच का जो रुख था वो बदल के रख दिया तो अब है कल दो बड़े एक और बड़ा मुकाबला कल है आपको मुंबई इंडियन्स वर्सिस रॉयल चैलिंजर्स बेंगालूरू के बीच मुंबई के वांग खेड़े के मैदान पे मुकाबला तो दोस्तों कल के लिए तयार हो जाएए वीडियो को लाइक कर दीजिए चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब खाना पीना खाईए मज़े कीजिए नोटिफिकेशन का बटन दबाईए सब्सक्राइब करने के बाद मिलेंगे हम मुंबई और बेंगलूरू के मुकाबले में लेकिन अभी कहीं नहीं जाने का अभी स्कोर कार्ट के उपर एक नज़र डालने का दी आफस्टम दायहाथ के राशिद खान को और राशिद खान बाकफुट पे खड़े रहे के गेन को ये स्क्वेर कट करने में कामयाब हो गए गेन बले के बीच ओ बीच टकराने के बाद डीब बैकवर्ड पॉइंट बाउंडरी के तराफ और ये पूरे चार रंस मिले है राशिद खान को राशिद खान ने इस मुकाबले को गुजराट टाइटन्स की टीम को तीन विक्टों से जीत दिला दी अंतिम गेंद के उपार स्क्वेर कट करके चौका मारा और राशिद खान के लिए आवेश खान की एक बहुत ही खराब गेंद यॉर्कर डालने की कोशिस करनी चाहिए थी लेकिन उन्हें शॉर्ट गेंद डाली और वो भी आफस्टम के बाहर बल्लेबाद ने बहुत अराम से इस गेंद के उपार स्क्वेर कट करके चार्ट रंस बटोर लिये गुजराट टाइटन्स ने सीजन का अपना ये तीसरा मुकाबला जीत लिया है और इस तीसरे मुकाबले को जीत के गुजराट टाइटन्स की टीम 199 रंड 199 रंओं के उपार 7 विक्टें 20 सोवरों की समाफती पार और आपको बतादे चलें गुजराट टाइटन्स की सानदार जीत की हीरो आपको एक नहीं है कई है इसमें शुबन गिल भी हीरो हैं इसमें राशित खान भी आज के मैच के अंदर हीरो हैं इसके अलावा आपको गेंद बाजी में याद होगा आप लोगों को क्या कमाल की गेंद बाजी की थी आपको गुजराट टाइटन्स की टीम की तरफ से राशित खान ने चार माँ ठारा रंदे के एक विकेट निकाला था उनकी गेन बादी भी आप नहीं भूल सकते हैं 197 के टार्गेट को 199 बना दिया 20 ओवर में टाइटन्स ने आज साम को जब टॉस हुआ तो टॉस के उपबादी मारी थी दोस्तों इसने राजस्थान रॉयल्स के सामने गुजराट टाइटन्स के कप्तान ने और उनका जो अंदाजा था कि बाद में चेस कर लेंगे हम 199 रंस वो अंदाजा बिल्कुल सही सावित हुआ और 199 रंस आपको इस टीम ने चेस कर लिये तो जब शुरुवात हुई बल्लेबादी में आपको इस माच में राजस्थान रॉयल्स की तरफ से तो राजस्थान ने आपने पूरे 20 ओवरों में 196 रंस बनाए और 196 रंस की उपर आपको इस मुकाबले में 3 विक्टे भी गवाई राजस्थान रॉयल्स की टीम ने लेकिन उसके जवाब में 20 ओवर की अंतीम गेन पर 2 रंस चाहिए थे और उस अंतीम गेन पर चौका मार के राशिद खान आज के हीरो बन गए और जितना भी स्पॉटलाइट था दोस्तों वह आपको इन्हों ने आज के इस मुकाबले के इंदर हासिल कर लिया तो आईए चलते हैं मैच के तरफ और देखते हैं दोनों ही टीमों का स्कोरकार्ड के इंदर क्या कुछ कहानी रही राशिद खान आज के इस मुकाबले में जब बल्ले बादी करने उतरी थी राजस्थान रॉयल्स की टीम तो राजस्थान रॉयल्स की तरफ से आज शुरुआत एक बाद फिर बहुत खराब रही संजू सैमसन ने आज पारी की लाज बचाली राजस्थान रॉयल्स के लिए और आज ओपनिंग करने उतरे थे राजस्थान रॉयल्स की तरफ से यश्रस्वी जैस्वाल और यश्रस्वी जैस्वाल के साथ आज के मैच में सलामी बल्लेबादी करने उतरे थे दाए हाथ के जॉस दबॉस तो जॉस बटलर ने मुकाबले के अंदर केवल और केवल आपको 10 गेंदे खेली और 10 गेंदों के उपर आपको 8 बना कर अपनी विकेट गवा कर चलते बने जॉस बटलर के वो 8 रनों की पारी जिन्होंने पिछले माच में सतक मारा था बहुत प्र बढ़त और अंदाज में यशसवी जैसवाल ने आज इनका बल्ला चला लेकिन जादा देर नहीं चला 19 गेंदों के पड़ 24 रन्स मार के आउट हो गए आपको यशसवी जैसवाल जैसवाल के आउट होने के बाद बैटिंग करने उतरे नंबर 3 की पोजिशन पार दाए गगन चुम्बी छक्के भी सामिल थे जिसमें 178 का स्ट्राइक रेड था संजू सामसन का और संजू सामसन की ये नाबाज जो पारी थी 68 रनों की वह राजस्थान रोयल्स को लगभग लगभग मैट जीता ही ले गई थी लेकिन अंत में गुजराट टाइटन्स ने अपने नर्फ को हूल्ड रखा और मैट जीत ले गई लेकिन सामसन के अलावे एक और खिलाडी की तारीफ करनी पड़ेगी पिछले साल ये खिलाडी आपको लोग कहते थे कि बोज बना हुआ है लेकिन रियान पराग इस साल दिखा रहे हैं कि क्यों इस खिलाडी को इस टीम ने इ इसके बाद लेकिन इनों ने सामसन ने मिल के कमाल कर दिया अंत में शिम्रोन हेट मायर ने पांच गेंदों पे तेरा रन बनाए एक चौका और एक चका मारा इस मैच में हेट मायर के पांच गेंदों में तेरा रनों के बाद सात रन मुफ्त में मिले सातों के सातों वाइड के रूप में पॉल ओफ विकेट्स की बात कर लेते हैं आज के दिन तो पहली विकेट आपको इस मुकाबले के अंदर राजस्थान रोयल्स की टीम की गई थी 32 पर दूसरी विकेट आपको इस मैच में 42 पर जया बटलर की और तीसरी विकेट 172 पर आज गेनबादी में आपको गुजरा टाइटन्स की तरफ से उमेश या दो 4 ओबर 47 रन एक विकेट स्पेंसर जॉंसन 4 ओबर 37 रन कोई विकेट नहीं राशित खान अपने 4 में 18 रन दे के एक विकेट नूर एमद 4 में 43 रन दे के कोई विकेट नहीं मोहीत चर्मा 4 में 51 रन दे के एक सफल था राशित जो वह 4 ओबर का स्पेल था वो असल माइनों में गुजरा टाइटन्स को जिता ले गया पावर प्ले में आज बने राजस्थान की तरफ से केवल और केवल 43 रन लेकिन 20 ओबर में 196 बनाने में कामयाब हो गए थी राजस्थान रॉयल्स की टीम और 197 का लक्षे आज के इस गुजरा टाइटन्स की टीम जब बल्ले बादी करने इस माच में उतरी तो टाइटन्स की शुरुवात तो उतनी कुछ खास नहीं रही क्योंकि जो आज सलामी बल्ले बादी करने उतरे इस मुकाबले में 20 साइस तुदर्शन 39 गेंदों में 35 बनाए 3 चौका और 1 चौका मा दो चक्ये मारे बहुत अच्छी बल्ले बादी की अंत में अपनी चलहांकी से युजुवेंद्र चहल ने इनको चलता कर दिया फिर आपको मैत्यू वेड़ा है जो की सीजन का अपना पहला ही मुकाबला खेल रहे थे और मैत्यू वेड़ ने आपको इस मुकाबले में अभिनाव मनोहर ने इस मुकाबले में आपको दो गेंदो के उपा एक रन की पारी खेली और दो गेंदो के उपा एक रन की पारी के बाद अभिनाव मनोहर की पारी के बाद बल्ले बादी करने उत्रे दाय हाथ के विजय शंकर और विजय शंकर ने आपको आज 10 गेंदो प स्ट्राइक रेट अंतीम गेंद से पहले राहुल तेवतिया आउट हो गए राहुल तेवतिया के बाद शारू खान ने आठ गेंदों में 24 रंज बनाएं लेकिन फिनिश किया इस मोमेंटम को राशिद खान ने 11 गेंदे 24 रंज 4 चौके 218 का स्ट्राइक रेट और अंतीम गेंद पे दो रंज चाहिए थे पॉइंट बाउंडरी के तरफ चौका मार के राशिद ने टीम को जिता दिया नूर एमद नौट आउट रहे सून्य पे 11 रंण मुफ्त में मिले 7 वाइट एक नो बॉल और 3 लगबाई के रूप में आज फॉल आउ विकेट्स पहली विकेट्स आपको इस मुकाबले के अंदर गुजरा टाइटन्स की 64 पे गई दूसरी 77 पे गई, तीसरी 89 पे गई, चौती 111 पे पांचवे एक सो, 33 पे चटी एक सो, 57 पे आठवी आपको साथवी एक सो, 95 पे फिर आपको गेंदबादी किये अंदर बात करते हैं तो कप्तान ने अपने में गेंदबादों का ही इस्तमाल नहीं किया ट्रेंट बोल्ट चार दो ओवर के वल कराए गए, पता नहीं क्यूँ, आठ रन दिये कोई सफलता ने ट्रेंट बोल्ट ने, अवेश खान चार ओवर 48 रन एक सफलता, केशव महराज दो ओवर 16 रन और कोई सफलता नहीं, पहले माच में असफल रहे रवी चंदरन अश्विन बहुत बड़ा सेट बैक रहा है, दोस्तो राजस्थान के लिए, चार ओवर 40 रन कोई सफलता नहीं, यूजवेंद्र चहल, चार ओवर 43 रन दो सफलता हैं, चहल की चतुराई भी आज माच नहीं जिता पाई, पिर आपको कुलदीप सेन, क्या गे टीम ने 197 रनों का पीछा करते हुए, इस मुकाबले में, 20 तोबरों के इस समापती पर 199 रन बना लिये, 7 विक्टो के नुकसान पार, और आज के इस मुकाबले को जो है, वो राजस्थान रॉयल्स की टीम जो है, वो जीत हार चुकी है, अब चलते हैं, पॉइंस टेबल की परिस्तिया क्या नजर आ रही हैं, तो दोस्तों, ये 24 वे मुकाबले की समापती के बाद, पॉइंस टेबल के हालात कुछ इस तरीके से बन गए हैं, राजस्थान रॉयल्स टॉप पर बना हुआ है, अभी भी, पहला मुकाबला इस सीजन के अंदर हारा, और अब सारी टीम एसी हो गई हैं जिसने एक ना एक मुकाबला हारा हुआ है, तो आज राजस्थान अपना पहला मुकाबला हारा ही सीजन में, राजस्थान रॉयल्स के अलावा, अगर हम धेखेंगे तो राजस्थान अपने फिलाल 5 मुकाबलों में 4 जीता है, एक हारा है, और इनके पास 8 अंकों के साथ नमबा एक नमबर दो पे Kolkata Night Riders की टीम चार मुकाबलों में तीन जीत एक हार 1.5 का रंडूरेट 6 अंकों के साथ kolkata नमबा दो एक पे राजस्तान 5 मुकाबलों में 4 जीत एक हार 8 हंकों के साथ नमबर 3 पर लखनव Super Giants चार मुकाबलों में तीन जीत एक हार 0.7 का रन रेट 6 अंकों के साथ लखनाउ नम्बा तीन नम्बा चार पर चन्नाई सूपकिंग्स पांच मुकाबलों में तीन जीत दो हार 0.6 का रन रेट छे अंकों के साथ चन्नाई नम्बा चार नमब़ 5 पे Sunrisers हैदरबाद पांच मुकाबलों में 3 जीत 2 हार 0.3 का रनरेट 6 अंकों के साथ हैदरबाद नमब़ 5 नमब़ 6 पे गुजराट Titans आचुकी है साथ से जिनने छे मुकाबलों में 3 जीते हैं 3 हारे हैं माइना 0.6 का रनरेट छे अंकों के साथ गुजरात नंबर छे नंबर साथ पे पंजाब किंग्स पांच मुकाबलों में दो जीत तीन हार माइनस 0.19 का रन रेट नंबर आठ के उपर मुंबई इंडियन्स चार मुकाबलों में एक जीत तीन हार माइनस 0.7 का रन रेट दो अंकों के साथ मुंबई नमबर आठ नमबर नौ पे रोयल चलेंजर्स बिंगा लूरू पांच मुकाबलों में एक जीत चार हार दो अंकों के साथ बिंगा लूरू है नमबर नौ पार नमबर 10 पे है दिल्ली कापिटल्स पांच मुकाबलों में एक जीत चार हार माइनस 1.3 करन रेट और दो अंकों के साथ दिल्ली नमबर 10 तो ये हैं दोस्तों आपको टाटा IPL 2024 के पॉइंस टेबल के सूरतेहाल और आज का मुकाबला राजस्थान रॉयल्स हार गई है और गुजराट टाइटन्स ने इस मुकाबले को तीन विक्टो से जीत लिया है कहां सबने सोचा था कि राजस्थान रॉयल्स आज पांचवा मुकाबला जीतेगी लगभग लगभग राजस्थान जीती चुकी थी इस मुकाबले को लेकिन उनके मुँ में हाँ डाल के इस माच को जो वो जीत लिया है गुजराट टाइटन्स ने जीत जाएगी लेकिन अंद में दोस्तों यहाँ पर एकाद ओवर ने पूरी तरीके से माच का जो रुख था वो बदल के रख दिया तो अब है कल दो बड़े एक और बड़ा मुकाबला कल है आपको मुंबाई इंडियन्स वर्सिस रॉयल चैलिंजर्स बेंगालूरू के बीच मुंबाई के वांग खेड़े के मैदान पे मुकाबला तो दोस्तों कल के लिए तयार हो जाएए वीडियो को लाइक कर दीजिए चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब खाना पिना खाईए मज़े कीजिए नोटिफिकेशन का बटन दबाईए सब्सक्राइब करने के बाद मिलेंगे हम मुंबाई और बेंगलूरू के मुकाबले मे लेकिन अभी कहीं नीजाने का अभी स्कॉर्कार्ट के उपर एक नज़र डालने का आएए स्कॉर्कार्ट पर एक नज़र डाल ले ते विड्दिया आउटसाइद यॉफस्टम दायहाथ के राशिद खान को और राशिद खान बाकफूट पे खड़े रहे के गेंद को ये स्क्वेर कट करने में काम्याब हो गए गेंद बले के बीच ओ बीच टकराने के बाद दीब बैकवर्ड पॉइंट बाउंडरी के तराफ और ये पूरे चार रंस मिले हैं राशिद खान को राशिद खान ने इस मुकाबले को गुजराट टाइटन्स की टीम को तीन विक्टो से जीत दिला दी अंतिम गेंद के उपार स्क्वेर कट करके चौकाब मारा और राशिद खान के लिए आवेश खान की एक बहुत ही खराब गेंद यारकर डालने की कोशिस करनी चाहिए थी लेकिन उन्हें शॉर्ट गेंद डाली और वो भी आफस्टम के बाहर बल्लेबाज ने बहुत आराम से इस गेंद के उपार स्क्वेर कट करके चार्ट रंस बटोर लिये गुजराट टाइटन्स ने सीजन का अपना ये तीसरा मुकाबला जीत लिया है और इस तीसरे मुकाबले को जीत के गुजराट टाइटन्स की टीम 199 रन, 199 रनों के उपार 7 विक्टें, 200 वरों की समाफ्ती पार और आपको बताते चलें गुजराट टाइटन्स की सांदार जीत की हीरो आपको एक नहीं है, कई है इसमें शुबमन गिल भी हीरो है, इसमें राशित खान भी आज के मैच के अंदर हीरो है इसके अलावा आपको गेंद बाजी में याद होगा आप लोगों को क्या कमाल की गेंद बाजी की थी आपको गुजराट टाइटन्स की टीम की तरफ से राशित खान ने चार माँ ठारा रंदे के एक विकेट निकाला था उनकी गेंद बाजी भी आप नहीं भूल सकते हैं 1977 के टार्गेट को 199 बना दिया 20 ओवर में टाइटन्स ने आज साम को जब टास हुआ तो टास के उपापाजी मारी थी दोस्तों किसने राजस्थान रॉयल्स के सामने गुजराट टाइटन्स के कप्तान ने और उनका जो अंदाजा था कि बाद में चेस कर लेंगे हम 199 रंस वो अंदाजा बिल्कुल सही साबित हुआ और 199 रंस आपको इस टीम ने चेस कर लिये तो जब शुरुआत वी बल्लेबादी में आपको इस माच में राजस्थान रॉयल्स की तरफ से तो राजस्थान ने आपने पूरे 20 ओवरों में 196 रंस बनाए और 196 रंस की उपर आपको इस मुकाबले में तीन विक्टे भी गवाई राजस्थान रॉयल्स की टीम ने लेकिन उसके जवाब में 20 ओवर की अंतीम गेन पर दो रंस चाहिए थे और उस अंतीम गेन पर चौका मार के राशिद खान आज के हीरो बन गए और जितना भी स्पोटलाइट था दोस्तों वह आपको इन्होंने आज के इस मुकाबले के अंदर हासिल कर लिया तो आएए चलते हैं मैच के तरफ और देखते हैं दोनों ही टीमों का स्कोर कार्ड आखिरकार दोनों ही टीमों के स्कोर कार्ट के अंदा क्या कुछ कहानी रही राशित खान आज के इस मुकाबले में जब बल्लेबादी करने उतरी थी राजस्थान रॉयल्स की टीम तो राशित्तान रॉयल्स की तरफ से आज चुरुवात एक बबाप फिर बहुत खराब रही संजू सैम्सन ने आज पारी की लाज बचा लिए राजस्थान रॉयल्स के लिए और आज ओपनिंग करने उतरे थे राजस्थान रॉयल्स की तरह से यस्रस्वी जैसवाल और यश्रस्वी जैस्वाल के साथ आज के मैच में सलामी बल्लेबादी करने उतरे थे दाएं हाथ के जॉस दबॉस तो जॉस बटलर ने मुकाबले के अंदर केवल और केवल आपको 10 गेंदे खेली और 10 गेंदों के उपर आपको 8 बना कर अपनी विकेट गवा कर चलते बने जॉस बटलर के वो 8 रनों की पारी जन्होंने पिछले माच में सतक मारा था बहुत प्रेशर डाल गिया फिर आपको आए यश्रस्वी जैस्वाल यश्रस्वी जैस्वाल ने आपको इस मुकाबले में महज 19 गेंदे खेली और 19 गेंदों के उपर 24 रन्स बनाए ताबर तोर अंदाज में यश्रस्वी जैस्वाल ने आज इनका बल्ला चला लेकिन जादा देर नहीं चला 19 गेंदों के पड़ 24 रंस मार के आउट हो गए आपको यश्रस्वी जैस्वाल जैस्वाल के आउट होने के बाद बैटिंग करने उतरे नमबा 3 की पोजिशन पार दाए हाथ के संजू सामसन संजू सामसन ने आज कप्तानी पारी खेली और सामसन ने महज और महज आपको 38 गेंदों के उपर अरसाट रंस ठोक दिये जिसमें 7 चौके शामिल थे और 2 गगन चुम्बी छक्के भी शामिल थे जिसमें 178 का स्ट्राइक रेड था संजू सामसन का और संजू सामसन की ये नाबाज जो पारी थी 68 रनों की वो राजस्थान रॉयल्स को लगभग लगभग मैट जिता ही ले गई थी लेकिन अंत में गुजराट टाइटन्स ने अपने नर्फ को हूल्ड रखा और मैट जीत ले गई लेकिन सामसन के अलावे एक और खिलाडी की तारीफ करनी पड़ेगी पिछले साल ये खिलाडी आपको लोग कहते थे कि बोज बना हुआ है लेकिन रियान पराग इस साल दिखा रहे हैं कि क्यों इस खिलाडी को इस टीम ने इतना ज़ादा बैक अप किया रियान पराग 48 गेंदे, 76 रन, 3 चौके, 5 चके, 158 का स्ट्राइक रेट और जब आये थे बल्ले बाजी करने तब लगतार दो विक्टे गिर गई थी उसके बाद लेकिन इन्हों ने, सैमसन ने मिलके कमाल कर दिया अंत में शिम्रोन हेट मायर ने 5 गेंदों पे 13 रन बनाएं, 1 चौका और 1 चका मारा इस मैच में हेट मायर के, 5 गेंदों में 13 रनों के बाद, 7 रन मुफ्त में मिले, 7 के 7 वाइड के रूप में पॉल ओफ विकेट्स की बात कर लेते हैं आज के दिन तो पहली विकेट आपको इस मुकाबले के अंदर राजस्थान रोयल्स के टीम की गई थी 32 पर दूसरी विकेट आपको इस मैच में 42 पर जया बटलर की और तीसरी विकेट 172 पर आज गेंदबादी में आपको गुजराट टाइटन्स की तरफ से उमेश यादो, 4 ओबर 47 रन एक विकेट स्पेंसर जॉनसन 4 ओबर 37 रन कोई विकेट नहीं राशिद खान अपने 4 में 18 रन्दे के एक विकेट, नूर एमद 4 में 43 रन्दे के कोई विकेट नहीं मोहीत चर्मा 4 में 51 रन्दे के एक सफल था, राशिद खान का जो वह 4 ओबर का स्पेल था, वो असल माइनों में गुजराट टाइटन्स को जिता ले गया पावर प्ले में आज बनें, राशिस्थान की तरफ से केवल और केवल 43 रन्स, लेकिन 20 ओवर में 196 बनाने में कामयाब हो गए थी राशिस्थान रॉयल्स की टीम, और 197 का लक्षे आज के इस मुकाबले में गुजराट टाइटन्स के लिए सेट किया, जिसमें गुजराट की टीम जब बल्ले बादी करने इस माच में उतरी, तो टाइटन्स की शुरवात तो उतनी कुछ खास नहीं रही, क्योंकि जो आज सलामी बल्ले बादी करने उतरे इस मुकाबले में, 20 आज तुदर्शन, 39 गेंदों में 35 बनाए, 3 चौका और 1 चौका मार के अपनी विकेट गवा बैठे, 20 आज सुदर्शन के बाद बल्ले बादी करने उतरे दाय हाथ के, आपको शुबमन गिल, 40 गेंदों में 22 रंस बनाए, और आज इन्होंने कप्तानी पारी खेली, 6 चौके मारे, 2 चके मारे, बहुत अच्छी बल्ले बादी की, अंत में अपनी चलहांकी से और फिर अपनी विकेट भी गवा के चलते बने जनाब, इनके आउट होने के बाद बल्ले बादी में नमबर 4 की पोजिशन पे उतारा गया दाय हाथ के अभिनव मनोहर को, अभिनव मनोहर ने इस मुकाबले में आपको दो गेंदों के उपा एक रं की पारी के बाद अभिन चौके शामिल थे, विजय शंकर के बाद राहुल तेवतिया ने 11 गेंदों पे 22 रंस बनाएं, तीन चौके शामिल थे इस मुकाबले में, 200 का स्ट्राइक रेट, अंतीम गेंद से पहले राहुल तेवतिया आउट हो गए, राहुल तेवतिया के बाद शारू खान ने 8 गें तो एक छोटा सा मोमेंटम दिलाया था, लेकिन फिनिश किया इस मोमेंटम को राशित खान ने 11 गेंदे 24 रंस चार चौके, 218 का स्ट्राइक रेट, और अंतीम गेंद पे 2 रंस चाहिये थे, पोइंट बाउंडरी के तरफ चौका मार के राशित ने टीम को जिता दिया, दूसरी सततर पे गई, तीसरी उननासी पे गई, चौती एकसो, ग्यारा पे पांचवे एकसो, तैंतीस पे छटी एकसो, संतावन पे आठवी आपको सातवी एकसो, पंचानवे पे, फिर आपको गेंद बाद ही किये, अंदर बात करते हैं, तो कप्तान ने अपने मेन गेंद बाजो का ही इस्तमाल नहीं किया, ट्रेंट बोल्ट चार, दो ओवर के वल कर आए गए, पता नहीं क्यूं, आठ रन दिये कोई सफलता ने, अवेश खान चार ओवर अर्टालीस रन एक सफलता, केशव महराज, दो ओवर सोला रन और कोई सफलता नहीं, पहले माच में असफ रहे, रवी चंदरन अश्विन बहुत बड़ा सेट बैक रहा है, दोस्तो राजस्थान के लिए, चार ओवर चालीस रन कोई सफलता नहीं, यूजवेंद्र चहल, चार ओवर तिरालीस रन दो सफलता हैं, चहल की चतुराई भी आज माच नहीं जिता पाई, फिर आपको कु एक सो संतानवे रनों का पीछा करते हैं इस मुकाबले में, बीस दोबरों के समापती पर एक सो निनानवे रन्स बना लिये, साथ विक्टो के नुकसान पार, और आज के इस मुकाबले को जो है वो राजस्थान रॉयल्स की टीम जो है वो जीत हार चुकी है, अब चलते हैं पॉइंस टेबल की तरफ और देखते हैं पॉइंस टेबल की परिस्तिया क्या नजर आ रही हैं, तो दोस्तों ये 24 वे मुकाबले की समापती के बाद पॉइंस टेबल के हालात कुछ इस तरीके से बन गए हैं, राजस्थान रॉयल्स टॉप पर बना हुआ है अभी भी, पह पर राजस्तान अपने फिलाल 5 मुकाबलों में 4 जीता है, एक हारा है और इनके पास 8 अंकों के साथ नमबर 1 नमबर 2 पर कोलकता नाइट राइडर्स की टीम, 4 मुकाबलों में 3 जीत एक हार, 1.5 कर अंकों के साथ कोलकता नमबर 2 एक पे राजस्तान पाँच मुकाबलों में चार जीत एक हार आठ अंकों के साथ नमबर तीन पर लखनव सूपर जायंट्स चार मुकाबलों में तीन जीत एक हार 0.7 का रणरेट छे अंकों के साथ लखनव नमबर तीन नमबर चार पर चन्नाई सूपर किंग्स पांच मुकाबल में तीन जीत दोहार 0.6 का रन रेट छे अंकों के साथ चन्नाई नमबर चार नमबर पांच पे सन्राइजर्स हैदरबाद पांच मुकाबल में तीन जीत दोहार 0.3 का रन रेट छे अंकों के साथ हैदरबाद नमबर पांच नमभर 6 पे गुजराट Titans आ चुकी है साथ से जिन्ने हने छे मुकाबल में 3 जीते हैं 3 हारे हैं माइना 0.6 का रन रेट 6 अंकों के साथ गुजराट नमभर 6 नमभर 7 पे पंजाब Kings 5 मुकाबल में 2 जीत 3 हार माइना 0.19 का रन रेट नमबा आठ के उपर मुंबाई इंडियन्स चार मुकाबलों में एक जीत तीन हार माइनस 0.7 का रन रेट दो अंकों के साथ मुंबाई नमबा आठ नमबा नौ पे रोयल चलेंजर्स बिंगा लूरू पांच मुकाबलों में एक जीत चार हार दो अंकों के साथ बेंगालूरू है नमबर नौ पार नमबर दस पे है दिल्ली कापिटल्स पाँच मुकाबलों में एक जीत, चार हार माइनस वन पॉइंट त्री करन रेट और दो अंकों के साथ दिल्ली नमबर दस तो यह हैं दोस्तों आपको टाटा IPL 2024 के पॉइंस टेबल के सूरतेहाल और आज का मुकाबला राजस्थान रॉयल्स हार गई है और गुज्राट टाइटन्स ने इस मुकाबले को तीन विक्टो से जीत लिया है तहां सबने सोचा था कि राजस्थान रॉयल्स आज पांचवा मुकाबला जीतेगी लगभग लगभग राजस्थान जीती चुकीती इस मुकाबले को लेकिन उनके मुँ में हाँ डाल के इस माच को जो जीत लिया है गुज्राट टाइटन्स ने क्योंकि 18-19 उवर तक तो लगी रहा था कि राजस्थान जीत जाएगी लेकिन अंद में दोस्तों यहाँ पर एकाद उवर ने पूरी तरीके से माच का जो रुख था वो बदल के रख दिया तो अब है कल दो बड़े एक और बड़ा मुकाबला कल है आपको मुंबाई इंडियन्स वर्सिस रॉयल चैलेंजर्स बेंगालूरू के बीच मुंबाई के वांग खेड़े के मैदान पे मुकाबला तो दोस्तों कल के लिए तयार हो जाएए वीडियो को लाइक कर दीजिए चैनल को कर दीजे सब्सक्राइब खाना पीना खाईए मज़े कीजिए नोटिफिकेशन का बटन दबाईए सब्सक्राइब करने के बाद मिलेंगे हम मुंबाई और बैंगलूरू के मुकाबले में लेकिन अभी कहीं नी जाने का अभी स्कोर कार्ट के उपर एक नज़र डा थे थोड़ी सी शॉट डाली विट दिया आउटसाइद यॉफ स्टम दायहाथ के राशिद खान को और राशिद खान बैक्फुट पे खड़े रहे के गेन को ये स्क्वेर कट करने में कामियाब हो गए गेन बल्ले के बीच ओ बीच टकराने के बाद डीब बैक्वर्ट उपार स्क्वेर कट करके चौका मारा और राशिद खान के लिए आवेश खान की एक बहुत ही खराब गेन यॉर कर डालने की कोशिस करनी चाहिए थी लेकिन उन्हें शॉट गेन डाली और वो भी आफस्टम के बाहर बल्ले बाद ने बहुत आराम से इस गेन के उपार स्क् 109 रनो के उपार साथ विक्टें बीज सोवरों की समाफ्ति पार और आपको बताते चलें गुजराद टाइटंस की सांदार जीत की हीरो आपको एक नहीं है कई हैं इसमें शुबमन गिल भी हीरो हैं इसमें राशित खान भी आज़के मैच के अंदर हीरो हैं इसके अलावा आपको गेंद बाजी में याद होगा आप लोगों को क्या कमाल की गेंद बाजी की थी आपको गुज्राट टाइटन्स की टीम की तरफ से राशित खान ने चार मां ठारा रंदे के एक विकेट निकाला था उनकी गेंद बाजी भी आप नहीं भूल सकते हैं 197 के टारगेट को 199 बना दिया 20 ओवर में टाइटन्स ने आज साम को जब टॉस हुआ तो टॉस के उपापाजी मारी थी दोस्तों किसने राजस्थान रोयल्स के सामने गुज्राट टाइटन्स के कप्तान ने और उनका जो अंदाजा था कि बाद में चेस कर लेंगे हम 199 रंस व राजस्थान ने अपने पूरे 20 ओवर में 196 रंस बनाए और 196 रंस के उपर आपको इस मुकाबले में तीन विक्टे भी गवाई राजस्थान रोयल्स की टीम ने लेकिन उसके जवाब में 20 ओवर की अंतीम गेन पर दो रंस चाहिए थे और उस अंतीम गेन पर चौका मार के राशित खान आज के हीरो बन गए और जितना पी स्पोटलाइट था दोस्तों वह आपको इन्होंने आज के इस मुकाबले के अंदर हासिल कर लिया तो आएए चलते हैं मैच की तरफ और देखते हैं दोनों ही टीमों का स्कोरकार्ड के अंदर क्या कुछ कहानी रही राशित आजके इस मुकाबले में जब बल्लेबादी करने उत्री थी रاجस्थान रोयल्स की टीम तो राजस्थान रोयल्स की तरफ से आज शुरुआत एक बाफ फिर बहुत खराब रही संजू सैमसन ने आज पारी की लाज बचा ली राजस्थान रोयल्स के लिए और आज ओपनिंग करने उतरे थे राजस्थान रोयल्स की तरफ से यश्रस्वी जैसवाल और यश्रस्वी जैसवाल के साथ आज के मैच में सलामी बल्ले बादी करने उतरे थे दाएं हाथ के जौस दबॉस तो जॉस बटलर ने मुकाबले के अंदर केवल और केवल आपको 10 गेंदे खेली और 10 गेंदों के उपर आपको 8 बना कर अपनी विकेट गवा कर चलते बने जॉस बटलर के वो 8 रनों की पारी जिन्होंने पिछले माच में सतक मारा था बहुत प्रेशर डाल गया फिर आपको आए यशस्वी जैस्वाल यशस्वी जैस्वाल ने आपको इस मुकाबले में महज 19 गेंदे खेली और 19 गेंदों के उपर 24 रन्स बनाए ताबर तोर अंदाज में यशस्वी जैस्वाल ने आज इनका बल्ला चला लेकिन जादा देर नहीं चला 19 गेंदों के उपर 24 रन्स मारक आउट हो गया आपको यशस्वी जैस्वाल जैस्वाल के आउट होने के बाद बैटिंग करने उत्रे नमबा 3 की पॉजिशन पार दाएँ हाथ के संजू साम्सन संजू साम्सन ने आज कप्तानी पारी खेली और साम्सन ने महज और महज आप को 38 गेंदों के उपर 68 रन्स ठोक दिये जिसमें 7 चौके शामिल थे और 2 गगन चुम्बी छक्के भी शामिल थे जिसमें 178 का स्ट्राइक रेड़ था संजू सामसन का और संजू सामसन की ये नाबाज जो पारी थी 68 रनों की वो राजस्थान रोयल्स को लगभग लगभग मैट जिता ही ले गई थी लेकिन अंत में गुजराट ताइटन्स ने अपने नर्फस को होल्ड रखा और मैट जीत ले गई लेकिन सामसन के अलावा एक और खिलाडी की तारीफ करनी पड़ेगी पिछले साल ये खिलाडी आपको लोग कहते थे कि बोज बना हुआ है लेकिन रियान पराग इस साल दिखा रहे हैं कि क्यों इस खिलाडी को इस टीम ने इतना ज़्यादा बैक अप किया रियान पराग 48 गेंदे 76 रन 3 चौके 5 चके 158 का स्ट्राइक रेट और जब आये थे बाजी करने तब लगातार दो विक्टे गिर गई थी उसके बाद लेकिन इनों ने सैमसन ने मिल के कमाल कर दिया अंत में शिम्रोन हेट मायर ने 5 गेंदों पे 13 रन बनाए 1 चौका और 1 चका मारा इस मैच में हेट मायर के 5 गेंदों में 13 रनों के बाद 7 रन मुफ्त में मिले 7 के 7 वाइड के रूप में पॉल ओफ विकेट्स की बात कर लेते हैं आज के दिन पहली विकेट आपको इस मुकाबले के अंदर राजस्थान रोयल्स के टीम की गई थी 32 पर दूसरी विकेट आपको इस मैच में 42 पर जय बटलर की और तीसरी विकेट 172 पर आज गेंदबादी में आपको गुजराट टाइटन्स की तरफ से उमेश यादो 4 ओबर 47 रन एक विकेट स्पेंसर जॉनसन 4 ओबर 37 रन कोई विकेट नहीं राशिद खान अपने 4 में 18 रन्दे के एक विकेट नूर एमद 4 में 43 रन्दे के कोई विकेट नहीं मोहीद चर्मा 4 में 51 रन्दे के एक सफल था राशिद खान का जो वह 4 ओबर का स्पेल था वो असल माइनों में गुजराट टाइटन्स को जिता ले गया पावर प्ले में आज बने राशिस्थान की तरफ से केवल और केवल 43 रन्स लेकिन 20 ओवर में 196 बनाने में कामयाब हो गए थी राशिस्थान रोयल्स की टीम और 1977 का लक्षे आज के इस मुकाबले में गुजराट टाइटन्स के लिए सेट किया जिसमें गुजराट टाइटन्स की टीम जब बल्ले बादी करने इस मैच में उतरी तो टाइटन्स की शिरुवात तो उतनी कुछ खास नहीं रही क्योंकि जो आज सलामी बल्ले बादी करने उतरे इस मुकाबले में 20 साइस तुदर्शन 39 गेंदों में 35 बनाए तीन चौका और एक छक्का मार के अपनी विकेट गवा बैठे 20 साइस सुदर्शन के बाद बल्ले बादी करने उतरे दाय हाथ के आपको शुबमंगिल 44 गेंदों में 22 रंस बनाए और आज इन्होंने कप्तानी पारी खेली छे चौके मारे दो छके मारे बहुत अची बल्ले बादी की अंत में अपनी चलहांकी से युजुवेंद्र चहल ने इनको चलता कर दिया फिर आपको मैत्यू वेड आए जो की सीजन का अपना पहला ही मुकाबला खेल रहे थे और मैत्यू वेड ने आपको इस मुकाबले में कुछ खास किया नहीं छे गेंदे खेली चार रंस बनाएं और फिर अपनी विकेट भी गवा के चलते बने जनाब इनके आउट होने के बाद बल्ले बादी में नमबर चार की पोजिशन पे उतारा गया दाएं हाथ के अभिनाव मनोहर को अभिनाव मनोहर ने इस मुकाबले में आपको दो गेंदो के उपा एक रं की पारी के बाद अभिनाव मनोहर की पारी जो है वो समाफ्त हो गई अभिनाव मनोहर की पारी के बाद बल्ले बादी करने उत्रे दाएं हाथ के विजय शंकर चामिल थे इस मुकाबले में 200 का स्ट्राइक रेट अंतीम गेंद से पहले राहुल तेवतिया आउट हो गए राहुल तेवतिया के बाद शारू खान ने आठ गेंदों में 24 रंज बनाएं माफ किजिए गया 14 रंज बनाएं एक चौका और एक चौका शारू खान ने मारा फिरवात इन्हों ने ही किया आपको जब मैच में पीछे चल रहे थे तो शारू खान ने चौका चौका मारके टीम को कमबाक कराया था वो एक छोटा सा मोमेंटम दिलाया था लेकिन फिनिश कि इस मोमेंटम को राशित खान ने 11 गेंदे 24 रंज चार चौके 218 का स्ट्राइक रेट और अंतीम गेंद पे दो रंज चाहिए थे पॉइंट बाउंडरी के तरफ चौका मारके राशित ने टीम को जिता दिया नूर एमद नौट आउट रहे सून्य पे 11 रन मुफ्त में मिल 33 पे 6 एक सो 57 पे 8 वी आपको 7 एक सो 95 पे है फिर आपको गेंद बाद ही किये अंदर बात करते हैं तो कप्तान ने अपने में गेंद बादो का ही इस्तमाल नहीं किया ट्रेंट बोल्ट चार दो ओवर केवल कराए गए पता नहीं क्यूँ आठ रन दिये कोई सफलता ने ट्र सेट बैक रहा है दोस्तों राजस्थान के लिए 4 ओवर 40 रन कोई सफलता नहीं यूजवेंद्र चहल 4 ओवर 43 रन दो सफलता हैं और चहल की चतुराई भी आज माच नहीं जिता पाई फिर आपको कुलदीप सेन क्या गेंद बादी की भाई साहब इन्होंने 4 ओवर 41 रन और पीछा करते हैं इस मुकाबले में 20 ओवरों के समापती पर 199 रन बना लिये 7 विक्टो के नुकसान पार और आज के इस मुकाबले को जो है वो राजस्थान रॉयल्स की टीम जो है वो जीत हार चुकी है अब चलते हैं पॉइंस टेबल की तरफ और देखते हैं पॉइंस हुआ है अभी भी पहला मुकाबला इस सीजन के अंदर हारा और अब सारी टीमें ऐसी हो गई हैं जिसने एक न एक मुकाबला हारा हुआ है तो आज राजस्थान अपना पहला मुकाबला हारा इस सीजन में राजस्थान रॉयल्स के अलावा अगर हम देखेंगे तो राजस् 5 का run rate, 6 अमको के साथ कोलकतान, नमब दो, 1 पर राजस्तान, 5 मुकाजलों में 4 जीत, 1 हार, 8 अको के साथ, नमब तीन पर लखनव, सूपा जायंट's, 4 मुकाजलों में 3 जीत, 1 हार, 0.7 का run rate, 6 अमको के साथ, लखनव, नमब तीन. नमब चार पर चन्नाई सूपकिंग्स पांच मुकाबलों में तीन जीत दोहार 0.6 का रणरेट छे अंकों के साथ चन्नाई नमब चार नमब पांच पर सन्राइजर्स हैदरबाद पांच मुकाबलों में तीन जीत दोहार 0.3 का रणरेट 6 अंकों के साथ घदरबाद 5 नंबर 6 पे गुझराट टाइटन्स आ चुकी है 7 से जिनने 6 मुकाबल में 3 जीते हैं तीन हारे हैं माइनस 0.6 का रन रेट 6 अंकों के साथ गुझराट नंबर 6 नंबर 7 पे पंजाब किंग्स 5 मुकाबल में 2 जीत तीन हार, माइनस 0.19 का रन रेट, नंबा आठ के उपर मुंबाई इंडियन्स, चार मुकाबलों में एक जीत, तीन हार, माइनस 0.7 का रन रेट, दो अंको के साथ मुंबाई नंबा आठ, नंबा नौ पे रॉयल चलेंजर्स बिंगा लुरू, पांच मुकाबलों में एक जीत चार हार दो अंकों के साथ बेंगालूरू है नमबर 9 पार नमबर 10 पे है दिल्ली कापिटल्स पांच मुकाबलों में एक जीत चार हार माइनस 1.3 करन रेट और दो अंकों के साथ दिल्ली नमबर 10 तो ये हैं दोस्तों आपको टाटा IPL 2024 के पॉइंट स्टेबल के सूरतेहाल और आज का मुकाबला राजस्थान रॉयल्स हार गई है और गुजराट टाइटन्स ने इस मुकाबले को तीन विक्टो से जीत लिया है कहां सबने सोचा था कि राजस्थान रॉयल्स आज पांचवा मुकाबला जीतेगी लगभग लगभग राजस्थान जीती चुकी थी इस मुकाबले को लेकिन उनके मुँ में हाँड डालके इस माच को जो जीत लिया है गुजराट टाइटन्स ने जीत जाएगी लेकिन अंद में दोस्तों यहाँ पर एकाद ओवर ने पूरी तरीके से माच का जो रुख था वो बदल के रख दिया तो अब है कल दो बड़े एक और बड़ा मुकाबला कल है आपको मुंबाई इंडियन्स वर्सिस रॉयल चैलिंजर्स बेंगालूरू के बीच मुंबाई के वांग खेड़े के मैदान पे मुकाबला तो दोस्तो कल के लिए तयार हो जाएए वीडियो को लाइक कर दीजिए चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब खाना पिना खाईए मज़े कीजिए नोटिफिकेशन का बटन दबाईए सब्सक्राइब करने के बाद मिलेंगे हम मुंबाई और बेंगलूरू के मुकाबले में लेकिन अभी कहीं नहीं जाने का अभी स्कोर कार्ट के उपर एक नज़र डालने का आएए स्कोर कार्ट पे एक नज़र डाल लेते हैं और राशिद खान ने ये चौका मार का टीम को जिता दिया है अंतिम गेन थी आविश खान के स्पेल की पारी की अंतिम गेन थी सामने स् स्क्वेर कट करने में काम्याब हो गए, गेंद बल्ले के बीच ओ बीच टकराने के बाद, दीब बाकवर्ड पॉइंट बाउंडरी के तराफ, और ये पूरे चार रंस मिले हैं राशिद खान को, राशिद खान ने इस मुकाबले को, गुजराट टाइटन्स की टीम को तीन व वो भी आफस्टम के बाहर, बल्ले बाद ने बहुत अराम से इस गेंद के उपर स्क्वेर कट करके चार रंस बटोर लिये, गुजराट टाइटन्स ने सीजन का अपना ये तीसरा मुकाबला जीत लिया है, और इस तीसरे मुकाबले को जीत के, गुजराट टाइटन्स की ट हैं, इसमें शुबन गिल भी हीरो हैं, इसमें राशित खान भी आज के मैच के अंदर हीरो हैं, इसके अलावा आपको गेंद बादी में याद होगा आप लोगों को क्या कमाल की गेंद बादी की थी, आपको गुजराट टाइटन्स की टीम की तरफ से राशित खान ने चार पाजी मारी थी दोस्तों किसने राजस्थान रोयल्स के सामने गुजराट टाइटन्स के कप्तान ने और उनका जो अंदाजा था कि बाद में चेस कर लेंगे हम 199 रंस वो अंदाजा बिल्कुल सही सावित हुआ और 199 रन आपको इस टीम ने चेस कर लिये तो जब शुरुवात इसमाच में राजस्थान रोयल्स की तरव से तो राजस्थान ने अपने पूरे 20 OVR में 196 रंस बनाए और 196 रंस के उपर आपको इस मुकाबले में तीन विक टेबी गवाई राजस्थान रोयल्स की टीम ने लेकिन उसके जवाब में 20 वे उवर की अंतीम गेंडें पर दो के हीरो बन गये और जितना भी स्पोर्ट लाइट था Dौस्तों वह आपको इन्होंने आज के इस मुकाबले के अंदर हासिल कर लिया तो आएँ चलते हैं मैच की तरफ और देखते हैं दोनों ही टीमों का स्कोर कार्ड आखिरकार दोनों ही टीमों के स्कोर कार्ड के अंदर क्या कुछ कहानी रही राशित खान आज के इस मुकाबले में जब बल्लेबादी करने उतरी थी राजस्थान रॉयल्स की टीम तो राजस्थान रॉयल्स की तरफ से आज शुरुआत एक बाव फिर बहुत खराब रही संजू सैमसन ने आज पारी की लाज बचा ली राजस्थान रॉयल्स के लिए और आज ओपनिंग करने उतरे थे राजस्थान रॉयल्स की तरफ से यश्रस्वी जैस्वाल और यशस्वी जैस्वाल के साथ आज के मैच में सलामी बल्लेबादी करने उतरे थे दाएं हाथ के जॉस दबॉस जॉस बटलर ने मुकाबले के अंदर केवल और केवल आपको 10 गेंदे खेली और 10 गेंदों के उपर आपको 8 बना कर अपनी विकेट गवा कर चलते बने जॉस बटलर के वो 8 रनों की पारी जिन्होंने पिछले माच में सतक मारा था बहुत प्रेशर डाल गिया फिर आपको आए यशस्वी जैस्वाल यशस्वी जैस्वाल ने आपको इस मुकाबले में महज 19 गेंदे खेली और 19 गेंदों के उपर 24 रन्स बनाए ताबर तोर अंदाज में यशस्वी जैस्वाल ने आज इनका बल्ला चला लेकिन जादा देर नहीं चला 19 गेंदों के पर 24 रन्स मार के आउट हो गए आपको यशस्वी जैस्वाल जैस्वाल के आउट होने के बाद बैटिंग करने उतरे नमबा 3 की पोजिशन पार दाए हाथ के संजू सामसन संजू सामसन ने आज कप्तानी पारी खेली और सामसन ने महज और महज आपको 38 गेंदों के उपर अरसट रन्स ठोक दिये जिसमें 7 चौके शामिल थे और 2 गगन चुम्बी छक्के भी शामिल थे जिसमें 178 का स्ट्राइक रेड था संजू सामसन का और संजू सामसन की ये नाबाज जो पारी थी 68 रनो की वो राजस्थान रोयल्स को लगभग लगभग मैच जिता ही ले गई थी लेकिन अंत में गुजराट टाइटन्स ने अपने नर्फ को हूल्ड रखा और मैच जीत ले गई लेकिन सामसन के अलावे एक और खिलाडी की तारीफ करनी पड़ेगी पिछले साल ये खिलाडी आपको लोग कहते थे कि बोज बना हुआ है लेकिन रियान पराग इस साल दिखा रहे हैं कि क्यों इस खिलाडी को इस टीम ने इतना ज़ादा बैक अप किया रियान पराग 48 गेंदे 76 रन 3 चौके 5 चके 158 का स्ट्राइक रेट और जब आये थे बल्ले बाजी करने तब लगतार दो विक्टे गिर गई थी उसके बाद लेकिन इनों ने सामसन ने मिल के कमाल कर दिया अंत में शिम्रोन हेट मायर ने 5 गेंदों पे 13 रन बनाए एक चौका और एक चका मारा इस मैच में हेट मायर के 5 गेंदों में 13 रनों के बाद 7 रन मुफ्त में मिले 7 के 7 वाइड के रूप में पॉल ओफ विकेट्स की बात कर लेते हैं आज के दिन पहली विकेट आपको इस मुकाबले के अंदर राजस्थान रोयल्स के टीम की गई थी 32 पर दूसरी विकेट आपको इस मैच में 42 पर जया बटलर की और तीसरी विकेट 172 पर आज गेंदबादी में आपको गुजराट टाइटन्स की तरफ से उमेश यादो चार ओबर 47 रन एक विकेट स्पेंसर जॉनसन चार ओबर 37 रन कोई विकेट नहीं राशिद खान अपने चार में 18 रन दे के एक विकेट नूर एमद चार में 43 रन दे के कोई विकेट नहीं मोहीत चर्मा चार में 51 रंदी के एक सफल था राशित खान का जो वह चार ओवरो का स्पिल था वो असल माइनों में गुज्रा टाइटन्स को जिता ले गया पावर प्ले में आज बने राजस्थान की तरफ से केवल और केवल 43 रंस लेकिन 20 ओवर में 196 बनाने में कामयाब हो गए थी राजस्थान रॉयल्स की टीम और 197 का लक्षे आज के इस मुकाबले में गुज्रा टाइटन्स के लिए सेट किया जिसमें गुज्रा टाइटन्स की टीम जब बल्ले बादी करने इस मैच में उतरी तो टाइटन्स की शुरुआत तो उतनी कुछ खास नहीं रही क्योंकि जो आज सलामी बल्ले बादी करने उतरे इस मुकाबले में 20 साइस तुदर्शन 39 गेंदों में 35 बनाए 3 चौका और 1 चौका मार के अपनी विकेट गवा बैठे 20 साइस तुदर्शन के बाद बल्ले बादी करने उतरे दाय हाथ के आपको शुबमंगिल चवाली इस गेंदों में 72 रंज बनाए और आज इन्होंने कप्तानी पारी खेली 6 चौके मारे 2 चके मारे बहुत अच्छी बल्ले बादी की अंत में अपनी चलहांकी से युजुवेंद्र चहल ने इनको चलता कर दिया फिर आपको मैथ्यू वेड आए जो की सीजन का अपना पहला ही मुकाबला खेल रहे थे और मैथ्यू वेड ने आपको इस मुकाबले में कुछ खास किया नहीं छे गेंदे खेली चार रंस बनाएं और फिर अपनी विकेट भी गवा के चलते बने जनाब इनके आउट होने के बाद बल्ले बादी में नमबर चार की पोजिशन पे उतारा गया दाएंहाथ के अभिनाव मनोहर को अभिनाव मनोहर ने इस मुकाबले में आपको दो गेंदो के उपा एक रं की पारी खेली और दो गेंदो के उपा एक रं की पारी के बाद अभिनाव मनोहर की पारी जो है वो समाफ्त हो गई अब इन्हों मनोहर की पारी के बाद बल्लेबादी करने उत्रे दाएं हाथ के विजय शंकर और विजय शंकर ने आपको आज 10 गेंदों पे 16 रन बनाए जिसमें 3-4 शामिल थे विजय शंकर के बाद राहुल तेवतिया ने 11 गेंदों पे 22 रन्स बनाए माफ किजिए गया 14 रन्स बनाएं एक चौका और एक चौका शारू खान ने मारा फिरवात इन्हों ने ही किया आपको जब मैच में पीछे चल रहे थे तो शारू खान ने चौका चौका मार के टीम को कमबाक करा था वो एक छोटा सा मोमेंटम दिलाया था लेकिन फिनिश किया इस मोमेंटम को राशिद खान ने 11 गेंदे 24 रन 4 चौके 218 का स्ट्राइक रेट और अन्तीम गेंद पे दो रन चाहिए थे पॉइंट बाउंडरी के तरफ चौका मार के राशिद ने टीम को जिता दिया नूर एमद नौट आउट रहे सून्य पे 11 रनमुफ्त में मिले 7 वाइट एक नो बॉल और 3 लगबाई के रूप में आज फॉल आउ विकेट्स पहली विकेट्स आपको इस मुकाबले के अंदर गुजरा टाइटन्स की 64 पे गई दूसरी 77 पे गई, तीसरी 89 पे गई, चौती 111 पे पांचवे एक सो, 33 पे चटी एक सो, 57 पे आठवी आपको साथवी एक सो पंचानवे पे पिर आपको गेनबादी किये अंदर बात करते हैं तो कप्तान ने अपने में गेनबादों का ही इस्तमाल नहीं किया ट्रेंट बोल्ट चार, दो ओवर के वल कराए गए, पता नहीं क्यों, आठ रन दिये कोई सफलता नहीं ट्रेंट बोल्ट ने, अवेश खान 4 ओवर 48 रन एक सफलता, केशव महराज 2 ओवर 16 रन और कोई सफलता नहीं, पहले माच में असफल रहे रवी चंदरन अश्विन बहुत बड़ा सेट बैक रहा है दोस्तों, राजस्थान के लिए 4 ओवर 40 रन कोई सफलता नहीं, युजवेंद्र चहल, 4 ओवर 43 रन दो सफलता हैं, चहल की चतुराई भी आज माच नहीं जिता पाई, फिर आपको कुलदीप सेन, क्या गेंदबा पाजी की भाई साब, इन्होंने 4 ओवर 41 रन और 3 सफलता हैं, कमाल कर दिया, कुलदीप सेन ने, पावर प्ले में आज 44 रन बनें, और इस तरीके से, राजस्थान रॉयल्स के टीम ने, 197 रनों का पीछा करते हैं, इस मुकाबले में, 20 दोबरों के इस्तमापती पर 199 रन बन पॉइंस टेबल की तरफ और देखते हैं, पॉइंस टेबल की परिस्तिया क्या नजर आ रही हैं, तो दोस्तों, ये 24 वे मुकाबले की समापती के बाद, पॉइंस टेबल के हालात कुछ इस तरीके से बन गए हैं, राजस्थान रॉयल्स टॉप पर बना हुआ है अभी भी, पहला मुकाबला इस सीजन के अंदर हारा, और अब सारी टीमें ऐसी हो गई हैं, जिसने एक न एक मुकाबला हारा हुआ है, तो आज राजस्थान अपना पहला मुकाबला हारा इस सीजन में, राजस्थान रॉयल्स के अलावा अगर हम देखेंगे, तो राजस्थान अपने पिलाल पांच मुकाबलों में चार जीता है एक हरा है और इनके पास आठ हंकों के साथ नंबर एक No. 2 पे Kolkata Knight Riders के टीम 4 मुकाब्लों में 3 जीत एक हार 1.5 का रण रेट 6 अउकों के साथ Kolkata No. 2 1 पे Rajasthan 5 मुकाब्लों में 4 जीत एक हार 8 अंकों के साथ No. 3 पर Lachna受 Super Giants 4 मुकाब्लों में 3 जीत एक हार 0.7 का रण रेट 6 अंकों के साथ Lachna受 No. 3 नमब चार पर चन्नाई सूपकिंग्स पांच मुकाबल में तीन जीत दोहार 0.6 का रन रेट छे अंकों के साथ चन्नाई नमब चार नमब़ 5 पे सनराइजर हैधरबाद 5 मुकाबलों में 3 जीत, 2 हार 0.3 का रंड़ेट 6 अंकों के साथ हैधरबाद नमब़ 5 नमब़ 6 पे गुजराट टाइटन्स आचुकिए रहे हैं जिन्होंने 6 मुकाबलों में 3 जीते हैं 3 हारे हैं MINUS 0.6 का रंड़ेट छे अंकों के साथ गुजरात नंबर छे नंबर साथ पे पंजाब किंग्स पांच मुकाबलों में दो जीत तीन हार माइनस 0.19 का रन रेट नंबर आठ के उपर मुंबई इंडियन्स चार मुकाबलों में एक जीत तीन हार माइनस 0.7 का रन रेट दो अंकों के साथ मुंबई नमबर आठ नमबर नौ पर रोयल चलेंजर्स बिंगा लूरू पांच मुकाबलों में एक जीत चार हार दो अंकों के साथ बिंगा लूरू है नमबर नौ पार नमबर 10 पे है दिल्ली कापिटल्स पांच मुकाबलों में एक जीत चार हार माइनस 1.3 करन रेट और दो अंकों के साथ दिल्ली नमबर 10 तो ये हैं दोस्तों आपको टाटा IPL 2024 के पॉइंस टेबल के सूरतेहाल और आज का मुकाबला राजस्थान रॉयल्स हार गई है और गुजराट टाइटन्स ने इस मुकाबले को तीन विक्टो से जीत लिया है कहां सबने सोचा था कि राजस्थान रॉयल्स आज पांचवा मुकाबला जीतेगी लगभग लगभग राजस्थान जीती चुकी थी इस मुकाबले को लेकिन उनके मुँ में हाँ डाल के इस माच को जो वो जीत लिया है गुजराट टाइटन्स ने क्योंकि अठारवे उननीस वे उवर तक तो लगी रहा था कि राजस्थान जीत जाएगी लेकिन अंद में दोस्तों यहाँ पर एकाद उवर ने पूरी तरीके से माच का जो रुख था वो बदल के रख दिया तो अब है कल दो बड़े एक और बड़ा मुकाबला कल है आपको मुंबाई इंडियन्स वर्सिस रॉयल चैलेंजर्स बेंगालूरू के बीच मुंबाई के वांग खेड़े के मैदान पे मुकाबला तो दोस्तों कल के लिए तयार हो जाएए वीडियो को लाइक कर दीजिए चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब खाना पीना खाईए मज़े कीजिए नोटिफिकेशन का बटन दबाईए सब्सक्राइब करने के बाद मिलेंगे हम मुंबाई और बेंगलूरू के मुकाबले में लेकिन अभी कहीं नी जाने का अभी स्कोर कार्ट के उपर एक नज़र डालने का दी आफस्टम दायहात के राशिद खान को और राशिद खान बाकफूट पे खड़े रहे के गेन को ये स्क्वेर कट करने में काम्याब हो गए गेन बले के बीच ओ बीच टकराने के बाद डी बैकवर्ड पॉइंट बाउंडरी के तराफ और ये पूरे चार रंस मिले हैं राशिद खान को राशिद खान ने इस मुकाबले को गुजराट टाइटन्स की टीम को तीन विक्टो से जीत दिला दी अंतिम गेन के उपार स्क अश्टम के बाहर बले बाद ने बहुत अराम से इस गेन के उपार स्क्वेर कट करके चार रंस बटोर लिये गुजराट टाइटन्स ने सीजन का अपना ये तीसरा मुकाबला जीत लिया है और इस तीसरे मुकाबले को जीत के गुजराट टाइटन्स की टीम एक 20 सोफरों की समाफ्ती पार और आपको बताते चलें गुजराट टाइटन्स की सांदार जीत की हीरो आपको एक नहीं है कई हैं इसमें शुब्मन गिल भी हीरो हैं इसमें राशित खान भी आज के मैच के अंदर हीरो हैं इसके अलावा आपको गेंद बादी में याद होगा आप लोगों को क्या कमाल की गेनबादी की थी आपको गुजराट टाइटन्स की टीम की तरफ से राशिद खान ने चार मां ठारा रंदे के एक विकेट निकाला था उनकी गेनबादी भी आप नहीं भूल सकते हैं 197 के टारगेट को 199 बना दिया 20 ओवर में टाइटन्स ने आज साम को जब टॉस हुआ तो टॉस के उपापाजी मारी थी दोस्तों किसने राजस्थान रोयल्स के सामने गुजराट टाइटन्स के कप्तान ने और उनका जो अंदाजा था कि बाद में चेस कर लेंगे हम 199 रंस वो तो राजस्थान ने आपने पूरे 20 ओवर में 196 रंस बनाए और 196 रंस के उपर आपको इस मुकाबले में तीन विक्टे भी गवाई राजस्थान रोयल्स की टीम ने लेकिन उसके जवाब में 20 ओवर की अंतीम गेन पर दो रंस चाहिए थे और उस अंतीम गेन पर चौका मार के राशिद खान आज के हीरो बन गए और जितना भी स्पोटलाइट था दोस्तों वह आपको इन्होंने आज के इस मुकाबले के अंदर हासिल कर लिया तो आएए चलते हैं मैच के तरफ और देखते हैं दोनों ही टीमों का स्कोर कार्ड आखिरकार दोनों ही टीमों के स्कोर कार्ड के अंदर क्या कुछ कहानी रही राशिद खान आज के इस मुकाबले में जब बल्लेबादी करने उतरी थी राजस्थान रॉयल्स की टीम तो राजस्थान रॉयल्स की तरफ से आज शुरुआत एक बाद फिर बहुत खराब रही संजू सैमसन ने आज पारी की लाज बचाली राजस्थान रॉयल्स के लिए और आज ओपनिंग करने उतरे थे राजस्थान रॉयल्स की तरफ से यश्रस्वी जैस्वाल और यश्रस्वी जैस्वाल के साथ आज के मैच में सलामी बल्लेबादी करने उतरे थे दाय हाथ के जौस दबोस तो जौस बटलर ने मु बहुत प्रेशर डाल गया फिर आपको आए यशस्वी जैस्वाल यशस्वी जैस्वाल ने आपको इस मुकाबले में महज 19 गेंदे खेली और 19 गेंदों के उपर 24 रंज बनाए ताबर तोर अंदाज में यशस्वी जैस्वाल ने आज इनका बला चला लेकिन जादा देर नहीं चला 19 गेंदों के उपर 24 रंज मार के आउट हो गए आपको यशस्वी जैस्वाल जैस्वाल के आउट होने के बाद बैटिंग करने उतरे नमबा 3 की पोजिशन पार दाए हाथ के संजू सामसन संजू सामसन ने आज कप्तानी पारी खेली और सामसन ने महज और महज आपको 38 गेंदों के उपर अरसर ट्रंस ठोक दिये जिसमें साथ चौके शामिल थे और दो गगन चुम्बी छक्के भी शामिल थे जिसमें 178 का स्ट्राइक रेड था संजू सामसन का और संजू सामसन की ये नाबाज जो पारी थी 68 रनों की वो राजस्थान रोयल्स को लगभग लगभग मैट जिता ही ले गई थी लेकिन अंत में गुजराट टाइटन्स ने अपने नर्फस को होल्ड रखा और मैट जीत ले गई लेकिन सामसन के अलावा एक और खिलाडी की तारीफ करनी पड़ेगी पिछले साल ये खिलाडी आपको लोग कहते थे कि बोज बना हुआ है लेकिन रियान पराग इस साल दिखा रहे हैं कि क्यों इस खिलाडी को इस टीम ने इतना जादा बैक अप किया रियान पराग 48 गेंदे 76 रन 3 चौके 5 चौके 158 का स्ट्राइक रेट और जब आये थे बल्ले बाजी करने तब लगतार दो विक्टे गिर गई थी उसके बाद लेकिन इनों ने सैंसन ने मिलके कमाल कर दिया अंत में शिम्रोन हेट मायर ने 5 गेंदों पे 13 रन बनाए 1 चौका और 1 चौका मारा इस मैच में हेट मायर के 5 गेंदों में 13 रनों के बाद 7 रन मुफ्त में मिले 7 के 7 वाइड के रूप में पॉल ओफ विकेट्स की बात कर लेते हैं आज के दिन तो पहली विकेट आपको इस मुकाबले के अंदर राजस्थान रॉयल्स के टीम की गई थी 32 पर दूसरी विकेट आपको इस मैच में 42 पर बटलर की और तीसरी विकेट 172 पर आज गेंदबादी में आपको गुजराट टाइटन्स की तरफ से उमेश यादो 4 ओवर 47 रन एक विकेट स्पेंसर जॉनसन 4 ओवर 37 रन कोई विकेट नहीं राशित खान अपने 4 में 18 रन्दे के एक विकेट नूर एमद 4 में 43 रन्दे के कोई विकेट नहीं मोहीत चर्मा 4 में 51 रन्दे के एक सफल था राशित खान का जो वह 4 ओवर का स्पेल था वो असल माईनों में गुजराट टाइटन्स को जिता ले गया पावर प्ले में आज बनें राजस्थान की तरफ से केवल और केवल 43 रन्स लेकिन 20 ओवर में 196 बनाने में कामयाब हो गए थी राजस्थान रॉयल्स की टीम और 197 का लक्षे आज के इस मुकाबले में गुजराट टाइटन्स के लिए सेट किया जिसमें गुजराट टाइटन्स की टीम जब बल्लेबादी करने इस माच में उतरी तो टाइटन्स की शुरुआत तो उतनी कुछ खास नहीं रही क्योंकि जो आज सलामी बल्लेबादी करने उतरे इस मुकाबले में 20 आज सुदर्शन 39 गेंदों में 35 बनाए 3 चौका और 1 चका मारके अपनी विकेट गवा बैठे 20 आज सुदर्शन के बाद बल्लेबादी करने उतरे दाय हाथ के आपको शुब मंगिल 40 गेंदों में 22 रंस बनाए और आज इन्होंने कप्तानी पारी खेली 6 चौके मारे 2 चके मारे बहुत अच्छी बल्लेबादी की अंत में अपनी चलहाकी से युजुवेंद्र चहल ने इनको चलता कर दिया फिर आपको मैथ्यू वेड आए जो की सीजन का अपना पहला ही मुकाबला खेल रहे थे और मैथ्यू वेड ने आपको इस मुकाबले में कुछ खास किया नहीं 6 गेंदे खेली चार रंस बनाए और फिर अपनी विकेट भी गवा के चलते बने जनाब इनके आउट होने के बाद बल्लेबादी में नमबर चार की पोजिशन पे उतारा गया दाय हाथ के अभिनाव मनोहर को अभिनाव मनोहर ने इस मुकाबले में आपको दो गेंदो के उपा एक रं की पारी खेली और दो गेंदो के उपा एक रं की पारी के बाद अभिनाव मनोहर की पारी जो है वो समाफ्त हो गई अभिनाव मनोहर की पारी के बाद बल्लेबादी करने उत्रे दाय हाथ के विजय शंकर और विजय शंकर ने आपको आज 10 गेंदों पे 16 रन बनाए जिसमें 3 चौके शामिल थे विजय शंकर के बाद राहुल तेवतिया ने 11 गेंदों पे 22 रन्स बनाए तीन चौके शामिल थे इस मुकाबले में 200 का स्ट्राइक रेट अंतीम गेंद से पहले राहुल तेवतिया आउट हो गए राहुल तेवतिया के बाद शारू खान ने 8 गेंदों में 24 रन्स बनाएं 14 रन्स बनाएं एक चौका और एक शारू खान ने मारा फिरवात इन्हों ने ही किया आपको जब मैच में पीछे चल रहे थे तो शारू खान ने चौका चौका मार के टीम को कमबाक करा था वो एक छोटा सा मोमेंटम दिलाया था लेकिन फिनिश किया इस मोमेंटम को राशित खान ने 11 गेंदे 24 रन्स चार चौके 218 का स्ट्राइक रेट और अंतीम गेंद पे दो रन्स चाहिए थे पॉइंट बाउंडरी के तरफ चौका मार के राशित ने टीम को जिता दिया नूर एमद नौट आउट रहे सून्य पे 11 रन्मुफ्त में मिले 7 वाइड एक नोबॉल और 3 लेक बाई के रूप में आज फॉल आफ विकेट्स पहली विकेट्स आपको इस मुकाबले के अंदर गुजराट टाइटन्स की 64 पे गई दूसरी 77 पे गई, तीसरी 89 पे गई, चौती 111 पे पाँचवे एक सो, 33 पे छटी एक सो, 57 पे आठवी आपको साथवी एक सो, 95 पे फिर आपको गेंदबाद ही किये अंदर बात करते हैं तो कप्तान ने अपने में गेंदबादों का ही इस्तमाल नहीं किया ट्रेंट बोल्ट 4, 2 ओवर के वल कराए गए, पता है नहीं क्यूं, 8 रन दिये कोई सफलता ने ट्रेंट बोल्ट ने, अवेश खान 4 ओवर 48 रन एक सफलता, केशव महराज 2 ओवर 16 रन और कोई सफलता नहीं, पहले माच में असफल रहे रवी चंदरन अश्विन बहुत बड़ा सेट बैक रहा है दोस्तों, राजस्थान के लिए 4 ओवर 40 रन कोई सफलता नहीं, यूजवेंद्र चहल, 4 ओवर 43 रन दो सफलता हैं, चहल की चतुराई भी आज माच नहीं जिता पाई, फिर आपको कुलदीप सेन, क्या गेंदबा बड़ादी की भाई साहब, इन्होंने 4 ओवर 41 रन और 3 सफलता हैं, कमाल कर दिया, कुलदीप सेन नहीं, पावर प्ले में आज 44 रन बनें, और इस तरीके से राजस्थान रॉयल्स के टीम ने 197 रनों का पीछा करते वे इस मुकाबले में, 20 ओवरों के इस्तमावती पर 199 रन बना लिये, 7 विक्टो के नुकसान पार, और आज के इस मुकाबले को जो है, वर राजस्थान रॉयल्स की टीम जो है, जीत हार चुकी है, अब चलते हैं, पॉइंस टेबल की तरफ और देखते हैं, पॉइंस टेबल की परिस्तितिया क्या नजर आ रही हैं, तो दोस्तों, ये 24 वे मुकाबले की समाफ्ति के बाद पॉइंस टेबल के हलात कुछ इस तरीके से बन गए हैं, राजस्थान रॉयल्स टॉप पर बना हुआ है अभी भी, पहला मुकाबला इस सीजन के अंदर हारा, और अब सारी टीमें ऐसी हो गई हैं, जिसने एक ना एक मुकाबला हार हुआ है, तो आज राजस्थान अपना पहला मुकाबला हारा इस सीजन में, राजस्थान रॉयल्स के अलावा अगर हम देखेंगे तो राजस्थान अपने फिलाल पांच मुकाबलों में चार जीता है, एक हारा है, और इनके पास आठ हंकों के साथ नमबर एक, नमबर दो कोलकता नाइट राइडर्स के टीम, चार मुकाबलों में तीन जीत, एक हार, वन पॉइंट फाइफ का रन रेट, छे अंकों के साथ कोलकता नमबर दो, एक पे राजस्थान पांच मुकाबलों में चार जीत, एक हार, आठ अंकों के साथ, नमबर तीन पर लखनाउ सूपर चार मुकाबलों में तीन जीत एक हार 0.7 का रणरेट 6 अंकों के साथ लखनाउ नमब तीन नमब चार पर चैननाई सूपकिंग्स पांच मुकाबलों में तीन जीत दो हार 0.6 का रणरेट 6 अंकों के साथ चैननाई नमब चार नमब पाँच पे सन्राइजर्स हैदरबाद पाँच मुकाबलों में तीन जीत, दो हार 0.3 का रन रेट छे अंकों के साथ हैदरबाद नमब पाँच नमब चे पे गुजराट टाइटन्स आचुकी है साथ से जिनने चे मुकाबलों में तीन जीते हैं, तीन हारे हैं, माइना 0.6 का रन रेट, छे अंकों के साथ गुजरात नमबर च्छे Number 7 पे पंजाब Kings 5 मुकाबलों में 2 जीत 3 हार – 0.19 का रन रेट Number 8 के उपर Mumbai Indians 4 मुकाबलों में 1 जीत 3 हार – 0.7 का रन रेट 2 अंकों के साथ Mumbai Number 8 Number 9 पे Royal Challengers Bengaluru 5 मुकाबलों में 1 जीत 4 हार 2 अंकों के साथ Bengaluru है number 9 पार Number 10 पे दिल्ली Capitals पांच मुकाबलों में एक जीत चार हार माइनस वन पॉइंट त्री करन रेट और दो अंकों के साथ दिल्ली नमबा दस तो ये हैं दोस्तों आपको टाटा IPL 2024 के पॉइंट स्टेबल के सूरतेहाल और आज का मुकाबला राजस्थान रॉयल्स हार गई है और गुजराट टाइटन्स ने इस मुकाबले को तीन विक्टो से जीत लिया है कहां सबने सोचा था कि राजस्थान रॉयल्स आज पांचवा मुकाबला जीतेगी लगभग लगभग राजस्थान जीती चुकी थी इस मुकाबले को लेकिन उनके मुँ में हाँ डालके इस मैच को जो जीत लिया है गुजराट टाइटन्स ने क्योंकि 18-19 वे उबर तक तो लगी रहा था कि राजस्थान जीत जाएगी लेकिन अंद में दोस्तों यहाँ पर एकाद उबर ने पूरी तरीके से मैच का जो रुख था वो बदल के रख दिया तो अब है कल दो बड़े एक और बड़ा मुकाबला कल है आपको मुंबाई इंडियन्स वर्सिस रॉयल चैलेंजर्स बेंगालूरू के बीच मुंबाई के वांग खेड़े के मैदान पे मुकाबला तो दोस्तो कल के लिए तयार हो जाएए वीडियो को लाइक कर दीजिए चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब खाना पिना खाईए मज़े कीजिए नोटिफिकेशन का बटन दबाईए सब्सक्राइब करने के बाद मिलेंगे हम मुंबई और बेंगलूरू के मुकाबले में लेकिन अभी कहीं नी जाने का अभी स्कोर कार्ट के उपर एक नज़र डालने का आएए स्कोर कार्ट पे एक नज़र डाल लेते और राशिद खान ने ये चौका मार का टीम को जिता दिया है अंतिम गें ती आविश खान के पारी की अंतिम गें थी सामने स्ट्वाई के उपर राशिद खान इंतजार कर रहे थे थोड़ी सी शौत डाली विट दिया आउट साइद यॉफस्टम दाय हाथ के राशिद खान को और राशिद खान बाकफुट पे खड़े रहे के गेन को ये स्क्वेर कट करने में कामेयाब हो गए गेन बल्ले के बीच ओबीच टक्राने के बाद डीप बाकफुट पॉ Damit बाउंडरी के तरह और ये पूरे चार रंच मिले है राशिद खान को राशिद खान ने इस मुकाबले को गुजराट टाइटन्स की टीम को तीन विक्टो से जीत दिला दी अन्तीम गेंद के उपार स्क्वेर कट करके चौका बारा और राशिद खान के लिए आवेश खान की एक बहुत ही खराब गेंद यॉरकर डालने की कोशिस करनी चाहिए थी लेकिन उन्हें शॉर्ट गेंद डाली और वो भी आफस्टम के बाहर बल्लेबाद ने बहुत आराम से इस गेंद के उपार स्क्वेर कट करके चार रंस बटोर लिये गुजराट टाइटन्स ने सीजन का अपना ये तीसरा मुकाबला जीत लिया है और इस तीसरे मुकाबले को जीत के गुजराट टाइटन्स की टीम 199 रंद 199 रनों के उपार 7 विक्टे बीज ओवरों की समाफ्थी पार और आपको बताते चलें गुजराट टाइटन्स की सांदार जीत की हीरो आपको एक नहीं है कई हैं इसमें शुबमन गिल भी हीरो हैं इसमें राशित खान भी आज के मैच के अंदर हीरो हैं इसके अलावा आपको गेंद बाजी में याद होगा आप लोगों को क्या कमाल की गेंद बाजी की थी आपको गुजराट टाइटन्स की टीम की तरफ से राशित खान ने 4.18 रंदे के एक विकेट निकाला था उनकी गेंद बाजी भी आप नहीं भूल सकते हैं 197 के टार्गेट को 199 बना दिया 20 ओवर में टाइटन्स ने आज साम को जब टॉस हुआ तो टॉस के उपबाजी मारी थी दोस्तों किसने राजस्थान रोयल्स के सामने गुजराट टाइटन्स के कप्तान ने और उनका जो अंदाजा था कि बाद में चेस कर लेंगे हम 199 रन्स वो अंदाजा बिल्कुल सही साबित हुआ और 199 रन आपको इस टीम ने चेस कर लिये तो जब शुरुवात वी बल्लेबादी में आपको इस माच में राजस्थान रोयल्स की तरफ से तो राजस्थान ने आपने पूरे 20 ओवरों में 196 रन्स बनाए और 196 रनों की उपर आपको इस मुकाबले में तीन विक्टे भी गवाई राजस्थान रोयल्स की टीम ने लेकिन उसके जवाब में 20 वे ओवर की अंतीम गेन पर दो रन्स चाहिए थे और उस अंतीम गेन पर चौका मार के राशिद खान आज के हीरो बन गए और जितना भी स्पोटलाइट था दोस्तों वो आपको इन्होंने आज के इस मुकाबले के अंदर हासिल कर लिया तो आएए चलते हैं मैच के तरफ और देखते हैं दोनों ही टीमों का खराब रही संजू सैमसन ने आज पारी की लाज बचाली राजस्थान रॉयल्स के लिए और आज ओपनिंग करने उतरे थे राजस्थान रॉयल्स की तरफ से यश्रस्वी जैस्वाल और यश्रस्वी जैस्वाल के साथ आज के मैच में सलामी बल्ले बादी करने उतरे थे दाएं हाथ के जॉस दबॉस जॉस बटलर ने मुकाबले के अंदर केवल और केवल आपको 10 गेंदे खेली और 10 गेंदों के उपर आपको 8 बना कर अपनी विकेट गवा कर चलते बने जॉस बटलर के वो आठ रनों की पारी जिन्होंने पिछले माच में सतक मारा था बहुत प्रेशर डाल गया फिर आपको आए यशस्वी जैस्वाल यशस्वी जैस्वाल ने आपको इस मुकाबले में महज 19 गेंदे खेली और 19 गेंदो के उपर 24 रन्स बनाये ताब़त और अंदाज में यशस्वी जैस्वाल ने आज इनका बल्ला चला लेकिन जादा देर नहीं चला 19 गेंदों के पद 24 रंस मार के आउट हो गए आपको यश्रस्वी जैस्वाल जैस्वाल के आउट होने के बाद बैटिंग करने उतरे नमबा 3 की पोजिशन पार दाए हाथ के संजू सामसन संजू सामसन ने आज कप्तानी पारी खेली और सामसन ने महज और महज आपको 38 गेंदों के उपर अरसाट रंस ठोक दिये जिसमें 7 चौके शामिल थे और 2 गगन चुम्बी छक्के भी शामिल थे जिसमें 178 का स्ट्राइक रेड़ था संजू सामसन का और संजू सामसन की ये नाबाज जो पारी थी 68 रनों की वो राजस्थान रॉयल्स को लगभग लगभग मैट जिता ही ले गई थी लेकिन अंत में गुजराट टाइटन्स ने अपने नर्फ को हूल्ड रखा और मैट जीत ले गई लेकिन सामसन के अलावे एक और खिलाडी की तारीफ करनी पड़ेगी पिछले साल ये खिलाडी आपको लोग कहते थे कि बोज बना हुआ है लेकिन रियान पराग इस साल दिखा रहे हैं कि क्यों इस खिलाडी को इस टीम ने इतना जादा बैक अप किया रियान पराग 48 गेंदे 76 रन 3 चौके 5 चौके 158 का स्ट्राइक रेट और जब आये थे बल्ले बाजी करने तब लगतार दो विक्टे गिर गई थी उसके बाद लेकिन इनों ने सैंसन ने मिल के कमाल कर दिया अंत में शिम्रोन हेट मायर ने 5 गेंदों पे 13 रन बनाएं एक चौका और एक चौका मारा इस मैच में हेट मायर के 5 गेंदों में 13 रनों के बाद 7 रन मुफ्त में मिले 7 के 7 वाइड के रूप में पॉल ओफ विकेट्स की बात कर लेते हैं आज के दिन तो पहली विकेट आपको इस मुकाबले के अंदर राजस्थान रॉयल्स की टीम की गई थी 32 पर दूसरी विकेट आपको इस मैच में 42 पर जया बटलर की और तीसरी विकेट 172 पर आज गेंदबादी में आपको गुज चार में 43 रंदे के कोई विकेट नहीं मोहीच चर्मा चार में 51 रंदे के एक सफल था राशित खान का जो वह चार ओवरू का स्पिल था वो असल माइनों में गुजरा टाइटन्स को जिता ले गया पावर प्ले में आज बनें राजस्थान की तरफ से केवल और केवल 43 रंस लेकिन 20 ओवर में 196 बनाने में कामयाब हो गए थी राजस्थान रॉयल्स की टीम और 197 का लक्षे आज के इस मुकाबले में गुजरा टाइटन्स के लिए सेट किया जिसमें गुजरा टाइटन्स की टीम जब बल्ले बादी करने इस माच में उतरी तो टाइटन्स की शुरव के बाद बल्ले बादी करने उतरे दाय हाथ के आपको शुबमंगिल 44 गेंदों में 72 रंस बनाएं और आज इन्होंने कप्तानी पारी खेली 6 चौके मारे 2 छके मारे बहुत अच्छी बल्ले बादी की अंत में अपनी चलहांकी से युजवेंद्र चहल ने इनको चलता कर दि पिर आपको मैत्यू वेड आए जो की सीजन का अपना पहला ही मुकाबला खेल रहे थे और मैत्यू वेड ने आपको इस मुकाबले में कुछ खास किया नहीं 6 गेंदे खेली 4 रंस बनाएं और फिर अपनी विकेट भी गवा के चलते बने जनाब इनके आउट होने के बाद बल्लेबादी में नमबर 4 की पोजिशन पे उतारा गया दाय हाथ के अभिनाव मनोहर को अभिनाव मनोहर ने इस मुकाबले में आपको दो गेंदो की उपा एक रंड की पारी के बाद अभिनाव मनोहर की पारी जो है वो समाफ्थ हो गई अबिनो मनोहर की पारी के बाद बल्लेबादी करने उतरे दाएं हाथ के विजय शंकर और विजय शंकर ने आपको आज 10 गेंदों पे 16 रन बनाए जिसमें 3-4 शामिल थे विजय शंकर के बाद राहुल तेवतिया ने 11 गेंदों पे 22 रन्स बनाए माफ किजिए गया 14 रन्स बनाए एक चौका और एक चौका शारू खान ने मारा फिरवात इन्हों ने ही किया आपको जब मैच में पीछे चल रहे थे तो शारू खान ने चौका चौका मारके पॉइंट बाउंडरी के तरफ चौका मारके राशिद ने टीम को जिता दिया नूर एमद नौट आउट रहे सून्य पे 11 रन्मुफ्त में मिले 7 वाइट एक नो बॉल और 3 लेगबाई के रूप में आज फॉल ओ विगेट्स पहली विगेट्स आपको इस मुकाबले के अंदर गुजराट टाइटन्स की 64 पे गई डूसरी 77 पे गई तीसरी 89 पे गई चौती 111 पे पांचवी एक सो 33 पे 6 एक सो 57 पे आठवी आपको 7 एक सो 95 पे पिर आपको गेन बाद ही किये अंदर बात करते हैं तो कप्तान ने अपने में गेन बाजो का ही इस्तमाल नहीं किया ट्रेंट बोल्ट 4 दो ओवर केवल कराए गए पता है नहीं क्यूं 8 रन दिये कोई सफलता नहीं ट्रेंट बोल्ट ने अवेश खान 4 ओवर 48 रन एक सफलता केशव महराज दो ओवर 16 रन और कोई सफलता नहीं पहले माच में असफल रहे रविचंदर नश्विन बहुत बड़ा सेट बैक रहा